आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं, धर्म पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डि लेते हैं, अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है, एटी में, बीटी में, चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की, और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ला, पिछली मरताबा जो उ बीजेपी जीच जाएगा, ये बीटी में, आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे, दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, बीजेपी की गोद में डलके बैट गए, हमको बीटी म बोलने हो ले, आज पूरे देश के सामने, आप एक्सपो को बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या वमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है, नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है, कि एंटी मुस्लिम है, मु दिख रहा है, तो आप किस तरह से बात करते हो कि डेमोकरसी खत्रे में ये, समवीदान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुधी राज्य सभा के में बने समवीदान की शपत लेके बने, एक भी पॉइंट सुधान चुधी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है, अब इसके आगे आप क्या करने होले है, मैं आपको बताता हूँ, सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने होले है, क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी, पूरी के पूरी फेल हो गई, 15 लागाना था नहीं आया, दो कुरोड युवाओं को यहीं तरह से विफल हो चुकि यह. क्या करने होले है, आप चलिए बताएई, आप ने नविका जी बात करी, क्ये मोदी जी यह करते आपको बुरा लगता है, हम तो बोलते है क्या करते समय है, एक सवाल करूँगा है, honorable sun king की बात वही, minority की बात वही, आप लोगों, को मुसल् के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को भेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाब शराब भगे जहेर उगले उनके खिलाब एफायर उर्मकर आप उनको अरेस नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं के देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफाय नहीं दस मीनिट नहीं हमको पांच मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान शुत ये एक भी ट्रीट कुई नहीं करते हैं आसाम के उपर भी बात करेंगे सवाल आसाम का भी सवाल था आपने लों स्पेशल मैने जैक लेके आ गए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के नहीं होनी चाहिए अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए एटी फॉर परसेंट जिन लोगोंने शादी किया हैं दस साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगम था इन लीगल की लड़ाइए बात क्या है अब पापारा मैर कैसा करेंगे स्पेशल मैरिज में निकाह कैसा पड़ेंगे हैं वहापर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मैरिज अगर अगर जाती है पड़ता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉज़े वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंता को सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजे पी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलन देवर आते सीधा एंपी अब वो तो नाराज घुम रहे हैं अभी खेला हो वे हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराज टरेके दरबाद चल रही है आपने तो चल्ड़ाब पी सुन्दीजे जवाब मेरा सवाल है मुझे तो सुधान सुजी की चिंता होती है देखो हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना भी पच्छ के कॉंग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में हिनकी होती है जावेद जी को पहले भेजा है आपसको शरिफ होट चाहिए आपको शर्ष नहीं है जगड़ा हो गया पीड़िया में जगड़ा हो गया इस जगड़े में M Factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है समीधान को पचाना है, डेमोकराशी को पचाना है इसका मडर कर रहे हो रोज कतल्याम हो रहा है देखिये देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ, हमें मुसलिमों से अदावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर बिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था, कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे, 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो, इसमें सेक्वरिजम का सूर्मा अब बताता हूँ, 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया, संबान किया ये बताईए, 15 अगस्ट, 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे, उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटर्जी की सरकार में, 50 साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला, और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंसदा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए, मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इंवरस्टी का नाम पता है अब बात करेंगे जब मेरे डादा भी पैदा नहीं हो, तो उस ताइम की पुराना फिर लोड याद नहीं पिछले आठ सो साल में कोई इतना बड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजी अबुल कलाम को ने बनाया और हमने राश्पती बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा विरोध कि अच्छा लगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ भाई कि आप इस आजमी को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले कि बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस नहीं पैदा हुआ बाटर कराम पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो इस बात का मारा है यह कुमेर के जुडिशन के लिंग है आज जाकिर नायक चांद का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है हमारी सोच मुसल्मानों के और आज की सोच का किसान दहने पर बैटा है उसका बोल दो ना इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप जार साथ पीछे चले जा रहे हैं आप से पुछ रहा किसान आपके तहने इंडिया लैंस पर चार गुना करजा कर दिया आप ने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मन्द है ने आपके सवाल कब जवाब दो पीछे तो डॉलर की वेलू क्या है आपके डेट में डॉलर हमारा रुपए में सवार बैठा है यह तरी कहां से फोट किराते हैं नविका बस एक बात कहे दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश शरंक दि राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोधी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है। अभी देगे किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में, चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की, अपने धर्म की बात की, और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे हैं, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ना पिछली मरता बाद जब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नविकाजी, हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे, फुल फोर्स में लड़ रहे थे, 83% मुसल्मानों ने इनको भरभर के वोट दिया, ये आके बोलते थे, आपने अगर M.A.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, B.J.P. जीच और हमारे महराष्टा में तो खेलाई हो गया है, महराष्टा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है, वहापर तो अगर मुसल्मा आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या उमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है, मुस्लिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पहनने औरने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, मदरसों से नफरत है, एक मजजित तो हमारी चीन लिया, अब दूसरी की तरफ भी नज तीस हजार मजजीतों पर इनकी नजर है यह तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुछी राज़े सभा के में बने सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुधान च की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्रला खाना था नहीं आया दो कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारो युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुजगार उतर गया है रुजगार पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीच से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बता ही है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुदानिशु जी आपसे में क्या अलप संको की की बात हुई माइनरीटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है प्रह सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिए लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के आप शराब बगए जहर उगले उनके खिलाफ एफायर हो मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीज साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 बजे क्या नहीं की जरूत थी आपको special marriage है आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक contract है हम में होता है निका बच्चियों की शादी करेंगे अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल थाई लीगल की लडाई है बात क्या है अब आप मारा मैर कैसा करेंगे स्पेशल मैरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हुआ पर एक अवरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मैरिज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाग के टाइम बोलते थे मुसल्मान बोरते मेरी बहन है आप बहन का तो अब अधिकार चिन रहो बहन की प्रोपर्टी के अंदर अधिकार चिन रहो वो बहन अगर हिजाब पहन के जाती है पड़ना तो आप क्यों बहकार है तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेद है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंताओं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने एमलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे है अभी खेला हो सुदान सुजी की चिंता होती है को हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना पी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादाओं के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है इसके पहले हम लोगे आप जबाद से कर दिखा दिया आप बहुत आप अब आप जवाब सुनीजिक अब जवाब सुनीजिक को पहले बेजा है जगड़ा हो गया पीडिय में जगड़ा हो गया नहीं आप तो इनके आना इनका इससा इनके लिए मन टचे भाले इस जगड़े में M Factor है इस जगड़ा हो गया नहीं देखिए देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इत्यादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों? तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठें? इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला Gallantry Award बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं ब्रिगेडर मुहमद इसमान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्त दो हजार उन्नीस सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खां उसको तो हजार एक में भारत नद न मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूं इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम-े इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस टाम की आजा चलो, इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदागे नहीं, लेकिन दादा के समय का भूल की पार याद नहीं, नपे साल पुराना भी जाहिए, जुनिवस्टी तो याद नहीं है पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ पिछले और डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोग किया हमें अच्छा विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जन्ता पाटिक साथ भाई आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ रहे हैं और बनाता हूं आज 2024 में पूरे आज जाकिर नायक चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बात का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना किसान इंतजार कर रहा है आप जार साल पीछे चले जा रहे हैं आप से फुच्छा किसान आपके तहले हैं इंडिया लैंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताइए जेट जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुनिया में कहा है कहा है यह बहुत बढ़ दो पर आप देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रखा रहा है फोज ले जाओ ने बढ़ा देश को जाओ ने बढ़ा देश को जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अ एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना प तो मोदी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया है इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैट गए हमको बीटी म बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने अब एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महाराष्टरा में तो खेलाई हो गया है महाराष्टरा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समचा है नबίας का हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है उप्टा है अंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बी जैभी पार्टी पुरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है हिजाब से नफरत है, मजजिद से नफरत है, मदरसों से नफरत है एक मजजिद तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है, तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजिदों पर इनकी नज़र है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है, सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुजी राजे सभा के मेंबरे सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुधान चुजी नहीं ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले हैं अब इसके आगे आप क्या करने वाले है, मैं आपको बताता हूँ सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने वाले है, क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्रला गाना था नहीं आया, दो कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीच से अगर देखा जाए तो बीजे पी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप छेलिए बताई है, मोदी जी आपने नविका जी बात करी क्या करता है, अपने गुर्गों को बेजो, जो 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 जाए के वाइजा बहार से, महरास्तरा राज्य के अंदर आप अपने गुरूगों को बेजो, जो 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 जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाब शराब बखे, जहर उगले, उनके खिलाब F.I.R. हरो मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी विट करके बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ F.I.R. करते थे, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता, और वो ये बोलता है, कि चुन-चुन के मारें ये कुछ नहीं होता, BJP की सिटिंग है मेले, हुआ खड़ रेकर बोलती है, 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं, हमको 5 मिटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे, तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुनी करते हैं, आसाम के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपन आपको पता है, 18 बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, 18 साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, चंग ना क्या सोचती है, 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया हैं, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, आपका लीगल था, इलीगल की लड़ाइए, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरिज मेरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं, वहापर, एक औरत का अध अधिकार हैं, जो शादी करती है, स्पेशल मेरिज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे, मुसल्मान बोरते मेरी बेहन हैं, आप बेहन का तो आप अधिकार चिन लो, वह बेहन, अगर हिजाब पहन के जाना पढ़ना तो आप मोदी जी आप दराने का काम क्यों करते हैं, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुदान सुजी मेरे दोस हैं, 30 साल से BJP के तर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते-करते, उनको ने MLC बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अ अभी खेला हो भे हो सकते हैं आपका भी, पूरी महारास ट्रीका दरभाद चल रही है, आपने दो 30 साल से माल जोढ़ जवापी सुननीजे, आपकी आपकी सुननीजे अधिये उमीर है कि अखलेश यादों के बाद सबसे अधा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरीयाली अगर यह एक ली बार कर दें अधिये उसलमान नहीं मिला जिसको पूसरी पेश नहीं बाद सबस्क्राइब कर दों से इसके पहले हम जब आप जबाद से पहले हैं जवाब सुनीए जवाब सुनीए जवाइज जी को पहले भेजा है पहले हमने बेख वर्ड भेजा था नमाल की बात कर रहे हैं आच्छा अब पर खुड लड़ते अपने बल बुते के उपर जितते चुरा हो इस जगड़े में M Factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है देखे देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे हैं इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर डिकेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिकेडर मुहमद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस दो हजार 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तक नहीं मिला अटल्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल्कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंट टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस टेम की नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना यूनिवस्टी तो याद नहीं है उसके घजे का नम क्या था उसके गोड़े का नम क्या होते हैं हमारे नहीं से भाई अब बात औरी 2024 की चलिए जबाद सुन लीजे जराज आंकम बटेबल बैक करता हूँ इक को कुछ नहीं पता है 2024 को बोल रहा हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पजी बनाया और आपने उसका विरोध किया जराज प्रणाया और आपने पहले वक्तम में नहीं कर रहा है अब इस आजमी को को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्तम में सारे वो गिनायद 1890 मैंने कब बोला अब कान बचते हैं क्या आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मानों तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा जेश्बक्त मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपके लिए किसान धन्ने पर बैठा है उसकी मौत हुई है उसका बोल दो ना एक जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप जार साल पीछे चले जा रहे है आप से फुच्छा किसान आपके धने इंडिया लैंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या संबंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू पताएं जेट टू जी पहला हमारे रुपए में सवार बैखा है यह तरही कहां से फुच्छ के लाते हैं ने बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने जाओ ने रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोधी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है DMK ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म परसनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिए किस तरह से अभी काजी हम लोग भी चुनाव या पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आप ने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बी टीम है आप इनको वोट मत दिजी हमको वोट दिजी दिया है इनको वोट क्या हुआ? सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैट गए हमको बी टीम बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कोण है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महराश्रा में तो खेलाई हो गया है महराश्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अकर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि एंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजे बी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है बने एक भी पॉइंट सुनात सुधानचु जी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये धरम की राज दीतिया आपको करना है सुधानची दो से लिए कि आप यहां तक तो पहुंच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिर्फ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पधर लागाना था नहीं आया दो कुरूर दू युवाब को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो अज़ारो युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आजुवा उतर गया है रुजगार मंग रहा है पर्ष को डना कर रहा है हर रीच से अकर देखा जाये तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बताएं मोदी जी आप नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशु जी आपसे क्या आलपसंगों की की बात हुई माइनरोरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है मेरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्जे के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाब शराब बखे जहर उगले उनके खिलाब एफायर उर्मकर आप उनको अरेस नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हमाँ खड़ रहे कर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चाहिए के लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो अमारे हिंदू भाई बेहनों का है आपका लीगम था कि लड़ाई एक और एक और अवरत का अधिकार है जो शादी करती है पेसल मेरिज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल टलाक के टाइम गोलते थे मुसलमान वाड़ते मेरी बहन है आप बहन का तो आप अधिकार चींद लेओ बहन की प्रोपर्टी के अंदर बदिकार चीन लो वो बहन अगर हिजाब पेन के जाती है पड़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते वो बहन पिलकिस भावो उसके बात्यारी को आप ठोड़ देते हो और आप यहाँ बात्यारी सम्हाँ की अगर Special Marriage Act हटता है तो उसको दूसरे Legal Provisions मिलते हैं आप क्यों बहकारे, क्यों गलत पाक के रहे हैं आपने बताया है चाहे बरीज का तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिद है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंता को सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान शुजी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजेपी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ना MLC बनाया ना MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराश्ट्रे के अदर बाद चल रही है आपने तो 30 साल से बाल चलिए जवाब ही सुन लिजे जवाब ही सुन लिजे ये इतना भी पच्च के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं ये रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है हम तो अखलेश यादव के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरियाली अगर ये एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि एक मुसल्वार नहीं मिला जिसको प्तरदेश में बढ़ हो गया ज्यादा क्यों नहीं वेज़े अपने अच्छा पर खुड लड़ते अपने बल्बुते के उपर जितते चुना इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है उसी उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गलंट्री अवार बिनर बिग्डियर मुहां तर प्रदेश का था 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तर न मिला अटल जी की सरकार में 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूं इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड है और दादा भी पैदा नहीं हूं तो उस तरह चलो इनोंने माल लिये जब दाटा पे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय कि आप याद नहीं चाहिए नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना यूदि वे तो याद नहीं है अब बात वरी दोजार्वीश की बात सुन लिजे जनता के वारे में 2024 को बोलना हूँ, पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया, और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोग किया, अच्छा विरोग कि अच्छा लगता है, आप रुपरादी और आतंग वारे में चले जा रहे हैं, यह दिक्कत होगा यह बारती जनता पाटिक साथ, आज मैं बताता हूँ, एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था, उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ, आपके कराम पैदा हुए, मगर यह उसके ख़ड़ा हो जाते हैं, और बनाता हूँ, आज 2024 में, पूरे पोलिटिकल वर्ड में, भारत में, बताइए, जो हमारे केरल के गवणनर है, आरिक आरात का मारा है, याकुमेरे के जुडिशन किलिंग है, आज जाकिर नायक चांद का मसीह है, औसामा जी है, हाफिस साहब है, यह उसमानों के वरात की सोच बात का, किसान तहने पैटा है, उसकी मौत हुए है, उसका बोल दो ना, अमेस्पी केरेंट की कब्द होगे, वो बो आईए, आपके सवाल कब जवाब दू, बताएए, जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा हैं दुनिया में, कहा है, कहा है, चुरिए, यह बोलेगे, नमबर दो पर आए, अमेरिका के विस से पिछे है, तो डॉलर की वेलू क्या है, आपके डॉलर की बैलू क्या है, फोज ले जाओ, नेपाल कहना है, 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 नेपाल कहना और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन स आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी ह लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की, अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है, सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना, पिछली मरतमा जब उतर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी, हम लोग भी चुनाओ में आपे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने ये इनको भर-भर के वोट दिया ये आके बोलते थे, आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, बीजेपी जीच जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजी, हमको वोट दीजी दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए B.J.P. की गोद में डलके बैड़ गए, हमको भी टीम बोलने हो, आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए, किस तरह की टीम कौन है, क्रोस वोटिंग, ये, और हमारे महाराश्रा में तो खेलाई हो गया है, महाराश्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए, और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है, वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है, राहुल गांदी पहनने औरने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मस्जिद से नफरत है, मदरासों से नफरत है, एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया, अब दुसरी की तरफ भी नजर है, तिसनी की तरफ भी नजर है, तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नजर है, ये तो खुला दिख रहा है, त तो आप किस तरह से बात कर दो के डिमोक्राशी खत्रे में नहीं है, समईधान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुजी राज़े सभा के मेंबर ने समईधान की चपत लेके बने, एक भी पॉइंट सुनात सुधानची जी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये दर्म की राज़ दीतिया आपको करना है सुधानची दो से लिए कि यह तक तो पहुझ गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले है मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्रला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारों युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुआ उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा हो के पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीज से अगर देखा जाए तो बीजे पी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बता है या मोदी जी आपने नविका जी बात करी के मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुधानिशू जी आप से में क्याल्प संगों की बात हुई, माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाय के नाम पे मार दो आप बाहर से, महराष्टरा, राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब भगे, जहर उगले, उनके खिलाव एफाय हो, मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है, कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता, BJP की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहे कर बोलती है, 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं, हमको 5 मिटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे, तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुई नहीं करते हैं, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मेरे जैक लेके आ गए, 90 साल से कानुन चर रहा है, रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी, आपको स्पेशल मेरे जैक, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है, हम में होता है, निकाह, तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, आपको लीगल की लड़ाई है ने, बात क्या है, अब आप 12 कैसा करेंगे, स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे है, वहाँ पर, एक अउरत का अधिकार है, जो शादी करती है, स्पेशल मेरिज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे, मुसलमान, बोरते मेरी ब बहन है, आप बहन का तो बदिकार चीन रहो, बहन की प्रोपर्टी के अंदर बदिकार चीन रहो, वह बहन, अगर इजाब पेंके जाती है पढ़ना, तो आप मोदी जी नहीं जा रहे देते, वह बहन पिलकिस बागो, उसके बात करनारी संभान की, अगर वहाँ पेशल मेरि के क्लॉजेट है, वारिस पठान जी, वारिस पठान जी, आप दलाने का काम क्यों करते हैं, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस हैं, तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई, मोदी जी का परचार करते-करते, उनको ने एमलसी बनाया, ने एंपी बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा एंपी, मिलिन देवर आते ही, सीधा एंपी, अब वो तो नाराज घुम रहे है, वो सकते हैं आपका भी, पूरी महाराइक तो कैसे बनाया है, आपके लोग है, आपके तो सुदान सुझी की चिंता होती है, धा transactions को यह रहेंगे, यह रिपने को सरे ने जाइने इसलिए चिंता में इनकी होती है मुझे तो ये उमीद है कि अखले ज्यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर ये एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है इसके पहले हम जाइब आप जवाब सुन लीजे जवाब सुन लीजे अच्छा परेखुड लड़ते अपने बलबुते के उपर जित ते चुरों इसले जगड़ा हो रहा है इसलिए जगड़ा हो रहा है पहला गैलिंट्री एवार बिनर डिकेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हों बिकेडियर मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्त दो हजार उन्नी सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत तक न मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिये डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इंवर्स्टी का नाम पता है अब बात हो इस नाम पता है पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोट किया किसे ने इस आदमी को को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनायदा 1890 का बोला भाई आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डॉक्र कलाम पैदा हुए उसके खिलाख फड़े हो जाते हैं और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल बॉर्ट में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवनर है आरिक महम्मेट खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुस्ल्मान हो तो बताइए वो हमारे साइब हैं अजाकिर नायक चांद का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है मुस्मानों के और आज की सोच का है उसका बोल दोना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहे हैं आपके सवाल कब जवाब दो बताएं डेट टू जीडीपी रेशियो भारत कहा है दुनिया में कहा है तो डॉलर की बेलू क्या है अशिडेट में डॉलर हमारों रुपए पे सवार बैठा है यह पहुत किलाते हैं बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म क पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बाज जो उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी का जी हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये महराष्टा में तो खेलाई हो गया है महराष्टा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गया और ये बोल रहे है के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नवी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस देमोरे जी खत्रे में यह समझावा खत्रे में नहीं है और उसके आगे आगे आप क्याू करने होले मैं आप बताता हूं सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला खाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था क्या करने वाले आप चलिए बता या मोदी जी आपने नवीका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधान शुजी आपसे में क्याल्प संकों की बात हुई, माइनुरिटी की बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से तफरत क्यों है? पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ एफायर करते हैं, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं हमको पांच मिड़े तो हम सब को खतम कर डालेंगे, तब सुदान शूत ये एक भी ट्रीट कूर नहीं करते हैं, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मैने जाएक लेके आ गए, नबे साल से कानून चर रहा है, रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी आप को स्पेशल मैने जाएक, आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है, हमें होता है निकाह, तो बच्चियों की शादी करेंगे, अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, अठारा साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया है, दस साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल था, इल्लीगल की लड़ाइए, बात क्या है, अब आप मारा मैरा कैसा करेंगे, स्पेशल मैरिज मे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे, मुसलमान, बोड़ते मेरी बेहन है, आप बेहन का तो आप अधिकार चिन लेओ, बेहन की प्रोपर्टी के अंदर बदिकार चिन लेओ, वो बेहन, अगर हिजाब पेन के जाती है पड़ना, तो आप मोदी डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेज है, वारिस पठान जी, आप दराने का काम क्यूं करते हैं, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस है न, 33 साल से बीजेपी के अदर चपपले घस गई, मोदी जी का परचार करते-करते, उनको ना MNC बनाया, ना MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घुम रहे हैं, अभी खेला होबे हो सकत करते हैं अब का भी, पुरी महाराक स्ट्रेके दर बात चल रही है, आपके तो 30 साल से बाल जां से अदर चेबाले जाही है, जवाब करते ही, सुदान सुजी की चिंता होती है, अम लोग तो यहां रहेंगे, यह इतना पर पच्क के कंग्रिसी दूसरे निता ला रहे हैं, य कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पर दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्टे महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि इंपोई सब्सक्राइब करना चाहिए अच्छा रहे हमने जावेद जी को पहले भेजा है अब आप दरित को बेजा है उसके पहले हमने बेकवर्ड भेजा था आपको सिर्फ वोट चाहिए एपको सिर्फ जगणा हो गया पीडिये में जगणा हो गया कोई जगणा नहीं आप तो इनके आना इससा नहीं के लिगो मन टचे पर ले पोलिटिकली इस जगणे में M फैक्टर है बहई इसले जगणा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर डिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिकेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तक नहीं मिला अटल्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे डादा भी पैदा नहीं हो तो उस ताइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब डादा नहीं हो नपे साल पुराना जाए नाफे साल पुराना ला नहीं चाहिए ना उन्वस्टी को याद नहीं है पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ अच्छा नहीं पड़ता है अपने पहले वक्त में अपने पहले वक्त मैंने कब बोला अबे कान बचते हैं क्या अच्छा नहीं पहले बैतुल हिकमत था उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बनाता हूँ आज दोहजार चौविस में पूरे पुरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताएं जो हमारे केरल के गवणनर हैं आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मानों तो बताइए वो हमारे साथ हैं अच्छा देश्बक्त मुसल्मान है आपके लिए अपनाद का मारा है यह कुमेरे के जुडिशल किलिंग है आज जाकिर नायक चांड का मसीह है ओसामा जी है हाफिस स आप है यह हमारी सोच बाद का किसान धने पर बैठा है उसकी मौत हुए उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप जार साल पीछे चले गा रहे हैं आप से पुच्छा किसान आपके धनी इंडिया लैंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस सान में इस बात का अजार साथ पहले से क्या संबंद है आपके सवाल कब जवाब दू बताएए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है शुरिए यह बोलेगे नमबर दो पर आए अमेरिका के उससे पीछे है तो डॉलर की वेलू क्या है बहुता नहीं कहां से फोच के लाते हैं मैंने बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंग दिखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने बहुत की लगाई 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 राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोधी जी को पू तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहेते हैं बीजेपी जीच जाएगा यह बीटीम है आप इनको वोट मत दीजिए हमको वोट दीजिए दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बेट गए हमको बीटीम बोलना हो आज पूरे देश के सामने अब एक्सपोस हो गए किस तर पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि एंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजे बी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहने उड़ने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया, अब दुसरी की तरफ भी नज़र है, तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजीतों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुजी राज़े सभा के में बने सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये दर्म की राज़ दीतिया आपको करना है सुधान चीजी दो से लिए कि आप यह तक तो पहुँच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिर्फ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था क्या करने वाले आप चलिए बताई है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशु जी आप से क्योंकि हाल्पसंगों की बात हुई माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अवह दिर्मान दीखा के हमारी मस्जीतों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचीन कर दो आप गाए के नाम पे मार दो आप बहार से महराश्ट़ा राज्ये के अंदर आप अपने गुरगों को भेजओ जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बखे, जहर उगले, उनके खिलाव F.I.R. हरो मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत जाता है B.J.P. का नेता, और वो यह बोलता है, कि चुन-चुन के मारेंगे, कुछ नहीं होता, B.J.P. की सिटिंग हैं मेले, हुआ खड़ रेकर बोलती है, 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं, हमको पांच मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे, तब सुदान शुत यह एक भी ट कांट्रे तो बच्यों की शादी करेंगे, sé complain अधर चिंग की शादी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, 18 साल से, 18 साल से कम ओम्र की लग्ट्यों की शादी होनी चाहिए, जंद आ विया, 54 परसेंट जिन लोह ने शादी किया है दस साल के नीचे, वो हमारे इंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल था, इन लीगल की लड़ाई है, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरिज मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं, वहापर, एक औरत का अधिकार है, जो शादी करत तो आप मोदी जी नहीं जाने देते, वो बेहन पिलकिस भावो, उसके बात क्यारी को आप खोड़ देते हैं, और आप यहापर बात करनारी सम्हां की, जो आपको सपेशल मेरिज, अगर स्पेशल मेरिज अक्ट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन मिलते हैं, आप क्यों बहकार है, तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिस है, वारिस पठान जी, आप दराने का काम क्यों करते हैं, जंता को सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस हैं, तिस्ती साल से बीजे पी के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते करते, उनको ने मलसी बनाया, ने एंपी बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा एंपी, मिलिन देवर आते ही, सीधा एंपी, अब वो तो नाराज घूम रहे हैं, अभ पसे जीधा, चौलिया, च्वाब ही सुननिजे, जने, अब परचार करते ही, अब जवाब करते ही, से बीटी साथ क्यों है, यहां रहे हो यह इतना पी पलख के कोंगριसी, दूसरे नेता ला रहे है, यह रिपलेस हो जाएंगे, इसले चिंता में ही होती है, एहुत मेरे अपने वाला चेहरा इसकी हरे कुछते में हरी अगर यह एक दीबार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि अपके छोड़िये अरे अब वाई अब भीजाए अपने अपने आप सुन लिए आप संदेश की जंता जवाब सुन लिए पाइबध को पहले भेजा है अप जली को पहले भेजा था त्रमाल जी बात कर रहे हैं आच्छा आप सिर्फ वोट चाहिए आप को पूछ नहीं है जग्रा हो गया पीडीए में जग्रा हो गया सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर बिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिश्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 1947 को पहली शेहनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटल जी की सरकार में 50 साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे अरे जब मेरे दादा भी पेदा नहीं हुए तो उस ठाइम की चलो इन्होंने मान लिये जब दादा भी पेदा नहीं हुए अब बात और ही तो सब्सक्राइब पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीज अब क्लाम को ने बनाया और हमने राश्पती बनाया और आपने उसका विरोध किया किस ने अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 मैंने कब बोला अब कान बचते हैं क्या अच्छा साल पहले बैतुल हिकमत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे के गवणनर है आरिक मुहम्मद खान साथ से बड़ा कोई आ अच्छा देश्वर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपराद के लिए अपराद का मारा है यह कुमेरे के जुडिशन के लिंग है आज जाकिर नायक चानल का मसीह है और सामा जी है हाफिस साहब है किसान दहने पे पैटा है उसकी मौत हुए है उसका भौल दो ना में सपी के लिए घरंड हो और जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप 10 साल पीछे चले जबाधार आ इंडियल इंज पर 40 गुना करदा कर दी आपने 10 साल में इस बाद कि आजार साथ पहले से क्या सम्मंद है आपके सवाल कब जवाब दू बताइए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है तो डॉलर की वेलू क्या है आपके बैठा है नविका बस एक बात कहे दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आग जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ने जाओ ने जाओ नेपाल कहना है कि अगना में बरबाद हो गई जुक्की लगाई लक्ष दीपने मोधी जीने और कहा देश पहुचा दिया आपने बरबाद किया देश को तो राम लहर पर मोधी सरकार है और सवाल उठा र होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉक फिट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू ह मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहेता है या भी देखिए किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता माज़ उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभीकाजी हम लोग भी चु परस्मे लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने इनको भरवर के वोट दिया यह आके बोलते थे आपने अगर एमाएम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजी हमको वोट दीजी दिया इनको वोट क्या हु कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस है नफरत है एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नजजर है तिसनी की तरफ भी नजजर है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिग रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोकरशी खत्रे में नहीं है सम्वीधान खत्रे मे के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पदला लगाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुजगार उतर गया है इत से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने हो आले आप चलिए बता ही है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते बुरा लगता है एक सवाल करूँ का तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाए के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्ट्रा राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मानों के खिलाव अरेस नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं के देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तिमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट हमको पांच मिट दो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरे जैक लेकर आगए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के अंदरे में 12 बजे क्या आने की जरूत थी आपको स्पेशल मेरे जैक आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हमें होता है निकाह बच्चियों की शादी करेंगे 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल थाई लीगल की लड़ाई है ने बात क्या है अब आप आप मारा मेरे कैसा करेंगे स्पेशल मेरेज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हम आपर एक और अवरत अगर इजाब पेन के जाना पुजाती है पढ़ता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन मिलते हैं आप क्यों बहकारे क्यों गलत पाक है आप दराने का काम क्यों करते हैं अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराक्स रेके दरफार चल रही है आपके तो 30 सब्सक्राइब करते हैं आपकी पार्टी सब्सक्राइब करें के विचे की चिंता होती है देखो हम लोग तो यहां रहेंगे, यह इतना भी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं, यह रिप्लेस हो जाएंगे, इसलिए चिंता में इनकी होती है, हम तो अखलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा, इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एगडी बार कर दें, मुझे विचार से अच्छा रहेगा, कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगषा और जाएंगे, इसके पहले इसको पहले हैं, आप जबाद सुने कर रहे हैं, जबाद सुने कर रहे हैं, डों से, सवाल ने ने इसके पहले हम जावेद जी को पहले भेजा है औरे भी अब आपको सिर्फ वोट चाहिए आपको सिर्फ वोट चाहिए जगड़ा हो गया पीडिया में जगड़ा हो गया सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे हैं इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ब बिनर बिगडियर मुहमद उस् दूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताई ये 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल खिले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको 2001 में भारत नहीं मिला अटल जी की सरकार में 50 साल तक सेक्ट वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसलमानों में एक जमाने में बहुत अबस्ति का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हूँ तो उस ठाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा नहीं हूँ नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का की पाँ याद नहीं नपे साल पुराना फिर स्थाप्यों चाहिए नपे साल पुराना लोक नहीं चाहिए ना उनिवसे की तो याद नहीं है मताब आदा के चाहिए ह बात रही जबात करो में लिए त्लवाए पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को उमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप से विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पार्टिक साथ भी आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत थ साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डॉक्र कराम पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो किरनायक चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह उसमानों कि वराद की सोच का किसान तहने पैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना है मैंस पी के गेरेंटी कब्द होगे वो बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले किसान आपके तहले है इंडिया लाइंस पर चार गुना करजा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताये जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुनिया में कहा है कहा है चुरिए यह बोल अजार नहीं कहां से फोच किलाते हैं नवी का बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंग दिखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने बढ़ाद हो गई ने बढ़ाद लुकी लगाई ल मोधि ने रामलेहर है और चीन को जवाब नहीं दिया रामलेहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और घ्यानवापी का हल निकलेगा इसा नहीं निकलेगा लेकिन प्रधानमंतरी जी ने आज एक बार और एक्स्पोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्हो इन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पु जहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहते हैं अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धरम की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरताबा जो उत्तरप्रदेश का चु जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया है इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैठ गया हमको बीटी म बोलने हो लाज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटिंग ये और हमारे महराष्टा में तो खेलाई हो गया है महराष्टा में तो जो 48-46 साल से कॉंगरेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहापर तो अ जे भी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पेनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर है तीस हजार मजजितों पे इनकी नजर है ये तो खुल करने वाले ये दर्म की राज दीतिया आपको करना है सुदाशी दो से लिए कि आप तक तो पहुंच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूं सिर्फ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंट बहुत हैं वीफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिये बताया मोदी जी आपने नवीकाजी बात करी कि मोदी जी ये करते हैं enslaved देश कर दो एक सवाल करूँगा सुधानिशू जी आपसे में क्याल्प संकों की बात हुई, माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरह सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिटी लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाई के नाम पे मार दो आप बाहर से महराष्टार, राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराफ भगे, जहर उगले, उनके खिलाव एफ़ायर हो, मकर आप उनको अरेस नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्तिया, अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान्शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है, कि चुन-चुन के मारेंगे, कुछ नहीं होता, BJP की सिटिंग है, मेले हमाँ खड़ रहे कर बोलती है, 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं, हमको 5 मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे, तब सुदाने चुदी ये एक भी ट्रीट कूँ नहीं करते हैं, आसाम के ओपर भी बात करे करेंगे, 18 वरे से कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, 18 साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, चंगता क्या सोचती है, 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया हैं, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल था, इन लीगल की लड़ाइए, बात क्या है, अब आप आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरिज मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं अगर हिजाब पेन के जाती है पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं, वो बेहन पिलकिस भागों, उसके बात क्यारी को आप ठोड़ देते हैं, और आप याबे बात के लिगल था, अगर स्पेशल मेरिज एक्ट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजि मिलते हैं, आप क्यों बहकारे, तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिद है, वारिस पठान जी, आप दराने का काम क्यों करते हैं, जंता को, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस हैं, तिस्ती साल से बीजे पी के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते करते, उनको ने मलसी बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे हैं, अभी खेला होबे हो सक सुदान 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 धानी आता ही, इतना पर ने जा रहे हैं, यह रिपलेस हो जाएंगे, इसले चिंता में होती है. कि अखिलेश यादव के बाद सबसे अधा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरीयाली अगर यह एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि इंपोई आपकी वारे सुझी छोड़िये कि अच्छा यसे सवाई कर रहा है कर दिखा दिया अब आप दरित को भेजा है प्रमाल की बात कर रहे हैं आपको शिर्फ वोट चेहिए आपको श्रीफ वोट चेहिए जगड़ा हो गया पीडिया में जगड़ा हो गया जगड़ा नहीं आपको इनकी अनका हिससा इनके लिगो मन टचे बहले सब्सक्राइब कर रहे हैं इस जगड़े में एम फैक्टर है इसलिए जगड़ा हो गया पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे हैं इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर बिगडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रद प्रिवार को बुलाया, उनकी पत्वी को बुलाया, संबान किया, ये बताईए, 15 अगस्त, 2947 को, पहली शैनाई जिसने बजाई थी, लाल किले पे, उस्ताद बिस्मिल्ला खान, उसको 2001 में भारत अधन मिला, अटर्जी की सरकार में, 50 साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला, और मैं बताना चाहता हूँ, इसके आगे की बात सुनिये, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा, आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ, ये बताईए, मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी, आपको इस इन्वरस्टी लॉक्यों चाहिए, यूरीुनियकी तो याद नहीं है, इसके घुडुल कई ता, उसके घुडुल क्या था, बहुत सब्सक्राइब क्या है, अब वह में बात होरी मैं विशाष्वें की बात सुनने ही कि घुच कि आप सो साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं वा जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को ने बनाया और हमने राश्पती बनाया और आप ने उसका विरोग किया किसने कि अच्छा लगता है आप आप नहीं कर रहे हैं यह बाती नहीं कर रहे हैं या अज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था कव इनको पर उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ बाटर कराम पैदा हुए अगर ये उसके ख़ड़ा हो जाते हैं और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहम्मद खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए वो हमारे साथ है अच्छा बच्चा देश्वर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपरादियो आपके लिए पिसरा जहां बेटी है अब्ल हारात का मारा है याकुमेले के जुडिशन किलिंग है आप जाकिर नायक चांद का मसीह है उसामा जी है हाफिस साहब है यह उस्वर्ट मुसल्मानों के वराद की सोच बात का किसान धहने पर बैटा है उसकी मौत हुई है उसका बोल दोना आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है चुरिए यह बोलेगे नमबर दो पर आए अमेरिका के विस से पीछे है तो डॉलर की वेलू क्या है आपके डेट में जोला हमारे रुपए में सवार बैखा है भीया तरही कहां से फुच कि राते है नविका बस एक बात कहे दू फिर आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ नेपल कहे रहा है बढ़ जोटा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दि दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कही पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहेता है या भी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता पाज़े उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी हम लोग भी चुनाओ या पर लड़ रहे थे है फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसल्मानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आप ने अगर एमाएम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया है इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नवी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मस्जिद से नफरत है बदरासों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर है तिसरी की तरफ भी नजर है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करें कि डेमोक्रिसी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं और सुधान चुरी राजनी सभा के मेम्बर सम्विधान की शपथ लेके बने एक भी पॉईट सुधान चुरी ने यह कहा के लोगों के लिए क्या करने वाले है ये दर्म की राजदी ती आपको करना है सुदाची दो से लिए कि आप तक तो पहुझ गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारो युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीच से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने हो आले है आप छेलिए बता ही है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुधानिशू जी आपसे में क्या हल्प संको की की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसलमानों से की दफरत क्यों है पिर ना सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसलमानों की मॉब लिंचिंग कर प्रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ एफायर करते थे, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अगर पूलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता, बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है, पंदरा मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं, हमको पांच मिटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे, तब सुदान शूत ये एक भी ट्रीट कूँ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने तो स्पेशल मेरेजेक लेकर आगए, 90 साल से कानुन चर रहा है, रात के अंदरे में 12 बजे क्या लाने की जरूत थी, आपको स्पेशल मेरेजेक, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्र शादी होनी चाहिए, चंका क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया है, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल था, इलीगल की लड़ाई है, बात क्या है, अब आप आप मारा मेरे, कैसा करेंगे, स्पेशल मेरेज मे अगर स्पेशल मेरेज अगर स्पेशल मेरेज अक्ट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं, आप क्यों बहकारे, क्यों गलत पाके रहे हैं, आपने पता है, चाहिए बारीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स मे करते हैं, सुदान चुद्रिमेदी जी. जबाद का जिश्वार्स मेरा कोशन ही, मैंनी मेरा तो सुदान सुद्रिमेदी जी की चिंता होती है, तो हम लोग तो यहां रहेंगे, यह इतना पी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे निता ला रहे हैं, यह रिप्लेस हो जाएंगे, इसलिए चिंता में इनकी होती है, हम तो यह उमीद है कि अखलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा, इसके हरे कुरते में हरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे, मुझे विचार से अच्छा रहेगा, कम से कम पार्टी के नेताओं को मौका दे, मुझे लगशा है, इंप्लाइश आप दोनों से, सवाल, ने, इसके पहले हम जावेश जी को पहले भेजा है, इसके पहले हमने बेकवर्ट भेजा था, नुमाल की बाद कर रहे हैं, आच्छा, आपको सिर्फ वोट चाहिए, जगरा हो गया, पीडिय में जगरा हो गया, कोई जगरा ने, आप तो इनका ने, इससा इनका इससा, इनके लिएको मन टचे पहले, पोलिटिकली, आपना इनके साथ, खुड़ लड़ते हैं, अपने बल भुते के उपरोड जितते हैं, इस जगड़े में M Factor है भई, इसलिए जगड़ा हो गया, ने, Constitution C Factor है जगड़े में, समीधान को पचाना है, डेमोकरसी को जिसका आप मडर कर रहे हो, रोज कर लेहां हो रहा है, इकोलिटी ने, इवारीज पर्टन के लिए अलग कर उने, चुदा जुटनी में ने, अलग कर उने देश में, देखिए, देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी, जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन, उ उत्तर प्रदेश का था, कोई इन में से कभी गया हो, ब्रिगेडर मुम्मद इसमान के घर पे तो बताईए, हम गये थे, 1965 की लड़ाई में, वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी, कोई गया हो, इसमें सेकुलरिजम का सूर्मा, अब बताता हूँ, 2015 में जो गये न नहीं, मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया, उनकी पत्नी को बुलाया, संबान किया, ये बताईए, 15 अगस्त, 1947 को, पहली शेहनाई जिसने बजाई थी, लाल किले पे, उस्ताद बिसमिल्ला खान, उसको 2001 में भारत नद न मिला, अटर जी की सरकार में, 50 साल तक में बहुत साइंस एंट टेक्नोलजी होती थी, आपको इस उनकी का नाम पता है, अरे आप बात करेंगे, जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो, तो उस टाइम की, अजा चलो, इन्होंने माल लिये, जब दादा नहीं हो, नपे साल पुराना, मैरे जैंक चाहिए, लेकिन दा दादा के समय के पां याध नहीं, नपे साल पुराना, पिर लौ क्यों चाहिए, नपे साल पुराना लौ नहीं चाहिए, उनिए उन्डी सुकुद्धी बात, इन्होंने माल 860 की, उसके घढ़े का नहीं हो, जब दूने लिए, जब मात, जब कैसे इस नंक पुछने रखते पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोग किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप रादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ भाई आज मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डॉक्र कराम पैदा हुए उसके खिलाख फड़ हो जाते हैं और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए वो हमारे साइब है अच्छा देश्बर्ट मुसल्मान है आपके लिए अच्छा बेटी है अब्दल हालात का मारा है याकुमेरे की जुडिशल क बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप पीछे चले जा रहे है और चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का हजार साथ पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताइए जेट टू जीडिपी रेशियो भारत कहा है दुरि आपके सब्सक्राइब कर देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देशांग दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के प जी हम लोग भी चुनाओ में पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसल्मानों ने इनको भरबर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर एमायम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी ये और हमारे महराष्टा में तो खेलाई हो गया है महराष्टा में तो जो 48-46 साल से कॉंगरेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहापर तो अगर मुसल्मान आ इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पेनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों पे इनकी नज़र है य सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुदी राज्ये सभा के में सम्विधान की शपद लेके बने एक भी पॉइंट सुधान चुदी ने यह कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है दर्म की राज़ जीतिया आपको करना है सुधान चीजी दो से लिए कि आप यह तक तो पहुझ गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारो युवा बेर रुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुआ उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है, हर रीट से अगर देखा जाए, तो BJP सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है, क्या करने वाले आप चलिए बता ही है, मोदी जी आपने नविका जी बात करी, कि मोदी जी ये करते हैं, आपको बात भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाई के नाम पे मार दो, आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों क बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बगे जहर उगले उनके खिलाव एफ़ाय हो रोमकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे इंदो समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफ़ायर करते थे उनको जेलो में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहे कर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको पांच मिटे तो हम सबको खटम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुन ही करते है आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज एक लेकर आ गए 18 साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए नहीं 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 बात क्या है अब आप मारा मेरेज कैसा करेंगे स्पेशल मेरेज में निका कैसा पढ़ेंगे हम आपर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है पर तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बहन है आप उन बहन का तो आप अधिकार चिन लेओ बहन की प्रपर्टी के अंदर बहन की परदा तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं वो बहन बिलकिस बागो उसके बारत क सब्सक्राइब का तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के अदर चपपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घुम रहे हैं अभी खेला हो सकते हैं आपका भी पुरी महाराक स्ट्रेक है दर बाच चल रही है आपके तो तिस्ती साल इस जवाब भी जैसे जवाब पिर यह चांटा होती है यह इतना पी पच्के कांगरेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते में हरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें लसी दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगा दें लिए अपने अच्छा मैं इसके पहले हम जावेद जी को पहले भेजा है इसके पहले हमने बेकवर्ड भेजा था रहा है आपको सिर्फ वोट चाहिए जगड़ा हो गया पीडिय में जगड़ा हो गया ने आपको इनका इससा ने इनका इससा है इनके लिए मन टचे भाले पोलिटिकली इस जगड़े में M Factor है भाई इसले जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री एवार बिनर डिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं ब्रिगेडर मुहम्मद इसमान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद न मिला अटर जी की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुआ अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हुआ पुराना मैरी जाहें की चाहिए लेकिन दादा के समय का की पांक याद नहीं पुराना फिर लौ क्यों चाहिए ना प्र साल पुराना लौ नहीं चाहिए ना यूदि शुदाव से नहीं के उसके इसके घड़े का नाम क्या ता अब बात ओरी 2024 की बात चलिए जबाद सुन लीजे जबाद के जबाद के जबाद करने लगते हैं जरास अंकंवर्टेबल बात चाला है अब मैं बता हूँ इक कुछ नहीं पता है 2024 की जबाद के बोल रहा हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को उमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोट किया किसे ने अच्छा और सच्चा बिसल्मान अच्छा लगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगे यह बारती जंता पाटिक साथ हो यह आज पर आज में बताता हूं आज में बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ बताता हूं आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए किसान तहने पैटा है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार सार पीछे चले जार रहा है आपके सवाल कब जवाब दू बताइए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगे नंबर दो पर आए अमेरिका के बाद पर आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के प जी हम लोग भी चुनाओ यहां पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसल्मानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर एमायम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैड़ गया हमको बीटी म बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो यह यह तो खुले दुशमने सबको पता है कि अड़ी मुसलिम है फिरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पेंने उर्दे से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजिद से नफरत है ब commodity से नफरत है एक मजुझ तो हमारी छीन लिया अब दूसर कि तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजीदों पर इनकी नज़र है यह तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्रिसी खत्रे में नहीं है समीधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुझी राज्य सभा के में पद्रनालागाना था नहीं आया दो कुरोड़ युवाओं को रोजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारो युवा using के गुम रहा है रस्ते पे आज लुवाओं ऊतर गया है रोजगार मांँ रहा है पर्चे इसा एक्ञाम कर रहे हैं परचे के पदले जा रहे हर रा ह्या करने वाले आप चलिए बता ही है मोदी जी आप नभीका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुधानिशु जी आप से में अलप संकों की बात हुई माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगो की मौब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्य के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बखें जहर उगले उनके खिलाव एफायर हो मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वही के खिलाव एफायर कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो यह बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहे कर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनि तो आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हमें होता है निकाह बच्चियों की शादी करेंगे 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल था इलीगल की लड़ाइए बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हुआ पर एक औरत का अधिकार है जो ट्रिपल तलक के टाइम बुलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बेहन है आप बेहन का तो आप अधिकार चीन रहे हो वो बेहन अगर हिजाब पेंगे जाती है पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं वो बेहन पिल्किस बागों उसके बात क्यारी को आप ठोड़ डाइवोर्ट में सेट्लमेंट के क्लॉजेज है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यूं करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने एमलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे है अभी खेला हो सकते हैं आपका भी पुरी महानाख स्टरेके दर बात चल रही है और तो थिस्ती साल से बाल जाएगे सवाल है चिंता होती द्क हम लोग तो नहीं रहेंगे यह इतना भी पच्क कि कांगरीसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इन कि अखिलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते में हरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि इंप्लाइश आपकी वारे शुझी छोड़िए जावेद जी को पहले भेजा है उसके पहले हमने वेजा था नमाल की बात कर रहे है आप स्कों पर बड़ते के जबते हैं इस जगड़े में M Factor है इसले जगड़ा हो रहाए इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर बिकेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिकेडियर मुहमद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदर आगस्ट दो हजार उनीस सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत तक न मिला अटली की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंट टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस थाम की नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना यूनिवस्टी तो याद नहीं है उसके घजे गड़े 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 अब क्या होते हैं हमारे नहीं है अब बात और यह जवाद सुन लिजे जवाद करने लगते हैं जरास आंकम बटेबल बात का आता हुए इको कुछ नहीं पत 24 को बोल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पजी बनाया और आपने उसका विरोगत किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप रादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पार्टिक साथ भाई आज मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणन है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मानों तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा जेश्बक्त मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपके लिए किसरा जहां बेटी है अफ़ल हारात का मारा है याकुमेरे के जुडिशल किलिंग है आज पिरनायक चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यहां हमारी सोच बास किसां तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल तो ना जिसके लिए किसां इंतजार कर रहा है आप 1000 साल पीछे चले चा रहे है आप से बुच्छा किसां आपके दहने ही इंडिय अला प्रवाद हो गई पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लेहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लेहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निक लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को, उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है DMK ने, वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है, अब चीन से आपको, आप सवाल मोधी जी को पूछते हैं, लेकिन अ एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं, धर्म के पुजारी हैं, धर्म परसनल है, लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई देते हैं, अभी देगे किस तरह से बात चल रही है, एटी में, बीटी में, चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की, और ये तो अभी आंतनात्मा की बात कर रहे हैं, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ना, पिछली मरताबा जो उत् बीजेपी जीच जाएगा, ये बीटी में, आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे, दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, बीजेपी की गोद में डलके बैट गए, हमको बीटी म बोलने हो ले, आज पूरे देश के सामने, आप एक्सपो को बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या वमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है, नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है, कि एंटी मुस्लिम है, मु दिख रहा है, तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्राशी खत्रे में ये, सम्वीदान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुधी राजे सभा के मेंबरे सम्वीदान की शपत लेके बने, एक भी पॉइंट सुधान चुधी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले अब इसके आगे आप क्या करने होले, मैं आपको बताता हूँ, सिर्फ मंदिर बंदिर आप करने होले, क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी, पूरी के पूरी फेल हो गई, पंदाला गाना था नहीं आया, दो कुरोड युवाओं को इसके आप लुट और युआ से विफल हो चूकी है, क्या करने हो आप चलिए बता है, मोदी जी आपने नविका जी बात करी, क्या मोदी जी आपको बुरा लगता है, हम तो बोलता है, क्या करते हैं बुरा लगता है, एक सबाल करूँगा सुदान छुजी आपसे में, मुसल्मानों उसे की दफरत क्यों है? पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिए लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचीन कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाम शराब बखे जहर उगले उनके खिलाब एफ आप अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे इंदो समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफ आयर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारें गे कुछ नहीं होता BJP की सिटिंग है मेले हमाँ ख़ड रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मैरे जग लेके आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 बज़े क्या लाने की ज़रूत थी आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक है हमें होता है निकाँ तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए आठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए चंदा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगम था इन लीगल की लड़ाइए बात किया है अब आप मारा मैर कैसा करेंगे स्पेशल मैरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पे तो है रही तो मुदी जी ट्रिपल तरक के टेम बोलते थे बुलते थे मुसलमान वोरते मेरी बहन है आप उन बहें का तो अधिकार चीन लियो वह बहन अगर हिजाब पेन के जाती है पड़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकारे क्यों गलत पाते हैं मोदी जी का परचार करते करते उनको नए MNC बनाया नए MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिंदेवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भी पूरी माराश्ट्रे के दरबाद चल रही है आपके तो 30 साल इस्तेमाल जवाब ही सुननीजे जवाब ही शुन लीजे जवाब ही सुन लिजैंते हैं और रहे हैं यह इतना भी पच्छ कांग्रेसी दूसरे निता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएँगे इसलिए चिंता में इनकी होती है मुझे तो ये उम्मीद है कि अखलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर एक डी बार कर दें, मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मौका दे मुझे लक्सा आए इंपोरी सब इंपर इंपर के लिए शुदानशु जी छोड़िए क्यूं नहीं वेज़ा है अपने 83% ज़ए लेंगे बाद सबसे ने इसके पहले हम ने पहीं आप जवाब सुन लिए जवाब सुनिए जवाब कर दिखा दिया अरे आप जावेज जी को पहले भेजा अरे अब यहां पहले पेजा था नमाल की बाद कर रहे हैं आच्छा आप जोट चाहिए आपको जगरा हो गया पीडिया में जगरा हो गया सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर परदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलेंटरी एवार बिनर डिगडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर परदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं ब्रिगेडर मुहमद इसमान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 1947 को पहली शेहनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद नमिला अटर जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंड टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस टेम की उसके घजे करना हम क्या था जब मेरे नहीं हुए जब मेरे जब मेरे जब मेरे बाता हूँ इप इसले आठ सो साल में इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुए और हमने राश्मजी बनाया और आपको इस बनाया आपने उसका विरोध किया किसने कि अच्छा विरोध कि अच्छा लगता है आप रवरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप आठारा सो नब्बे में चले जा रहे हैं यह तिक्कत होगा यह भारती जनता पाटिक साथ भाइए साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ रहे हैं और बनाता हूँ आज दो हजार चौविस में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मोहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो किरनायक चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बात का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुई है उसका बोल दो ना है मैंस पीगेरें की कब्द होगे वो बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले चार रहे है पर बाद हो गई राम लहर पर मोधी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोधी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं, धर्म पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डि लेते हैं, अभी देगे किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में, चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धरम की बात की, और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ला, पिछली मरता बादेश का चुना आया था नभी का जी, हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे, फुल फोर्स में लड़ रहे थे, 83% मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया, ये आके बोलते थे, आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, B.J.P. जीच जाएगा, ये B.T महाराष्टरा में तो खेला ही हो गया है, महाराष्टरा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है, वहाँ पर तो अकर मुसलमान बीजेबी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पहनने औरने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, मदरसों से नफरत है, एक मजजित तो हमारी छीन लिया, अब दूसरी की तरफ भी नजर है, तीस हजार मजजितों पे इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करें हूँ के डेमोकरशी खत्रे में यहीं, सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुजी राजे सबा के मेंबर ने सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुनात सुधानचु जी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये दर्म की राज़ीतिया आपको करना है सुधानची दो से लिए कि आप यहां तक तो पहुझ गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिर्फ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला गाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था क्या करने वाले आप चलिए बताएं मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुदानिशु जी आपसे में क्या आलप संकों की बात हुई, माइनरोलिटी की बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से ती दफरत क्यों है? प्रवार अज़ादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के, क्या आप आज़ाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, आप अधनिर्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाई के नाम पे मार दो, आप बहार से महराश्टरार राज्ये के अं रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ एफ़ायर करते थे, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अगर कोई भार से आता है, बीजेपी का नेता, और वो ये बोलता है, कि चुन-चुन के मारेंगे, कुछ नहीं होता, बीजेपी की सिटिंग है मेले, हुआ खड़ रेकर बोलती है, पंदरा मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं, हमको पांच मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे, तब को पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है, हम में होता है निकाह, बच्चियों की शादी करेंगे, अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, अठारा साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, नहीं सोचत 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे इंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाई ने बात क्या है अब आप आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं अगर हिजाब पेन के जाती है पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं आप क्यों बहका रहे हैं और आप यहां में बात करनारी सम्वार्ण की अगर स्पेशल मेरिज अगर स्पेशल मेरिज अट हटता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकारे क्यों गलत पाख के रहे हैं आपने पता है चाई बरीज का तुम्हें आपको आखडे के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिस है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान शुद्रिवेदी जी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजेपी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ना MLC बनाया ना MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला हो वे हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराश्ट्रे के दरबाद चल रही है आपने तो 33 साल से बाल जाब ही जवाब ही सुननीजे यह इतना भी पच्च के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है मुझे लगे है कि अखलेश यादव के बाद सबसे अधा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है इसके पहले हम जाए जिसको प्तरदेश में बढ़ हो गया क्यों नहीं बेज़े है अपने अच्छा जबाब सुन लीजे जबाब सुन लीजे अरे भाई हमने जावेद जी को पहले भेजा है अरे अभी आपके लिए पहले बेजा है पर भी हमने बैक वर्ड भेजा था प्रमाल की बात कर रहे है आपको सिर्म वोड चाहिए जगरा हो गया पीडिये में जगरा हो गया अरे आप तो इनका नहीं हिससा नहीं हिससा इनके लिए मन टचे भाले पोलिटिकली सुदान शोजी इस जगरे में M फैक्टर है भाई इसलिए जगरा हो रहा है Constitution C फैक्टर है इस जगरे में समीधान को पचाना है पोकरशी को पचाना है जिसका आप मडर कर रहे हो रोज कर लियाम हो रहा है इक्वालिटी ने इवारीज पटन के लिए अलग कर उने चुदाज जुटन ने के लिए अलग कर उने देश में देखे देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर बिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटर्जी की सरकार में 50 साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे आपको फुनिए जब मेरे दादा भी पैता नहीं हूँ तो उस तेम की 30 साल पुरा रहा ना मैंने जैंक चाहिए उनिवश्टी की तो याद नहीं है मत्बी रहरे उसके घजे-घणा में क्या समसूगर अब क्या होते हैं हमारा भाए अब बात औरी 2024 की बात चलिए अब जमारे में बताने से नहीं कुछ तो बोलना हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जड़ो डाक्टर एपीजी अबुल कलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आप ने उसका विरोग किया किसे लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ है आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अगर यह उसके ख़ड़ा हो जाते हैं और बनाता हूं आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिफ मुहम्म है यह कुमेले के जुडिशन के लिंग है आप जाकिर नायक चांद का मसीह है और सामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बात का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहा है आप से पुछा है किसान आपके तहने है इंडिया लैंस पर चार गुना करजा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मंद है नहीं आपके सवाल कब जवाब दू बताएए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है कह अज़ा पहला हमारा रुपए में सवार बैखा है यह तरही कहां से फोच बिलाते हैं नविका बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने बाद हो ग लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लेहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लेहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार औ इस इंडी गड़ बंधन को, उन्होंने कह दिया है, कि जो रोकेट की तस्वीर छापी है, DMK ने, वो चीन का रोकेट दिखा दिया है, अब चीन से आपको, आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं, लेकिन अपने भारत का रोकेट भी नहीं लगाते हैं, आप चीन का रोकेट लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की, अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है, सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना, पिछली मरतमा जब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी, हम लोग भी चुनाओ में आपे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसल्मानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे, आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, बीजेपी जीच जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजी, हमको वोट दीजी दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए B.J.P. की गोद में डलके बैठ गए, हमको भी टीम बोलने हो, आज पूरे देश के सामने, आप एक्सपोस हो गए, किस तरह की टीम कौन है, क्रोस वोटेंग, ये, और हमारे महाराश्रा में तो खेलाई हो गया है, महाराश्रा में तो जो 48, 46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा, वो खूद, पार्टी छोड़के चले गए, और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है, वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है, राहुल गांदी पहनने औरने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मस्जिद से नफरत है, मदरसों से नफरत है, एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया, अब दुसरी की तरफ भी नजर है, तिसनी की तरफ भी नजर है, तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नजर है, ये तो खुला दिख रहा है, तो तो आप किस तरह से बात करों कि डिमोक्राशी खत्रे में नहीं है, सम्वीधान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुजी राजे सभा के में बने सम्वीधान की शपत लेके बने, एक भी पॉइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले हैं, अब इसके आगे आप क्या करने वाले हैं, मैं आपको बताता हूँ, सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले हैं, क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी, पूरी के पूरी फेल हो गई, पद्राला काना था नहीं आया, दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है, हर रीच से अगर देखा जाए, तो बीज़े पी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है, क्या करने हो आले है, आप चेलिए बताई है, मोदी जी आपने नविका जी बात करी, क्या करते है, आपको बुरा लगता है, अएक सवाल करूगा, सुधानिशू जी आपसे, क्या हल्प संको की की बात हुई, माइनुरिटी की बात हुई, आप लोगों को मुसलमानों से की दफरत क्यों है, प्रवारे निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसलमानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्ट्रार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसलमान होगे खिलाव अनाम शराब बगे जहर उगले उनके खिलाव एफायर हो मेंगर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसलमान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है में ले हुआ खड़ रेकर बोलती है पंद्रा मिनिट नहीं दस मिनिट नहीं हमको पांच मिड़े तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुधान चूद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़ेक लेके आगए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की ज़रूरत थी है आपको स्पेशल मेरेज़ेक आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हम में होता है निकाह बच्चियों की शादी करेंगे आठारा परसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ऐटारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए ने चंटा क्या सोचती है 84 परसंट जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है आपका लीगल था इंग लिगल की लड़ाई है बात क्या है अब आप मारा मैरा कैसा करेंगे स्पेशल मैरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक और अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मैरिज एक में तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे मुसलमान बोड़ते मेरी बेहन है आप बेहन का तो अब अधिकार चिन लेओ बेहन की प्रोपर्टी के अंदर बदिकार चिन लेओ वो बेहन अगर हिजाब पेन के जाती है पड़ना आप क्यों बहकार है अपने बता है चाहिपरीज का तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं डाइवोट्स में सेट्लमेंट के क्लॉज़ेद है वारिस पठान जी वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंताओ सुदान चुद्रिवेदी जी सुदान चिंतर गूम्र है अभी खेला हो सकते हैं आपका भी पुरी महाराः श्रेक है दर बाद चल रही है आपके उतिस्ती सल चाहिए अब की सुनिजे घृता पी सुनिजी आप यह तो सुदान सुद्स की चिंता होथी जेगो अग अम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना पी पछ के कांग्रेसी दूसरे निता ला रहे हैं ये रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है हैं जावेद जावेद जी को पहले बेजा आप पहले पहले पी पीछिए प्रफान पैक वर्ट है था आप जैए जगरा हो गया पीडिया में छगरा हो गया सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इसी उत्तर परदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलेंट्री अवाब विनर बिगेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर परदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडियर मुहमद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खाँ उसको 2001 में भारत तक नहीं मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वरस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस टाम की नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना उन्यवरस्टी तो याद नहीं है अब बात ओरी दोजार चौविस की चलिए अब जबात सुन लीजे जबात के जबात करने लगते लिए जबात करने लगता हुए इसको कुछ नहीं पता हुए पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोगत किया अच्छा विरोगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं ये तिक्कत होगे ये भारती जनता पाटिक साथ भीजिए आप इस आजमी को को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनाय था अच्छा नहीं नहीं आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो गविन को पर उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ रहे जाए और बनाता हूँ आज दोहजार चौविस में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा गेश्पर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपरादियो आपके बैटी है अपलाराद का मारा है याकुमेर के जुडिशल क किसान इंडिया लैंज पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या समंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टु जीडिपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है तो डॉलर की वेलू क्या है आशिटेट में डॉलर हमारों रुपए पे सवार बैठा है यह तरी कहां से फोच के लाते हैं देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है DMK ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म क पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ला पिछली मरता बाज़े उत्तर प्रदेश का बीटी में आप इनको वोट मत दीजी हमको वोट दीजी दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजे पी की गोट में डलके बैट गए हमको बीटी मम बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने अब एक्स्पोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस पार्टी है वहाँ पर तो अकर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो यह यह मुसने विरोधी है बीजे भी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने ओड़ने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों प यह किया करने वाले यह दरम की राज देती है आपको करना चाहिए दो से लिए कहां तक तो पहुझ गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूं सिरीव मंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला खाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगारों के घुम रह है रस्ते पर आज रुबा उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहो के पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीच से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बताएं मोदी ये करते हैं आपको बुरा लगता है हम तो बोलते हैं क्या करते है मुदानी शुजी थे अपसे हैं आलप संगों की बात हुई माइना की बात हुई आप को को मुसल्मानों से थी तफरत क्यों है मैं सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो अब अब अधनिर्मान दिखा के मारी मस्जिदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मानों के खिलाव अनाब शराब बगे जहर उगले उनके खिलाव एफाय हरो एफायर कर देते हैं उनको जेलो में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है पंदरा मिनिट नहीं दस मिनिट नहीं हमको पांच मिनटे तो हम सबको खतम कड़ डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने लो स्पेशल मेरे जैक लेके आ आगए होनी चाहिए अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाइए बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे अगर special marriage act हटता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं, आप क्यों बहकार है, क्यों गलत पाप के रहे हैं, आप दराने का काम क्यों करते हैं, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस हैं, 33 साल से बीजेपी के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते करते, उनको ने मलसी बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे हैं, अभी खेला होबे हो सकते हैं कि अखलेश यादाओ के बाद, सबचादा टीवी पर तिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्टे में हरियाली अगर यह एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है इसके चूड़िये अरे अग्या है एक उसलमान नहीं मिला जिसको प्तर देस्ट में बढ़ हो गया क्यों नहीं चाहा हो और जावेद या जावेद जी को पहले भेजा है और अब हमने बने बेक वर्ड वजा था नहीं आप अरे आपको सिर्फ वोड चाहिए उपने बल्बुते के उपरोड जितते हुआ इस जगड़े में M Factor है भाई इसले जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगडियर मुहमद उस्मान के घर पर दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्त दो हजार उनीस सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत नद न मिला अटली की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंट टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस तेम की इसके घज़े का नम क्या था नहीं है उसके घज़े घज़े का नम क्या होते हैं हमारे जबाद अब बात औरे दोजार चौवीश की बात करेंगे पिछले आठ सो साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं वज़ेब डॉक्टर एपीजिया बुल को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा विरोध की अच्छा लगता है आप विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है अबे कान बचते हैं क्या अठारा सो नब्बे का बोला भाई बताईए ना और मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर अची बलदिया है जाकिर कोई कलिंग है आप जाकिर नायक चांड का मसीह है य। जी मौन बहुत हमारी सोचंडिया कई सोच माने बैठा उसकी मौत हुए हुचका बोल दो न इसके मैं आने स्पीकाल को चलंगे आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुनिया में नविक्ता बस एक बात कहतु हुआ फिर आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश शरंक दिखा रहा है फोज ले जाओ नेपल कहना है कि माल देश को देश को दू राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देखिए किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता पाज़े उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी हम लोग भी चुनाओ या पर लड़ रहे थे फुल वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैड़ गए हमको बीटीम बोलने हो आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महराश्रा में तो खेलाई हो बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि एंटी मुसलिम है मुसलिम इनकी नजर है ये तो खुला दिक रहा है तो आप किस तरह से बात करो कि डिमोक्राशी खत्रें में यह समईधान की शपत लेके बने एक भी पूइन्ट सुनात सुदान चूजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है धरम की राज़ीतिया आपको करना है सुदान काना था नहीं आया, दो करोड युवा को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारो युवा बेर रुजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुवा उतर गया है, रुजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा क्यों रज़ाब कर दो किया आजादी हमने इसलिए लीती लड़ जगड़ के आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अब ऐत निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मौब लिंचिंग कर दो आप गाई खाली है कि रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर कर देते हैं उनको जेलो में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर कुलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको पांच मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज एक लेकर आ गए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क् आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक्ट है हमें होता है निका बच्यों की शादी करेंगे 84% जिन लोगोंने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल की लडाई है अब आप आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरेज में निका कैसा पढ़ेंगे हम आपर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरेज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाग के टाइम बोलते थे मुसलमान बोरते मेरी बेहन है आप बेहन का तो अब अधिकार चिन लेओ बेहन की प्रोपर्टी के अंदर बदिकार चिन लेओ वो बेहन अगर हिजाब पेन के जाती है पड़ना आप मोदी जी नहीं जा रहे देते हैं तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बेहकार रहे हैं अपने पता है चाहे परीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने एमलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला ह अब हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराख च्रेकर दरफाद चल रही है आपके तो तिस्ती साल से बाल जाब जाब जो जो जाएंगे यह इतना भी पच्के कोंगरेसी दूसरे निता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसले चिंता में होती है कि अखलेश यादाओं के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है अजवाद शवाद है अपने इसके पहले ने इसके पहले को पहले भेजा है जगड़े में M Factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है Constitution C Factor है जगड़े में समीधान को बचाना है जगड़े में देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इत्यादूल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठें है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री एवाड बिनर डिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगड़र मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 1947 को पहली शेहनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद न मिला अटर जी की सरकार में पचास साल तक सेक्टवर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुआ अजा चलो इन्होंने माल लिए जब दादा भी पैदा नहीं हुआ नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय की बाद याद नहीं नपे साल पुराना फिर लौ क्यों चाहिए नपे साल पुराना लौ नहीं चाहिए ना उनिवस्टी तो याद नहीं है उसके घज़े गोड़े गोड़े अब क्या नहीं हुआ अब बात ओरी 2024 की जबाद सुन लीजे जबाद करने लगते हैं जरास अंकमपेड़िबल बात चाला है अब मैं बता हूँ इक कुछ नहीं बता है 2024 की जबाद की जबाद की जबाद की बोल रहा हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोट किया किसने अच्छा और सच्छा भूसल्मान अच्छा लगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ इस आजमी को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनायद 1890 मेंने कब बोला अब कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई और मैं बताता हूँ 1890 नहीं आज मैं बताता हूँ 1000 साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ ड़कर कलाम पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साथ है किसान तहने पैटा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप अजार साथ पीछे चले जा रहे हैं आप से खुछा किसान आपके धनी इंडिया लैंस पर चार गुना करजा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडिपी रेशियो में भ देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ नेपाल के रहा है कि मोधी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोधी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इ आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देगिए किस तरह से बात चेर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने पड़े-बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे हैं सा परबर के वोट दिया ये आके बोलते थे आप ने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की कॉंगरेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस कि मध्शित से नफरत है बदरसों से नफरत है एक मसजिद तो हमारी चीन लिया अब दूसरी के तरफ फी नजर है तिसनी के तरफ नजर है तीस हजार मस्जिदों पे इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दों के लिए क्ड़ने नहीं और बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया, दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारो युवाओं बेर रुजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे मुसल्मानों से की दफरत क्यों है तरह सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिए लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो अब आद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बाहर से महराश्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मानों के खिलाब अनाम शराब बखे जहर उगले उनके खिलाब एफायर हो रोमकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे इंदो समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलो में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहकर बोलती है पंदरा मिनिट नहीं दस मिनिट नहीं हमको पंच मिड़े तो हम सबको खटम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुन ही करते है आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़ एक लेकर आ गए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के अंदरे में 12 बजे क्या लाने की जरूत थी आपको स्पेशल मेरेज़ एक आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक है हमें होता है निकाह तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा बरसे काम लड़कियों की शादी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए घटी फॉर परसेंट जिन लोगों ने शादी किया है इस साल के नीचे वह हमारे हिंदु भाइबेनों का है आपका लीगल निए बात क्या है अब आप महारा कैसा करेंगे स्पेशल मैरेज में निकाह के इसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक अवरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मैरेज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के ट्रैम बोलते थे मुसल्मान वोड़ते मेरी बेहन है अगर इजाब पेन के जाती है पढ़ना तो आप क्यों बहकार है और आप आपको आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं डाइवोर्ज में सेट्लमेंट के क्लॉजेज है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जाताओं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान शुद्रिवेदी जी मेरे दोस है न 30 साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने MNC बनाया ने MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवन आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घुम रहे है अभी खेला होगे हो सकते है आपका भी पुरी महाराच ट्रेकर दर बाद चल रही है आपके तो 30 साल से बाल जाब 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 लोग तो यह रहेंगे यह इतना भी पच्के कंग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है नहीं मिला इसके पहले आप जबादें जबादे जबादे दिखा दिया अरे आप सिर्म वोट चाहिए अरे पहले पहले भेजा है इसके लिगों को बेजा था रहे आपने बल भुते के उपर और जीत्ते तुरां इस जगड़े में M Factor है भाई, इसलिए जगड़ा हो रहा है, ने, Constitution C Factor है इस जगड़े में, समीधान को बचाना है, डेमोकरसी को बचाना है, जिसका मडर कर रहे हो रोज कतले हाम हो रहा है, इक्वालिटी नहीं, वारिज पटन के लिए अलग कारूने, चुदा जुत नहीं इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री एवार बिनर, डिकेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था, कोई इन में से कभी गया हो, बिकेडियर मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए, हम गये थे, 1965 की लड़ाई में, वीर अब्दुल हमीद ज आई, जिसने बजाई थी, लाल खिले पे, उस्ताद बिस्मिल्ला खान, उसको 2001 में भारत तक नहीं मिला, अटर्जी की सरकार में, पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला, और मैं बताना चाहता हूँ, इसके आगे की बास सुनिए, डॉक्टर एपी जे अब्दु पर्दा नहीं हूँ तो उस्ताइम की। पूर्ण को बोल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को ने बनाया और हमने राश्पोदी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप नहीं कर रहा है आप 1890 में चले जा रहा है यह डिक्कत होगा यह बारति जनता पाटिक साथ वर्याद्ट की बात ही नहीं कर रही है इस आदमी को कुछ सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनाय था 1890 मैंने कब बोला अबे कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई और मैं बताता हूँ 1890 नहीं आज मैं बताता हूँ 1000 साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पाईदा हुआ अज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए किसान दहने पेटा है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप अजार साथ पीछे चले जा रहे हैं आप से फुच्छा किसान आपके धाली इंडिया लाइंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या संबन्द है आपके सवाल कब जवाब दू बताएं जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगे नंबर दो पर आ है अमेरिका के अंगे पढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रख दिखा रहा है पोज ले जाओ नेपाल के रहा है कि माल देश राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकि एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहते हैं अभी देखिए किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े-बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होते थे आपने अगर एमाइम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया है इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैट गए हमको बीटीम बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटिंग ये और हमारे महाराश्ट्रा में तो खेला ही हो गया है महाराश्ट्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अकर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि एंटी मुसलिम है उसने विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नजर है, तिसरी की तरफ भी नजर है, तीस हजार मज़ीतों पर इनकी नजर है, ये तो खुला दिख रहा है, तो आप किस तरह से बात करो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है, सम्विधान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुजी राज्य सभा के म सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट शुदानशु जी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले ये धरम की राज़ दीति आपको करना है शुदानशी दो से लिए कि आप यह तक तो पहुँच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता ह सिर्फ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पंद्रालागाना था नहीं आया दो कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारों युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुजगार उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशु जी आपसे में क्या आलपसंगों की बात हुई माइनुरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के क्या आप आजाद होने क उनके खिलाफ एफायर हमकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुधान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इ अस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहे कर बोलती है पंदरा मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं, हमको पांच मिनटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरे जैक लेकर आगए, 90 साल से कानुन च लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, 18 साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, चंगता क्या सोचती है? 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया हैं 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, आपका लीगल था, इन लीगल की लड़ाइए, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरेज मेरे निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर, एक औरत का अधिकार हैं जो शादी करती है, स्पेशल मेरेज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे, मुसल्मान, बहुरते मेरी बहन है, आप उन बहन का तो आप अधिकार चीन लो, वो बहन, अगर हिजाब पहन के जाना पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं ज आपको बता रहा हूँ, आपने बता है, चाहि बरीज का तो मैं आपको आखडे के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेद है, वारिस पठान जी, आप दराने का काम क्यूं करते हैं, जंता को, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस है न, 33 साल से BJP के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते-करते, उनको ना MNC बनाया, ना MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे हैं, अभी खेला होबे हो सकते हैं आपका भी, पुरी महाराश् चलिया जवाब ही सुनीजे, जवाब ही सुनीजे, जवाब ही सुनीजे जबता है इसके हरे कुरते महरी अलिया अगर एक डिबार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि इमको जोड़िए अधर बेजा अपने मैं इसके पहले हम भी और भी आप अपने जावेद जी को पहले भेजा है अपको इसके पहले हमने बेक वर्ड भेजा था अच्छा अच्छा रहा है वोड चे आई पूछ नहीं है जगड़ा हो गया पीडिय में जगड़ा हो गया नहीं अगे आप दो इनके अनका हिस्सा नहीं इनके मन टचे भले पुलिटिकली सुदान शोजी उस जगड़े में M फैक्टर है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर बिगडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तर नहीं मिला अटर्जी की सरकार में 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इंवर्स्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं ह साल पुराना फिर लौ क्यों चाहिए नपे साल पुराना लौ नहीं चाहिए ना यूनिवर्सिती तो याद नहीं है उसके घड़े का नम क्या था उसके गोड़े का नम क्या होते हैं अब बात औरी दोजार चौबिस की चलिए जबात सुन लीजे जबात पुछे लिए जबात पुछे लगते ही जबाता है जबाता है जबाता है पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जड़ो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोग किया किसे लगता है जबात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगे यह भारती जंता पाटिक साथ भाई आज में बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अगर यह उसके ख़ड़ा हो जाते हैं और बनाता हूं आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहम्म है यह कुमेरे के जुडिशन के लिंग है आज जाकिर नायक चांद का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बात का किसान धरने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहा है आप से पुछा है किसान आपके तहली है इंडिया लैंस पर चार गुना करजा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मन्द है नहीं आपके सवाल कब जवाब दू बताये जेट टू जीडिपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा अज़ा रुपए में सवार बैठा है यह तरहीं कहां से फोट किराते हैं नविका बस एक बात कहे दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ने जाओ ने जाओ ने बाद हो गई न बगला दूपके लगाई लक्ष दीव लोग चाँ पहुचा दिया आपने बरबाद किया देश को दो राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है ड इन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है। 83% मुसलमानों ने इनको भरवर के वोट दिया, ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा, BJP जीच जाएगा, ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजी, हमको वोट दीजी, दिया इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले ग कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है, वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है त पहन ने उड़ने से नफरते, हिजाब से नफरते, मझीट से नफरते बदरहुसों से नफरते, एक मझीट तो हमारी चैनि लिया, अब दूसरी की तरफ पी नज़र ये टिसॉरी की तरफ इक हजार मंजीटों पर इनकी नज़र यह तोा इस। घूला दीग रहा है, तो आप को करना है सुधान चाहिए दो से लिए कि आप तक तो पहुझ गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई प येजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बता ही है मोदी जी आपको बुरा लखता है हम तो बोलते है कैा करते है बुरा लखता है एक सवाल करूगा सूदानीचु की बात हुई, माइनुरिटी की बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, पिरा सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद उगले, उनके खिलाव F.I.R. मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं के देखो, इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है, कि चुन-चुन के मारेंगे, कुछ नहीं होता, BJP की सिटिंग है मेले, हुआ खड़ने कर बोलती है, पंदरा मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं, हमको पांच मिन्टे तो हम सबको खतम कर डालेंगे, तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं, आसाम के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने तो स्पेशल मेरेज जैक नबे साल से कानून चर रहा है, रात के अंदरे में बारा मजे क्या लाने की जरूत थी, आपको स्पेशल मेरेज एक, आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है, हम में होता है निकाह, बच्चियों की शादी करेंगे, आठारा बरसे कम लड़कों की शादी होनी चाहिए, चंका क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया है, 10 सल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल था, इलीगल की लड़ाई है, बात क्या है, अब आप आप मारा मेरे, कैसा करेंगे, स्पेशल मेरेज मेर पढ़ेंगे हैं वहाँ पर, एक औरत का अधिकार है, जो शादी करती है, स्पेशल मेरेज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे, मुसलमान, वोड़ते मेरी बेहन है, आप बेहन का तो आप अधिकार चिन लो, बेहन की प्रोपर्टी के मिलते हैं, आप क्यों बेहकार है, क्यों गलत पाक है है, आपने पता है, चाई परीज का तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेद है, वारिस पठान जी, आप दलाने का काम क्यों करते हैं, जंताओ, सुदान शुद्रि इंपि, अभो तो नारज घूम रहे हैं, अभी खेला हो ब्यों सकते हैं, आपका भी, पुरी महाराक स्ट्रेकें दरबाद चल रही है, आपने तो 30 सरव श्रुद mr. जवापा Schalaniya दो सुदान शुद्रिक के साथा हूँ, जवापि सुन्रिक हैं, गरफें रहा हूँ, मुझे तो ये उमीद है कि अखिलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते में हरियाली अगर ये एक डी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि इंपोई से आपकी वारे अब आपने अच्छा मैं सुने सबाइब नहीं कर रहा हूं ने इसके पहले हम पहले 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 को विचा है जगड़े में M Factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है Constitution C Factor है इस जगड़े में समीधान को बचाना है देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इत्यादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है उसी उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर बिगडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्ट दो हजार उन्नी सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत तक न मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इंवर्स्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस ठाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा नहीं हो नपे साल पुराना नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का कि पहलें जब दादा कि शुष बूराना पुराना पीर लौट योट जाहिए जूनिवर्स वी जब दादा करें मालहार भायार यह वह कहा होते हैं अब बात औरी दोश्ज की चाहिए आप मैं सुन लिजे जबाट कि लिए जबाट करने रखती है पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को उमने बनाया और हमने राश्पुदी बनाया और आपने उसका विरोग किया हमें अच्छा विरोगती और आतंग को अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटी के साथ हैं आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था लोग इनको पर उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मोहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए किसान तहने पैटा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले चार रहा है आपके सवाल कब जवाब दो बताइए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है चुरिये यह बोलेगे नमर दो पर है अमेरिका के बाद पर आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कहे दिया है कि जो rocket की तस्वीर चापी है DMK ने वो चीन का rocket दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूचते हैं लेकिन अपने भारत का rocket भी नहीं लगाते आप चीन का rocket लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है 80 में, BT में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ला पिछली मरताबा जब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी हम लोग भी चुनाओ यह पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हुआ? सारे वोट जमा करके चले गए B.J.P. की गोद में डलके बैट गए हमको भी टीम बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महराष्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महराष्ट्रा में तो जो 48-46 साल से कांग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कांग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पेनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नजर है, तिसनी की तरफ भी नजर है, तीस हजार मज़ीदों पर इनकी नजर है, ये तो खुला दिख रहा है, तो आप किस तरह से बात करते हो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है, सम्विधान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुझी राज्य सभ पूरी के पूरी फेल हो गई, पद्राला गाना था नहीं आया, दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारो युवाओं बेर रुजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐ इसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है, हर रीच से अगर देखा जाए, तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है, क्या करने वाले, आप छेलिए बता ही है, मोदी जी आपने नभीका जी बात करी, कि मोदी जी ये करते आपको बुरा हम तो बोलते हैं, क्या करते हैं, पुरा लगता है, एक सवाल करूगा सुधानिशू जी आप से, क्या अलप संको की बात हुई, माइनरोल्टी की बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, प्रह सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिए ती लड़ जगड़ के, क्या आप आज़ाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचींग कर दो, आप गाई के नाम पे मार दो, आप बाहर से महराश् राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराफ बखे, जहर उगले, उनके खिलाव एफायर हो, मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ एफायर करते थे, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अगर कोई भ और भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मेरे जैक लेके आगए, नब्बे साल से कानून चर रहा है, रात के अंदरे में बारा मजे क्या लाने की जरूत थी, आपको स्पेशल मेरे जैक, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्र चाहिए, चंदा क्या सोच भी है, वो बहन, अगर हिजाब पेन के जाती है पड़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं, वो बहन पिल्किस भागो, उसके बात के लिको आप ठोड़ देते हैं, और आप यह आपको आपको स्पेशल मेरेज, अगर स्पेशल मेरेज आक्ट हटता है, तो उसको दूसरे ली सुदान शुद्रमेदी जी, सुदान शुद्रमेदी जी मेरे दोस है न, 33 साल से BJP के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते-करते, उनको ना MNC बनाया, ना MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घुम रहे ह अभी खेला होबे हो सकते हैं आपका भी, पुरी महाराक स्ट्रेके दरफा चल रही है, आपके तो 30 साल स्किर मेरे जावाब करेंचे हैंけて मेरा तो इतना सवाल है मुझे तो सुदानसु जी की चिंता होती देखो हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना फिपच के कंग्रेसी दूसरे निता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है सिंधान नहीं मिला इंकी होती है जाएंगे गर्राइब को भी तो शुदिशा जाएंगे शुन जाएब भाइब कर रहा हैं न जावेग झी को पहले भेजा है आपको सिर्फ वोट चाहिए जगड़ा हो गया पीडिये में जगड़ा हो गया कोई जगड़ा नहीं आप तो इनके आना इनका इससा इनके लिए को मन टचे वाले पोलिटिकली इस जगड़े में M फैक्टर है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब विनर डिकेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हो बिकेडियर मुहमद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गए थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तक नहीं मिला अटल्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो इस tiempo की पी साल पुराना मेरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय की बार याद नहीं नपे साल पुराना फिर लॉँ क्यों चाहिए नपे साल पुराना लॉड नहीं चाहिए न कि युनिवर्सिटी तो याद नहीं है उसके घजे गड़े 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 अब क्या होते हैं हमारे नहीं है अब बात औरी 2024 की बात चलिए जवाद सुन लीजे जवाद सुन लीजे जवाद कैजब करने लगते हैं अब बाता हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीडिया बुल कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पोजी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा बसल्मान अच्छा लगता है आप रवरादी और आतं को अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जन्ता पाटिक साथ भाई आप इस आजमी को को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मोहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए वो हमारे स चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बात का किसान तहने पर बैटा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना है मैस पीगेरिंट की कब्द होगे वो बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले चा रहा है आप से देट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है यह बोलेगे नंबर दो पर है अमेरिका के पार अमेरिका कि अंगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकि एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहेते हैं अभी देखिए किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद हो है पिछली मरता बाज है उत्तरप्रदेश का चुनाओ आया था नविकाजी हम लोग भी चुनाओ या पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आप ने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मो वोटेंग ये और हमारे महराष्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महराष्ट्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहापर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नज़र है तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नज़र है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विदान खत्रे में नहीं है और सुधानचुजी राजे सभा के में बने सम्विदान की शपद लेके बने एक भी पॉइंट सुधानचुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये दरम की राज़जीति आपको करना है सुदाची दो से लिए कि आप तक तो पहुच गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने हो ले क्योंकि development के नाम पर मोदी जी की जितनी guarantee थी पूरी के पूरी फेल हो गई 15 लगाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारों युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुजगार उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीज से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बताई है मोदी जी आपने नविका जी बात करी क्या करते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुदानिश्यू जी आप से आप संको की की बात हुई माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगों को मुसलमानों से ती दफरत क्यो है पर रहा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो अब आध निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाब शराब बखे जहर उगले उनके खिलाब एफायर उर्मकर आप उनको अरेस नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं के देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता BJP की सिटिंग हैमेले हुआ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने लो स्पेशल मेरे जैक लेके आ आगए होनी चाहिए, 18 साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए 84 परसंट जिन लोगों ने शादी किया हैं 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाई अब आप मारा मेरे कैसा करेंगे स्पेशल मेरे में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरे जैक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के ट्रेम बोलते थे उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंता को सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजे पी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला हो वे हो सकते है आपका भी पुरी महाराश्ट्रे के दरबाद चल रही है आपने तो 30 साल से बाल जाब जाब पिस जवाब आप जवाब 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 अब जवाब जवाब इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है समीधान को बचाना है डेमोकराशी को बचाना है इसका आप मडर कर रहे हो रोज कतलियाम हो रहा है देखे देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन इसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूं हमें मुस्लिमों से दावत है इस उत्तर पרदेश पैठे हैं इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर डिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं बिकेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद न मिला अटली की सरकार में 50 साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिये डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंड टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इंवर्स्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुआ तो उस टाइम की नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना उनिवर्स्टी तो याद नहीं है उसके घजे का नाम क्या था उसके गोड़े का नाम क्या था नहीं होते हैं हमारे आप बात औरी दोजार चौबिस की चलिए जबात सुन लीजे जब आप बाता हूँ जराज उनकंवर्टेबल बैक आता हूँ इसको बोलना हूँ पिछले आठ सो साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोगत किया पाइब है ज़्या साल कि यहां जरा दो की शुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्तम इसारे वो गिनायदार कर बोला अमें कान बचते हैं क्या अठारा सो नब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्ब्बब आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ गाफर कराम पैदा हुए मगर ये उसके खिलाप खड़ा हो जाते है और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहम्मद खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा बच्चा देश्वर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपके लिए इसरा चहां बेटी है अब्ला हाराद का मारा है याकुमेले के जुडिशन किलिंग है आप जाकिर नायक चांद का मसीह है उसामा जी है हाफिस साहब है यह उसरा हमारी सोच बात का किसान दहने पर बैटा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना अमेस्पी गेरेंट की कब्द होगे वो बोल दो ना जवाब दू बताएँ जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुनिया में कहा है निश्रों ये बोलेगे नमबर दो पर आए अमेरिका के उससे पीछे है तो डॉलर की वेलू क्या है आपके डॉलर हमारों रुपए में सवार बैठा है राम लहर पर मोधी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोधी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को, उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है DMK ने, वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है, अब चीन से आपको, आप सवाल मोधी जी को पूछते हैं, लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं, आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं, जो नहीं है वो दिखता है, आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं, धर्म के पुजारी हैं, धर्म पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डिबेट है, या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है। फुल फोर्स में लड़ रहते हैं, 83% मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया, ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, बीजेपी जीच जाएगा, ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजी, हमको वोट दीजी, दिया इनको व गया है, महराश्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गया है, और ये बोल रहे है के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है, वहापर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या वमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है, नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है, कि एंटी मुसलिम है, मुसलिम विर लिए लिए सम्विधान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुजी राजय सबा के मैंबरे सम्विधान की सफद लेके बने, एक भी पूइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले हैं, दरम की राज़ दीतिया आपको करना है, सुदान चुजी दो आज रुबा उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहो कि पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीज से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने हो आले आप चेलिए बता है यह बोदी जी आपने बुरा लगता है है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुधानिशु जी आपसे में क्या हल्प संकों की की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है यह सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसल मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुधान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है पंद्रा मिनिट नहीं दस मिनिट नहीं हमको पांच मिट दो हम सबको खतम कर डालेंग आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शाधी है एक कॉंट्रेक है हमें होता है निका तो बच्चियों की शाधी करेंगे आठारा साल से कम अम्र की लग्यों की शाधी होनी चाहिए जंटा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया हैं 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगल थाई ये वह नहीं बोलता इलीगल लीगल की लड़ाई है ने बात क्या है अब आप आप मारा कैसा करेंगे अगर Special Marriage Act हटता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है आपको बता रहा हूँ आपने बता है तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ वारिस पठान जी आप दलाने का काम क्यों करते हैं सुदान चुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी सुदान सुजी की चिंता होती है हम लोग तो यह रहेंगे यह इतना पी पच्के कॉंग्रेसी दूसरे निता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखिलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते में हरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है इसके पहले हैं अब जवाद सुनिए अब जवाद सुनिए और यह जवाद सुनिए अब जवाद सुनिए औरे पहीं हमने जावेद जी को पहले भेजा है अच्छा रहे अच्छा पश्रन गोड़ चाहिए अपने बलबुते के उप जितते हैं इस जगड़े में एम फैक्टर है भई इसलिए जगड़ा हो रहा है पहला गैलिंट्री एवार्ब बिनर डिकेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हो बिकेडियर मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्त दो हजार उनीस सो सहतालीस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत नहीं मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल्कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इंवर्स्टी का नाम पता है अब बात औरी 2024 की बता हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजे अबुलकलाम को ने बनाया और हमने राष्टमदी बनाया और आपने उसका विरोध किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है अबे कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई और मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डॉक्र कराम पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए किसान तहने पैटा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आज़ार साल पीछे चले जा रहे हैं आप से पुछा किसान आपके धनी इंडिया लैंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अज़ार साल पहले से क्या सम्मंद है आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कह लगाएं दुनिया में कहा है कहा है कहा है यह बहुत पर आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देशां दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन एमके जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देखिए किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुन आया था नभी काजी हम लोग भी चुनाव यह पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने इनको भरबर के वोट दिया यह आके बोलते थे आप ने अगर एमायम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा यह बीटी म यह और हमारे महराष्टा में तो खेलाई हो गया है महराष्टा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गया और यह बोल रहे है कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वह पर तो अगर मुसलमान आ इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पेनने उड़ने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर है तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मजजितों पे इनकी नजर है यह त दर्म की राज दीतिया आपको करना है सुदा चीजी दो से लिए कि आप तक तो पहुझ गया अब इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूं सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी क्या करने हो ले आप चलिए बता ही है मोदी जी आपने नभीका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुदानिशु जी आपसे में क्या अलप संकों की की बात हुई माइनरिटी की बात हु राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराफ भगे जहर उगले उनके खिलाव F.I.R. हो मेकर आप उनको अरेस नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. करते थे उनको जेलो में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है B.J.P. का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता B.J.P. की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहे कर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़क लेकर आ गए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के अंदरे में 12 बज़े क्या लाने की ज़र होती है आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक है हमें होता है निकाह तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा वरत से कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए कि लग्यों की शादी होनी चाहिए एटी फॉर परसेंट जिन लोगों ने शादी किया है दस साल के नीचे वह हमारे हिंदू भाई बेनों का है वह सब्सक्राइब आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाइब बात क्या है अब आप कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक अवरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे मुसल्मान वोड़ते मेरी बहन है आप बहन का तो आप अधिका लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेज है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंता हो सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस है ना 30 साल से BJP के दर चपपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ना MNC बनाया ना MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भी पूरी अब कर दर चल रही है आपके तो 30 साल से जवाब भी जवाब भी जवाब भी तो सुदान सुजी की चिंता होती वह लोग तो यह रहेंगे यह इतना पी पच्छ के कोंगरेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते में हरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि इसके पहले हम नहीं मिला जिसको प्तरदेश में पेश से को ज्यादा क्यों नहीं वेज़े अपने जगड़े में एम फैक्टर है इसले जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर डिकेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिकेडर मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रियूरिस्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद नमिला अटर जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंड टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वर्स्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस टेम की उसके गज़े करता था भया हो गज़े करता है अब बात औरी 2024 की बात चलिए अब जबात सुन लिजए जबात के जबात के जब हमाने लगते हो ज़राथ आंकमबर्टेबल भात का पारवा है अब मैं बनाता हूँ इकको कुछ नहीं पता है पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जन्ता पाटिक साथ भाई आज में बताता हूं आज में बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अगर यह उसके ख़ड़ा हो जाते हैं और बताता हूं आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साइब है अच्छा देश्बख्ट मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपके लिए अपना आपका मारा है यह कुमेरे के जुडिशल किलिंग है आज जा दोनर्स इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप अजार साल पीछे चले जा रहे हैं आपसे पुच्छा किसान आपके तहले किखा है इंडिया लाइंस पर चार घुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साल पहले से क्या समबंद है नहीं आपी गाहिए आपके सवाल कब जवाब दू? बताएं जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में? कहा है? कहा है? शुरिए ये बोलेगे नमबर दो पर है अमेरिका के उसे पीछे हैं तो डॉलर की वेलू क्या है आशे डेट में? डॉलर हमारों रुपए में सवार बैठा पर आए? फोज ले जाओ? नेपाल कहरा है किया में? बरबाद हो गई? नेपाल की लगाई लगाई लक्षटी इस पर मोदी जीने और कहा है अनमाल दिया आपने? बरबाद के क्या देश को जाए? राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपो भी है DMK ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ र कहते हैं कि सनातन डेंगु है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देगे किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वाद लड़ रहे ते हैं 83% मुसलमानों ने ये इनको भर-भर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर MAM को वोट दे दिया तो मोधी जीज जाएगा बी जीज जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजी हमको वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हूँआ सारे वो कॉंगरेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहाँ पर तो अकर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से आए नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि एंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजे बी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पिने से नफरत है पहनने उड़ने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नज़र है तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों पे इनकी नज़र है ये तो खुला द आगे आप क्या करने होले मैं आपको बताता हूं सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने होले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई बंदर लागाना था नहीं आया थो कडूर यूवा को रुजगार मिलना था उसके पतली में तो हजारो यूवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुजगार इतर गया रहे है roz가र मंग रहा है यसा एकज़ालों कर रहे है तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से भ बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, प्रह सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, आप अधनिर्मान दिखा के हमारी मस्जीद कोट तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाई के नाम पे मार दो, आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मानों के खिलाब अनाब शराब बखे, जहर उगले, उनके खिलाब एफाय को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ एफायर करते थे, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता, और वो ये बोलता है, कि चुन चुन के मारेंगे, कुछ नहीं होता, बीजेपी की सिटिंग है मे तो स्पेशल मेरे जेक लेके आगए, 90 साल से कानून चर रहा है, रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी, आपको स्पेशल मेरे जेक, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक है, हमें होता है, निकाह, तो बच्चियों की शादी करेंगे, अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया है, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल था, इन लीगल की लड़ाइए, ने, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरेज मेरेज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर, एक औरत का अधिकार है, जो शादी करती है, स्पेशल मेरेज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे, मुसल्मान वोड़ते मेरी बहन है, आप उन बहन का तो आप अधिकार चिन लो, बहन की प्रोपटी के अंदर अधिकार चिन लो, वो अगर इज़ाब पेन के जाना पूजाती है पड़ना तो मोदी जी नहीं जाने देते हैं, वो पहिन पिलकीस बाओ, उसका बात्यारी को आप ठोड देते हैं, और अगर अगर स्पेशल मेरेज अगर स्पेशल मेरेज अट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिंस मिलते हैं आप क्यों बहकारे तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉज़े वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजे पी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते हैं सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला हो वे हो सकते हैं आपका भी पूरी माराक्स्टरे के दर बाद चल रही है आपने तो 30 साल से बाल चाहिए जवाब ही सुनुलीजे आपकी पार्टी संवाल करें जवाब ही जवाब ही जवाब जवाल अगलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एक डी बार कर दें MLC दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लक्सा नहीं मिला अच्छा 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 आप जवाब जावची को पहले भेजा है अच्छा अच्छा, अच्छा अच्छा, पीडिया में जग्ड़ा हो गया इस जगड़े में M Factor है भाई इसल вызट ने जगड़ा हो रहा है जिसका आप मडर कर रहे हो रोज कर लियाम हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है उसे उत्तर कोई इन में से कभी गया हूँ ब्रिगडर मुम्मद इसमान के घर पर दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद नमिला अटली की सरकार में 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता ह आपको इस उनिवस्ट्री का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस ठाइम की चलो इनोंने माल लिये जब दादा देरी बादा लेन अ कर दो एकिन दादा के समय को दोर पिर लॉट है यह उनिवायर्स नहीं चाहिए ना। पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीडिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोग किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आपको इवरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ होगा यह आज मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए किसान दहने पैटा है उसका बोल दो ना हमें इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जार रहा है आपके सवाल कब जवाब दो बताइए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है यह बोलेगे नंबर दो पर आ है अमेरिका के बाद पर आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश शरंग दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकि एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डियम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई अभी देखिए किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धरम की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ला पिछली मरता बाद जो उत्तरप्रदेश का च मोदी जीजाएगा बीजेपी जीजाएगा ये बीटीम है आप इनको वोट मत दीजीं दिया है इनको वोट क्या हूआ सारे वोट जबा करके चले रहे constitu गए हमको बीटीम बोलने हो ओले आज पूरे देश के शामने आप Doy, किस तरह की टीम कौन है। प्रोओ और हमारे महराbor महाराष्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महाराष्ट्रा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अकर मुसल्मान आद से नफरत है पहनने आदे से नफरत है हिजाब से नफरत है मसजिट से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मसजि तो हमारी चीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर R National Space ने तो घुक्त साथने को करने वाले है ये दर्म कि राटिती हूब को करना है सुदाशी दो से लिए कि आप तक तो पहुच गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूं सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई 15 लागाना तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बताई हैं मोदी जी आपने नविकाजी बात करी कि मोदी जी ये करतें आपको बुरा लगता है हम तो बोलतें क्या करतें बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशू जी आपसे में क्योंकि हाल्पसंगों की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिटी लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचीन कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्जे के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाब शराब भके जहर उगले उनके खिलाब एफायर होरों कर आप उनको अरेस नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं के देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हमाँ ख़ड रेकर बोलती है पंदरा मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं हमको पंच मिटे तो हम सबको ख़ड़ डालेंगे, तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेलेजेक लेकर आगए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंधरे में 12 बचै क्या लाने की सबरूत तकी आपको पता है ना के मुसलिम के अंधर शादी एक कॉंट्रेट हम में होता है निकाए तो बच् İşादी करेंगे आठारा वरë से 18 वरे से कम लड़कों की शादी होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए शादी किया है दस साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेहनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगल था इंडीकल की लड़ाइए बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करत है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है अपने पता है चाइड मेरिज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉज़े वारिस पठान जी वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करत सुदान शुद्रमेदी जी सुदान शुद्रमेदी जी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ना MNC बनाया ना MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे है अब है खेला हो भी हो सकते हैं आप अभी पूरी माराक्स ट्रेके दरबाद चल रही है आपने तो 30 साल से बाल जासे ही जावाब के इतना सवाल है मुझे तो सुदान सुदान सुद्री की चिंता होती है दो हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना पी पच्छ के कांग्रिसी निता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबसे अधा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लग्सा है आपकी वाण इस चुड़िये अरे अज़के अप्तरदेश ने ज्यादा आप गड़ गया ज्यादा ज्यादा अपने इस जगड़े में M Factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाद बिनर बिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं, ब्रिकटर मुहमद इसमान के घर पे तो बताईए, हम गये थे 1965 की लड़ाई में, वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो, इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा, अब बताता हूं, 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया, उनकी पत्वी को बुलाया, संबान किया ये बताईए, 15 अगस्ट, 1947 को, पहली शैनाई जिसने बजाई थी, लाल किले पे, उस्ताद बिस्मिल्ला खान, उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला, अटर्जी की सरकार में, 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला, और मैं बताना चाहता हूं, इसके आगे की बात सुनिये डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंसदा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ, ये बताईए, मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी, आपको इस इंवरस्टी का नाम पता है, अले आप बात करेंगे, जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस टेम की. चाहिए आप सुन लीजे, जब आप सुन लीजे, जब आप सुन लीजे, जब आप सुने लगते हैं। जब आप सुने, जब आप सुन लीजे, जब आप सुने लीजे, जब आप सुनाओय को, 2पन 12cemos लिजे, जब आप सुने, जब आपिन 12 morons, में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साथ है बच्चा देश बर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपराद का मारा है याकुमेरे के जुडिशन किलिंग है आज जाकिर नायक चांद का मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह कुछ रही है पूस अबहरा यह किसान धहने पे पैटा उसकी मौत हुए है आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगे नमबर दो पर है अमेरिका के अमेरिका के अमसे पीछे तो डॉलर की वेलू क्या है आपके डेट में डॉलर हमारा रुपए में सवार बढ़ा दिया है कि माल दीर जैसा चोटा सा देश रखा रहा है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इ आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारेता है या भी देगे किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरत अब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नवीकाजी हम लोग भी चुनाओ या पर लड़ रहे थे हैं फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसलमानों ने इनको भरबर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अग किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महाराष्टरा में तो खेलाई हो गया है महाराष्टरा में तो जो 48-47 साल से कॉंगरेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुसलि मैं मुस्ने विरोधी है बीजे भी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करते हैं तो कि डेमोकरसी खत्रे में यह समुधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुजी राज्यस सवा के मैंबरे समुधान की शपत लेकर बने एक भी पूइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगो के पूरी फेल हो गई, पदला लगाना था नहीं आया, दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारो युवा बेरुजगार हो के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, पिरा सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को त आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाए के नाम पे मार दो, आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मानों के खिलाव अनाब शराब बगे, जहर उगले, उनके खिलाव एफाय हो, मेंकर आप उन करा दिये, उनके खिलाव एफायर कर देते हैं, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अगर कोई भार से आता है, बीजेपी का नेता, और वो ये बोलता है, कि चुन-चुन के मारेंगे, कुछ नहीं होता, बीजेपी की सिटिंग है मेले, हुआ खड़ रेकर बोल जो प्याव थी आपको special marriage है, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक contract है, हम्में होता है निकाह, तो बच्चियों की शादी करेंगे, अतारा बरसे कम लढुचों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, अथारा साल से, अठारा साल से कम उम्र की लढु क्योंकि शादी होनी चाहिए जंका क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल थाई लीगल की लड़ाई है बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मैरेज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मैरेज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बहन है अब बहन का तो अब अधिकार चीन लेओ वहाँ अगर इजाब पेन के जाना पूजाती है पढ़ना तो मोदी जी नहीं जा रहे देते रहे हैं और आप यहाँ पार तो अगर स्पेशल मैरेज अगर स्पेशल मैरेज आट हटता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन मि क्यों बहकार है तो मैं आपको आखड़े के साथ बचा रहा हूँ डाइवोट्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेज है वारिस पठान जी वारिस पठान जी आप दलाने का काम क्यों करते हैं जंताओ सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान शुजी मेरे दोस हैं ना 30 साल से पूरी महारक स्रेके दरफाद चल रही है आपके तो 30 साल से जवाब भी सुननीजे जवाब भी सुननीजे जवाब भी सुननीजे कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादाओं के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है नहीं मिला इसके पहले नहीं मिला जिसको प्तरदेश में बेच से को ज्यादा क्यों नहीं वेज़े आपने आप जवाब सुन लीजिए जवाब सुन लीजिए अरे पहीं हमने जावेज जी को पहले भेजा है अरे अभी आप जानित को भेजा है उसको पहले पोलिटिकली अपने बलबुते के उपरोड़ जिते चुराओ इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है समीधान को बचाना है डेमोकरशी को बचाना है जिसका मडर कर रहे हो रोज कल्याम हो रहा है देखे देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलेंटरी एवाड बिनर दिकेडियर मुहिंअ उस्मां इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं, ब्रिकटर मुहम्द रूस्मान के घर पे तो बताईए, हम गये थे 1965 की लड़ाई में, वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो, इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा, अब बताता हूं, 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया, उनकी पत्नी को बुलाया, संबान किया ये बताईए, 15 अगस्ट, 1947 को, पहली शैनाई जिसने बजाई थी, लाल किले पे, उस्ताद बिस्मिल्ला खान, उसको 2001 में भारत नद न मिला, अटर्जी की सरकार में, पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला, और मैं बताना चाहता हूं, इसके आगे की बास सुनि अले आप बात करेंगे, जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस ताइम की, अज़ा चलो इन्होंने माल लिये, जब दादा भी पैदा नहीं हो, अभी साल पुराना, मैरे जाय की चाहिए, लेकिन दादा के समय का की बाद याद नहीं, नपे साल पुराना फिर लौ क्यो चाहिए, नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना, युनिवरसिती तो याद नहीं है, उसके घजे करना क्या था, उसके घज़ा गोड़े करना क्या था, भाई हो तो नहीं हो, अब बात हो रही दोजार चौबिस की, चलिए अब जबात सुन लिजे, जबात को आरा हो, पिछले आठ सो साल में कोई इतना बड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ, जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाया, और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोट किया, यह अच्छा विरोट किया, आप जो प्रादी और आतन को बात ही अच्छा लगत पढ़ता, मैंने अपने पहले वक्तम में सारे वो गिनाय था, 1890 मैंने कब बोला, अबे कान बचते हैं क्या, 1890 कब बोला भाई, और मैं बताता हूँ, 1890 नहीं, आज मैं बताता हूँ, 1000 साल पहले बैतुल हिकमत था, उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटि किसान साइब से बड़ा, कोई आलिम, फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए, वो हमारे साथ है, अच्छा, देश्वर्ट मुसल्मान है, आपके लिए अपना दियो, आपके लिए, इस बात से क्या मतलब है, इस जाकिर नायक, चान्द का मसीह है, ओसामा जी है, हाफिस साहब है किसान धहने पर बैटा है, उसकी मौत हुए है, उसका बोल दो ना, मैसपी के इरेंट की किकल्द होगे, वो बोल दो ना, जिसके लिए किसान इntजार कर रहा है, आप हजार साल पीछे चले चारहे है, आप से पुछ रहा है, इंडिया लैंस, इस बात का हजार साल पहले से क् संबंद है नहीं आपके सवाल कब जवाब दू बताइए डेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है तो डॉलर की वैलू क्या है आपके बढ़ियेगा देश को इतना आगे सांग दिखा रहा है फोज ले जाओ ने बरबाद हो गई जुकी लगाई लक्षती पर मोदी जी ने और कहा दिया आपने बरबाद कर किया देश को दो राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया म इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बाज़े उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी का जी हम लोग भी चुनाओ या पर लड़ रहे थे हैं फुल फोर्स में लड़ रहे थे हैं 83% मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच ज गया है महराश्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहाँ पर तो अकर मुसलमान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि एंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजे औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नज़र है तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों पे इनकी नज़र है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करें तो कि डेमोक्राशी खत्रे में यह समविधान खत्रे में नहीं है और सुदान चुजी राज़े सभा के में बने समविधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुदान चुजी ने यह कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है यह दर्म की राज़ दीतिया आप तो यहां तक तो पहुझ गए आप इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूं सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पदलाला गाना था नहीं आया दो क पी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बताया मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुदानिशु जी आप से ले क्या आलप सं मौब लिंचिंग कर दो, आप गाय के नाम पे मार दो, आप बहार से महराश्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बगे, जहर उगले, उनके खिलाव एफायर हो मेंगर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान्शूत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं के देखो, इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिला मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं, हमको पांच मिनिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे, तब सुदान्शूत ये एक भी ट्रीट कुनी करते हैं, आसाम के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने लो स्पेशल मैरे जैक लेके आ आगए, 90 साल से कानून चर रहा ह रात के अंदरे में 12 बजे क्या लाने की ज़रूत थी, आपको स्पेशल मैरे जैक, आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है, हम में होता है निकाह, बच्चियों की शादी करेंगे, आठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं हो 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बहनों का है, वो सब लिगल है, आपका लिगल था, इन लिगल की लड़ाइए, बात क्या है, अब आप मारा मैरे कैसा करेंगे, स्पेशल मैरेज में निकाह कैसा पढ़ेंगे है, हम आपर, एक और जी तो ट्रिपल तलएक के टाइम बोलते थे, मुसलमान, बहुरते मेरी बहन है, अब बहन का तो अब अधिकार चिन लेहो, बहन की प्रोपर्टी के अंतर बदिकार चिन लेहो, वो बहन, अगर हिजाब पहन के जाना पढ़ना तो आप मोधी जी नहीं जा रहे देते, वो ब तो मैं आपको आखड़े के साथ बचा रहा हूं डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेज ए वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंतागो सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला हो वे पता है आतना सवाल है मुझे तो सुदान सुजी की चिंता होती है देगो हम लोग तो यह रहेंगे यह इतना पी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएगे इसलिए चिंता में इनकी होती है है मुझे तो यह उमीद है कि अखिलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मौका दें अच्छा आपने अच्छा अच्छा आप जवाई कर रहा हूं कि दोनों से सवाल ने इसके पहले हम जावेद जी को पहले भेजा है अच्छा आप जगरा हो गया पीडिया में जगरा हो गया कोई जगरा ने आप तो इनका इससा ने इनका इससा इनके लिगो मन टचेवाले पोलिटीकली इस जगडे में M Factor है बाई इसलिए जगडा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार विनर डिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं बिकेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटल जी की सरकार में 50 साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूं इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे है जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस ठ botti पूरा नप शाल पुरणा मेरे जहें की चाहिए लेकिन दादा के समें का फुब की पार याद नहीं नप साल पुराना फिर लोड कियो चाहिए नप साल पूराना लोड नहीं चाहिए तो याद नहीं है उसके घड़े गड़ाम क्या था है उसके घड़े घड़े अब क्या होते हैं हमारे नहीं है भाई अब बात और यह 24 की बात सुन लीजे जराज उनकमवर्टेबल बात का था है उसके घड़े लिए पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आप ने उसका विरोग किया हमें अच्छा उन सच्चा विसल्मान अच्छा लगता है और आतन को अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ है आज मैं बताता हूं आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अगर यह उसके ख़ड़ा हो जाते हैं और बताता हूं आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मानों तो बताइए वो हमारे साइब है अच्छा देश्बर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपका मारा है यह कुमेरें की जुडिशल किलिंग है आज जाकिर नायक चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बात का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना अमेस्पी के अरेंट की कब्द होगे वो बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप अजार साल पीछे चले जा रहे है आप से बुच तू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुनिया में कहा है कहा है कहा है यह बोलेगे नमबर दो पर आए अमेरिका के अमेरिका की पीछे है तो डॉलर की वेलू क्या है आप सबार बैठा है यह बहुत है नविका बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश क इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ नेपाल कहना कि अगनामी बरबाद हो गई नेपाल दूकी लगाई लक्ष दीव पर मोदी ने ओक गवाल दिया आपने बरबाद किया देश को दूद राम लहर पर मोदी सर राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ क कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बाज़े उत्तर प्रदेश का ये बी टी में आप इनको वोट मत दीजी हमको वोट दीजी दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैठ गया हमको बी टीम बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वो जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नवीका जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि एंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने वड़ने से नफरत है हिजाब से नफरत है मस्जिद से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्राशी के खत्रे में नहीं है समवीधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुरी राज़े सभा के रोजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारों युवा बेर रोजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुआ उतर गया है, रोजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है, हर रीच से अगर देखा जाए तो ब की बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, यह रहा सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंच कर दो, आप गाई के नाम पे मार दो, आप बाहर से महराष्टार राज्य के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब भगे, जहर उगले, उनके खिलाव F.I.R. मेंकर आप उनको अरेस नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाव F.I.R. कर देते हैं, उ उनको पांच मिड़े तो हम सबको खतम कर डालेंगे, तब सुदान शुत ये एक भी ट्रीट कुनी करते हैं, आसाम के उपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मैरेज एक लेके आ गए, नब्बे साल से कानुन चर रहा है, रात के अंदेरे में 12 म मुझे क्या लाने की जरूत थी, आपको स्पेशल मैरेज एक, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है, हमें होता है, निकाह, हमें होता है, तो बच्चियों की शादी करेंगे, आठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी के नीचे है, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपको लीगल था, इल्लीगल की लड़ाई है, ने, बात क्या है, अब आप मारा मैरेज कैसा करेंगे, स्पेशल मैरेज में निकाह, कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर, एक अवरत का अधिकार है, जो शाद अगर वो स्पेशल मैरेज, अगर स्पेशल मैरेज अक्ट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं, आप क्यों बहकारे, क्यों गलत पाक है, आपने बता है, चाहे बरीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट अगर करते करते, उनको ने MNC बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवन आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे है, अभी खेला होबे हो सकते हैं, आपका भी, पुरी महाराश ट्रेक अदर बात चल रही है, आपके तो तिस्ती साल इस्ते सवाल है, मुझे तो सुदान सुजी की चिंता होती है, देखो हम लोग तो यहां रहेंगे, यह इतना भी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं, यह रिप्लेस हो जाएंगे, इसलिए चिंता में इनकी होती है, हम तो अपके तो यह उमीद है, कि अखलेश याद एक मुसलमान नहीं मिला, जिसको अपतर匠 को क्योझ never है, इसके पहले होती है, पहले हम जुद है, वह ने उसके पहले भी देखा हैं इस जगड़े में M Factor है इस जगड़ा हो रहा है Constitution C Factor है इस जगड़े में समीधान को बचाना है देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ड बिनर डिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हो बिकेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुलहमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटल्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस ठाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा नहीं हुआ नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का पूरे की पांग याद नहीं नपे साल पुराना फिर लॉट क्यों चाहिए नपे साल पुराना लॉट नहीं चाहिए ना उनिवर्सेटी तो याद नहीं है उसके गज़े कर दादा भयाओ गज़े कर दादा अब क्या होते हैं हमारे ने शुटे अब बात ओरे दोजार चौविस की चलिए जबाद सुन लीजे जब आप क्यों पुछो ने रखते हैं हमारे वाई जरास अनकमपटेबल भाट काता है अब मैं बताता हूँ इक कमाने में मैं बताने चाहता हूँ पिछले आठ सो साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जरो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया किसने अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनाईद 1890 मैंने कब बोला अबे कान बचते हैं क्या 1890 कपोला भाई और मैं बताता हूँ 1890 नहीं आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए किसान तहने पैटा है उसका बोल दोना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जार रहा है आपके सवाल कब जवाब दो बताईए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है कहा है यह बोलेगे नंबर दो पर है अमेरिका के अमेरिका के अंगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देशांग दिखा रहा है परबाद के रहा है और शवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग बाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने केह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बाद जो उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी का जी हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जीच जाएगा ब प्रस्वोटिंग ये और हमारे महराश्च्रा में तो खेलाई हो गया है महराश्च्रा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहा पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों पे इनकी नज़र है ये तो खुला वाले ये धर्म की राज़ दीतिया आपको करना है सुदाशी दो से लिए कि आप यहां तक तो पहुंच गया अब इसके आगे आप क्या करने होले मैं आपको बताता हूं सिर्फ बंदिर बंदिर आप करने होले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी से बदले जारा है हर रीट से अगर देखा जाए तो बिजे पी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बता ही आ बोधी जी आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या क्या बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशू जी आपसे में क्योंकि हाल्पसंगों की बात हुई माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरह सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिटी लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचीन कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बाहर से महराष्टार राज्जे के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब भके जहर उगले उनके खिलाव एफायर होरों कर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफ़ायर करते थे उनको जेलो में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हमाँ खड़ रेकर बोलती है पंदरा मिनिट नहीं दस मिनिट नहीं हमको पांच मिन दे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते है आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरे जग लेके आ आगए नबे साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में बारा मजे क्या लाने की ज़रूत थी आपको स्पेशल मेरे जग आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हम में होता है निकाह तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा बरसे अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए अठारा साल से अठारा साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए चंदा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदु भाइबेनों का है वो सब लीगल और आपका लीगल था इंडीगल की लडाई है बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक और अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पे तो है नही अगर तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है अपने पता है चाहिज मेरिज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं टाइवोर्ज में सेट्लमेंट के क्लॉजेट है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंताओं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस है ना 30 साल से बीजेपी के दर चपपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घुम रहे हैं अभी खेला हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराख ट्रेकर दर बात चल रही है आपके तो 30 साल से बाल जाए इस वाप सवाल है मुझे तो सुदान सुजी की चिंता होती देगको हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना फीपचके कौंगरेशी दूसरे नेता ला रहे हैं ये रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है एक उसल्मान नहीं मिला जिसको अप्तर देश्म पेस्ते को ज्यादा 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 नहीं बेज़े अपने अच्छा 83% जावेद भाई जावेद जावेद जी को पहले भेजा है इसके पहले हमने बैकवर्ड भेजा था नमाल की बात कर रहे हैं आच्छा अच्छा आपको सिर्फ वोट चाहिए आपको सिर्फ वोट चाहिए जगरा हो गया पीडिया में जगरा हो गया अब तो इनका नहीं इससा नहीं इनका इससा इनके लिगो मन टचे भाले पोलिटिकली सुदान शो जी इस जगडे में M फैक्टर है भाई इसलिए जगरा हो रहा है Constitution C फैक्टर है इस जगडे में इस जगरा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादूल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तरपरदेश में बाइचे है इस देश के लिए शहीद होने वारे पहला गैलेंट्री अवार्ट बिनर इगेडियर मुहंद उस्मान इसी उत्तरपरदेश का था कोई में से कभी गया है निए सौ पैसट की लडाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्टरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताई ये 15 अगस्ट 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद न मिला अटर्जी की सरकार में 50 साल तक सेक्टर्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंसदा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इंवरस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस टाम की अलवाह लिए जब दादा भी पैदा नहीं हो नबबबबब सब्सक्राइब पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल्कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा विरोध का लगता है आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह बारती जनता पाटिक साथ वह इस आदमी को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनाई था 1890 मैंने कब बूला अब कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई आपाईए ना और मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ 1000 साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डाटर कराम पैदा हुए अज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहम्मत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा देश्बर्ट मुसल्मान है किसान देश्बर्ट मुसल्मान के वर्ड़ा के वर्ड़ा करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मन्द है आपके सवाल कब जवाब दूँ बताईए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है बताईए बस एक बात कहे दूँ फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हम धर् पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है A-T में, B-T में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बात जब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी, हम लोग भी चुनाओ में आपे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने ये इनको भर-भर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.A.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा, B.J.P. जीच जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे, दिया है इनको वोट क्या हुआ? सारे वोट जमा करके चले गए, B.J.P. की गोद में डलके बेड़ गए हमको भी टीम बोलने हो ले, आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए, किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये, और हमारे महाराष्टरा में तो खेलाई हो गया है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है के अंटी मुस्लिम है, मुस्लिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है, एक मजजित तो हमारी चेन लिया अब दुसरी के तरफ भी तरफ भी नजर है तीस हजार मजजितों पे इनकी नजर है यह तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करे तो किरो कि जितनी guarantee थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीच से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बता है पर अगर कोई एक मुसलमान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली है कि रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान चुत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार साता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हमको पांच मिटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते है आसाम के उपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने लो स्पेशल मेरेज एक लेके आ गए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के अंदरे में 12 बज़े क्या लाने की ज़रू थी आपको स्पेशल मेरेज है आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है तो बच्चियों की शादी करेंगे अथारा बरसे 18 बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदु भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल थाई लीगल की लड़ाई ये बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक अवरत का अधिकार है जो शादी करती है अगर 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 तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजन्स मिलते हैं आप क्यों बेहकार है अब आपको बता रहा हूँ आपने पता है चाहिज परिज का तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ आप दराने का काम क्यों करते हैं जंताओ सुधान शुधे जी मेरे दोस है ना तिस्ति साल से बीजे पी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको नह एम एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सिधा MP, मिलन देवर आतें, सिधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे हैं, अभी खेला होबे हो सकते हैं आपका भी, पुरी महाराश्ट्रेक अदर बाद चल रही है, आपने तो 30 साल शेमल जाद, जवाब ही सुननीजे, जवाब ही सुननीजे, आप जवाब ही सुननीजे, आप कि अख्लेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरी अगर यह एक डी बार कर दें अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है नहीं इसके पहले हम पहले हैं अब जबाद से पहले हैं पहले हैं अच्छा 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 पर खुड लड़ते अपने बलबुते के इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है ने Constitution C Factor है इस जगड़े में समीदान को बचाना है डेमोकरशी को बचाना है जिसका आप मडर कर रहे हो रोज रोज को लिहाम हो रहा है देखे देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ड बिनर डिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हो बिकेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुलहमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रियर्जम का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तक नहीं मिला अटल्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैंदा नहीं हूँ तो उस ताइम कि अजा चलो इनोंने माल लिये जब दादा नहीं हो नफे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का आचकी बाद यात नहीं नफे साल पुराना पिर law क्यो चाहिए это पुराना लॉड नहीं चाहिए ना उनिवर्सिती तो याद नहीं है उसके घजे का नाम क्या था उसके घजे का नाम क्या था नहीं है अब बात और दोजार चौवीज की चलिए जबाद सुन लीजे जबात पूछ ने लगते हैं जराज सांकंवर्टेबल भात का था है अब बाता हूँ इक को कुछ नहीं पता है एक कमाने में बता रहे हैं नहीं को बोल रहा हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाया और हमने राश्प को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्तम में सारे वो गिनायद 1890 मैंने कब बोला अब कान बचते हैं क्या 1890 कब बोला भाई आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था लो उस जमाने के बास से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं प मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मानों तो बताईए वो हमारे साथ हैं अच्छा देश्बक्त मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपके लिए अपना आपका मारा है याकुमेरे के जुडिशल किलिंग है आज जाकिर नायक चाल्ड का मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बात का किसान तहने पर बैटा है उसकी मौत भी है उसका बोल दो ना आपके सवाल कब जवाद दू बताईए जेट टू जीडिपी रेशियो में भारत कहा है दुडिया में कहा है कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगे नंबर दो पर आ है अमेरिका के पार अमेरिका के उससे पीछे है तो डॉलर की वेलू क्या है अशिटेट में डॉलर हमारों रुपए पे सवार बैठा है यह तहली कहां से फोच के लाते हैं बस एक बात कहतू फिर आप आगे कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ नेपाल कहरा है कि अच्छी लगाई लक्ष दीव पर मोदी जीन ने और कहा है अच्छा दिया आपने बरबाद किया देश को तो राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और पस्वीर छापी है DMK ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है जारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ला पिछली मरता बाज़े उत्तर प्रदेश का आया था नभी का जी हम लोग भी चुनाओ में पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी मे और हमारे महराष्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महराष्ट्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़ के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहाँ पर तो अकर मुसलमा आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजे बी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नजर है तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विदान खत्रे में नहीं है और सुदान चुदी राज़े सभा के मैंबर ने सम्विदान की शपद लेके बने एक भी पॉइंट सुदान चुदी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये दर्म की राज दीति आपको करना है सुदाची दो से लिए कि आप तक तो पहुच गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने हो ले क्योंकि development के नाम पर मोदी जी की जितनी guarantee थी पूरी के पूरी फेल हो गई 15 लगाना था नहीं आया दो कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारों युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीट से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बताई है मोदी जी आपने नविका जी बात करी क्या करता है पर्चे क्या करता है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशु जी आपसे क्या आलप संको की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की तफ़रत क्यो है परसमाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिटी लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अब ऐत निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचींग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाब शराब बखे जहर उगले उनके खिलाब एफायर हमकर आप उनको अरेस नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं के देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता BJP की सिटिंग है मेले हमाँ खड़ लेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिनिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते है आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने लो स्पेशल मेरे जैक लेकर आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 मुझे क्या लाने की ज़रूत थी आपको स्पेशल मेरे जैक आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे इंदु भाई बेनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाई है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हुआ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है सुदान सुजी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजे पी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घुम रहे है अभी खेला होबे हो सकते हैं आपका भी पुरी माराश्ट्रेक दर बाद चल रही है आपने तो तिस्ती साल सतवाल चलिया जवाब इस सुदान सुजी की चिंता होती है देखो हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना भी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में ही होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुछे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लग साएंगे मिला सब्सक्राइब टॉडिये अच्छा एटी तरी परसें परसें डिका दिखादिया औरे अभी हमने जावेड जी को पहले भेजा है जगड़े में M Factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है Constitution C Factor है जगड़े में समीधान को पचाना है देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर डिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगड़र मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रियूरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट दो हजार 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद नहीं मिला अटल जी की सरकार में 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इनवर्स्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुआ तो उस टाइम की उसके घजे का नाम क्या था नहीं हुआ है अब बात औरी 2024 की बात चलिए जबात सुन लीजे जबात के जबात के जबात करने लगते हैं जराज अंकमपर्टेबल भात काता है अब मैं बताता हूँ इक कुछ नहीं पता है 2024 की जबाता हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंसदा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजी अबुलकलाम को उने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोगत किया किसे ने अच्छा विरोगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगे यह भारती जंता पाटिक साथ होगे आप इस आजमी को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्तम में सारे वो गिनाएद 1890 मैंने कब बोला अब कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई पताईए ना और मैं बताता हूँ 1890 नहीं आज मैं बताता हूँ 1000 साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ बापकर कलाम पैदा हुए मगर यह उसके खिड़ा खड़े हो जाते हैं और जाकिर नायक चांद का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है इस मुझराने पैठा है उसका बोल दोना इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप 1000 साल पीछे चले जा रहा है आप से बुच रहा है किसान आपके नहीं पैठा है इंडिया लाइंस पर चार गुना करजा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या संबंद है आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडी पी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगे नमर दो पर आए अमेरिका के पाइब आखे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंग दिखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने बबाद हो गई धुक्की लगाई लक्ष दीव पर मोदी ने गवाद कर दिया आपने बबाद किया देश को दो राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं, धर्म पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डि पर भी किस तरह से बात चल रही है, एटी में, बीटी में, चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपने धरम की बात की, और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ना, पिछली मरता माज़ उत्तर प्रदेश का च बीजेपी जीच जाएगा, ये बीटी में, आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे, दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, बीजेपी की गोद में डलके बैठ गया, हमको बीटी म बोलने हो, आज पूरे देश के सामने, आप एक्सपोस हो पार्टी है, वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या उमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है, नभीका जी हमारे लिए एक तरफ त तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है, समीदान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुजी राज्य सभा के मेंबरे समीदान की शपत लेके बने, एक भी पॉइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये, धरम की राज दीती है, आपको करना है, सुधान चुजी दो से लिके आप तक तो पहुच गए आप, इसके आगे आप क्या करने वाले है, मैं आपको बताता हूँ, सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले है, क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई, पद्राला काना था नहीं आया, दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारो युवा बेरुजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा ए पूरी को की बात हुई, माइनृरिटी की बात हुई, आप लोगों को मुसलमानों से की तफ़रत क्यु है? एरा सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिये लिती लड़ जगड के, क्या आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो, अब निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसलमानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्ट्रा राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसलमानों के खिलाव अनाम शराब बखे जहर उगले उनके खिलाव एफायर हो मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसलमान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार साता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिन दे तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मैरेजेक लेकर आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदेरे में 12 मजे क्या लाने की ज़रूरती है आपको स्पेशल मैरेजेक आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हमें होता है निकाह तो बच्चियों की शादी करेंगे आठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए आठारा साल से अथारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए ने चंदा क्या सोचती है 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है अब आपका लीगल की लड़ाई ने बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बेहन है आप उन बेहन का तो अब अधिकार चिन लेओ बेहन की प्रपरटी के अदर अधिकार चिन लेओ वो बेहन अगर हिजाब पेन के अगर पुझा अगर अगर तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजन्स मिलते हैं आप क्यों बेहकार है आपने पता है चाहे परीज का तो आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं डाइवर्स में सेट्लमेंट के वारिस पठान जी वारिस पठान जी आप दलाने का काम क्यों कर सुदान सुजी मेरे दो सेना तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने में पी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला हो सकते हैं आपका भी पुरी महा मेरा सवाल है मुझे तो सुदान सुजी की चिंता होती है को हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना भी पचके कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है मुझे तो यह उमीद है कि अखलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्टे महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगसा है इसके पहले हम जावेद जी को पहले भेजा है जगड़ा हो गया पीड़ी में जगड़ा हो गया कोई जगड़ा ने आप तो इनका इससा ने इनका इससा इनके लिको मन टचे भाले पोलिटिकली इस जगड़े में M फैक्टर है बाई इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत की हो दो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश बैठे इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलेंट्री एवाड विनर टिकेडियर मुहम्द उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं, ब्रिकेडर मुम्मद इसमान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं, मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया, उनकी पत्नी को बुलाया, संबान किया ये बताईए, 15 अगस्त, 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी, लाल किले पे, उस्ताद बिस्मिल्ला खाँ, उसको 2001 में भारत नद मिला, अटर्जी की सरकार में, 50 साल तक सेक्रिवर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ, इसके आगे की बात सुनिए, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा, आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ, ये बताईए, मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी, आपको इस इंवर्स्टी इस पराना फिर लॉप्यों चाहिए, नपे साल पुराना लॉप नहीं चाहिए, ना उनिवसेंटी तो याद नहीं है, उसके घजे गरम क्या था, भीया वो चजे गरम क्या होते हैं, अब बात और ये 24 की, चाहिए, जबात पुछुन लीजे, जबात करने लगते, जबात कर पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पजी बनाया और आपने उसका विरोध किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पार्टिक साथ भाई आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बनाता हूं आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए वो हमारे साथ है अच्छा देश्वर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपके लिए इसरा चाहा बेटी है अब्बल हारा है याकुमेरे के जुडिशल किलिंग है आप जाकिर नायक चांद का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बाद का किसान तहने पर बैटा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दोना अमेंस पी के अरेंटी कम दोगे वो बोल दोना जिसके लिए किस आइए आपके सवाल कब जवाब दो बताएए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुनिया में कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगी नबर दो पर आए अमेरिका के बाद पर आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ नेपाल कह रहा है कि माल देश को राम लहर पर मोधी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोधी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो र भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डियेम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिए किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरताबा जब उत्तरप्रदेश का चुनाओ आया था नभीकाजी हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा B.J.P. जीच जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दिजी हमको वोट दिजी दिया है इनको वोट क्या हुआ? सारे वोट जमा करके चले गए B.J.P. की गोद में डलके बेट गए हमको B.T. बोलने हो लाज पूरे देश के सामने अब एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटिंग ये और हमारे महराष्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महराष्ट्रा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्याए नवी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजे बी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है बने एक भी पॉइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले ये धर्म की राज़ितिया आपको करना है सुधान चीजी दो से लिए कि आप यह तक तो पहुच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूं सिर्फ मंदिर मंदिर करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला खाना था नहीं आया दो करोड़ युवाओं को रोजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुआ उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे त अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बता ही है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते बुरा लगता है एक सवाल करूँगा के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल् तुइट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो यह बोलता है कि चुन-चुन के मार करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरे जग लेकर आ गए 90 साल से कानूं चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी आपको स्पेशल मेरे जग आपको पता है रहा कि मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक है हमें होता है निका बच्चि लोगों की शादी होनी चाहिए ने चंदा क्या सोचती है 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया है दस साल के नीचे वह हमारे हिंदू भाई बेनों का है वह साथ लिगल था इनली बहुता इनलीगल की लड़ाई है बात क्या है अब आप आप मारा मैरे कैसा करेंगे स्पे सब्सक्राइब है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है अपने बता है आप दराने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिमेदी जी मेरे दोस है न 30 साल से बीजेपी के दर चपपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते हैं उनको ने MNC बनाया ने MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घुम रहे हैं अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भी पूरी महारा स्ट्रे के दरबाद चल रही है आपके तो 30 साल इस्ते म अब जवाब तो ने मिजब सवाल है मझे तो सुदानस्वी जी की चिंता होती है को हम लोग तो या रहेंगे यह इतना प्रच के कांगरेसी दूसरे निता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते में हरी आली अगर यह एकड़ी बार कर दें कि अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है नहीं इसके पहले हम पहले हैं अब जबाद से पहले हैं जबाद सुन्गी जी चाहिए पहले भेजा है अब अब जबाद कर रहे हैं अच्छा और अपको शिर्फ होट चाहिए अपने बलबुते के पॉलिटिकली इस जगड़े में एम फैक्टर है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है ने कॉंस्टिटूशन सी फैक्टर है जगड़े में समीधान को बचाना है डेमोकरशी को बचाना है जिसका आप मडर कर रहे हो रोज रोज को लिहाम हो रहा है इक्वालिटी नहीं वारिज पटन के लिए अलग कारूने सबसे शानदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तरपरदेश में बैठें हैं इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार विनर दिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं बिगेडर मुहम्मद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट दो हजार उनीस सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल खिले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तक नहीं मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूं इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस ठाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हुआ नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का पूले की पांग याद नहीं नपे साल पुराना फिर जब लेकिन दादा पूले के लिए जब आपके समय को बोल रहा हूं पिछले आठ सो साल में कोई इतना वड़ा साइंसदा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोग किया जब लगता है अपटार सोनाई में पड़ता है दस साल की बात नहीं करए आप 18 나वे में चले जा रहे हैं यह धिक्कते होगे यह बारती जंता पाठिक साथ आपके दिट जब इस आजमी को कुछ सुनाई नहीं पढ़ता मैंने अपने पहले कि बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस नहीं पैदा हुआ डॉक्र कराम पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो किसान दहने पैटा है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार सार पीछे चले जार रहा है आपके सवाल कब जवाब दू बताएए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगे नंबर दो पर है अमेरिका के उससे पीछे है तो डॉलर की वेलू क्या है आउसे डेट में डॉलर हमारों रुपए पे सवार बैठा है यह बहुत है नवीचा बस एक बात कहते हूं फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना राम लेहर पर मोदी सरकार है और स्वाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है DMK ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है, सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना, पिछली मरता बाजे उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी हम लोग भी चुनाओ या पर लड़ रहे थे, फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसल्मानों ने ये इनको भर-भर के वोट दिया ये आके बोलते थे, आपने अगर M.A.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा, बीजेपी जीच जाएगा, ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे दिया इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, बीजेपी की गोद में डलके बेढ़ गए, हमको बीटीम बोलने हो, आज पूरे देश के सामने, आप एक्सपोस हो गए, किस तरह की टीम कौन है, क्रोस वोटेंग, ये, और हमारे महाराश्ट्रा में तो खेल जाता है, राहुल गांदी को मिलना है, तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या उमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है, नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है, कि एंटी मुस्लिम है, मुस्लिम मुस्जीतों पर इनकी नजर है, ये तो खुला दिख रहा है, तो आप किस तरह से बात करो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है, सम्विधान खत्रे में नहीं है, और सुदान चुजी राज़े सभा के मैंबर सम्विधान की शपत लेके बने, एक भी पॉइंट सुदान कि जितनी गैरेंटी थी, पूरी के पूरी फेल हो गई, पद्राला काना था नहीं आया, दो कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मा की बात हुई, माइनुरिटी की बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, प्रह सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, आप अध कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं के देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ, एफ आयर करत हमको पांच मिटे तो हम सब को खतम कड़ डालेंगे, तब सुदान शुत जी एक भी ट्रीट कुनी करते हैं, आसाम के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, अपने लो स्पेशल मेरे जैक लेके आ गए, नबबे साल से कानून चर रहा है, रात के अंदेरे में बार अथारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए, चंटा क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया हैं 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, आपका लीगल था, इन लीगल की लड़ाइए, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरेज मेरेज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर, एक औरत का अधिकार है स्पेशल मेरेज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे, मुसल्मान बोड़ते मेरी बहन है, आप उन बहन का तो आप अधिकार चिन लो, वो बहन, अगर हिजाब पहन के जाना पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं, वो बहन आप क्यों बहका रहे हैं, अगर स्पेशल मेरेज अक्ट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं, आप क्यों बहकार हैं, तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिद हैं, वारिस पठान जी, आप बीजेपी के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते करते, उनको ने मलसी बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे हैं, अभी खेला होबे हो सकते हैं आपका भी, पूरी महाराश्ट्रे के दरबाद चल रही है, आपके तू तिस्कि पर्टी सलिः च्वाब लेज़ा हों मैं धी, मीघा यहां ही तो इतना सवाल है, मुझे तो सुदाशी जी की चृता हो ती, देए इको हम लोग तो यहां रहेंगे, यह इतना भी पच्च के कोंग्रेसि द 입की जान ला रह रहे है, सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरीयाली अगर एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगशा है इंपोई सब्सक्राइब नहीं मिला इनका इससा ने इससा ने इनका इससा है इस जगड़े में M Factor है इस जगड़ा हो रहा है समीधान को बचाना है डेमोकरसी को बचाना है जिसका आप मडर कर रहे हो रोज कर लियाम हो रहा है देखिए देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगडियर मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्त दो हजार उनीस सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत नद न मिला अटली की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंड टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस टाइम की चलो इनोंने माल लिये जब दादा नहीं पैसाल पुराना मेरे जैक चाहिए लेकिन दादा के समय का खुब की बाद याद नहीं नहीं साल पुराना फिर लौ क्यों चाहिए ना उन्यवस्टी तो याद नहीं है ऑद आदा नहीं होते हैं नहीं हें इसाल पुराना तो पूरा हूं पिछले आप सो साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डोक्टर एपीजिया बॉलकलाम को मैं ने बनाया और हम ने राश्पदी बनाया और आप न उसका विरोग किया किसे लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ हो यह आज की बात ही नहीं कर रहे हैं किसा आदमी को कुछ सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनायदा 1890 मैंने कब बोला अमें कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई पताईए ना और मैं बताता हूँ 1890 नहीं आज मैं बताता हूँ 1000 साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल करने रहें आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मानों तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा देश्वक्त मुसल्मान है आपके लिए आपके लिए आपका मारा है याकुमेले के जुडिशन किलिंग है आप जाकिर नायक चांदिका मसीह है ओसाम चैनाज इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहे हैं और आपसे फुच रहा है किसान आपके तहले हैं और बाट नियुक्त में इस बात का आजार साल पहले से क्या संब्साइब गाईए आप जवाब दो प्ताहिए जेट टू जीडीपी स्य तो डॉलर की बेलू क्या है आपके बैठा है नविक्ता बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नह लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को, उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने, वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है, अब चीन से आपको, आप सवाल मोधी जी को पूछते हैं, लेक एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं, धर्म पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ, डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहते हैं अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरताबा जो उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी हम लोग भी चुनाओ यह पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बलते थे आप ने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोदी जीत जाएगा बी-जेबी जीत जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजी हमको वोट दीजी दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैड़ गए हमको भी टीम बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महराश्रा में तो खेलाई हो गया है महराश्रा में तो जो 48-47 साल से कांगरेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं कांगरेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने वोड़ने से नफरत है हिजाब से नफरत है मस्जिद से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर है तीस हजार मजजीदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुजी राजे सभा के मेंबर ने सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुधान चुजी ने ये कहा के लोगों के लिए क्या करने वाले है दर्म की राज़ दीतिया आपको करना है सुधान चुजी दो से लिए कि यह तक तो पहुझ गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले है मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था एक सवाल करूँगा सुधानिशू जी आपसे क्योंकि हल्पसंगों की की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को भेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बखे जहर उगले उनके खिलाव F.I.R. मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान चूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं को जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता BJP की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिनिट नहीं तो हम सबको खटम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़ेक लेकर आ गए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के अंदेरे में 12 मुझे क्या लाने की ज़रुत थी आपको स्पेशल मेरेज़ेक आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कान्ट्रेक है हमें होता है निकाह बच्यों की शादी करेंगे अठारा बरसे कम लड़कों की शादी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए ने चंटा क्या सोचती है 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है अब आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाई है अब आप अपारा मैरा कैसा करेंगे स्पेशल मैरीज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँपर एक और अगर रिजाब पेन के जाना पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जाने देते हैं तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यू बेखारे हैं अब अपने बता हैं चाहिपरीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्ट में सेट्लमेंट के क्लॉजेद है वारिस पठान जी आप दलाने का काम क्यों करते हैं जंतागो सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुदान सुजी मेरे दोस है न तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घुम रहे है अभी खेला हो वे हो सकते है आपका भी पूरी महाराश ट्रेक अदर बाद चल रही है आपने तो मुझे तो सुदान सुजी की चिंता होती देगो हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना भी पच्के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है इसलिए जावेद जी को पहले भेजा है अरे अब आप जबाद प्रणिश को बैजा करके दिखा दिया अरे पहीं हम ने जावेद जी को पहले भेजा है अरे आप जबाद चाहिए अरे आपको सिर्फ जबाद चाहिए अरे जगड़ा हो गया पीडी ए में जगड़ा हो गया प्रणिश को पहले पोलिटिकली इस जगड़े में एम फैक्टर है बाई इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री एवाड बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं, ब्रिकेडर मुहम्मद इसमान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं, मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया, उनकी पत्वी को बुलाया, संबान किया ये बताईए, 15 अगस्त, 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी, लाल खिले पे, उस्ताद बिस्मिल्ला खान, उसको 2001 में भारत नद न मिला, अटर्जी की सरकार में, 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला, और मैं बताना चाहता हूं, इसके आगे की बास सुनिए, ड बात करेंगे, जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हूँ, तो उस टाइम की, अजा चलो, इन्होंने माल लिये, जब दादा नहीं हूं, नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए, लेकिन दादा के समय का की बात याद नहीं, नपे साल पुराना फिर लौ क्यों चाहिए, नपे स बात औरी 2024 की, चलिए अब जबात सुन लीजे, जब आप बनाना हूं, पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ, जब डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाया, और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया, हमें अच्छ अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है, आप सुनाई नहीं पड़ता, मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनायद, 1890 मेंने कब बोला, अबे कान बचते हैं क्या, 1890 कब बोला भाई, आज मैं बताता हूं, 1890 में, आज मैं बताता हूं, एक हजार साल पहले बैतुल हिक अच्छा मैं बताता हूं, आज 2024 में, पूरे पोलिटिकल वर्ड में, भारत में, बताईए, जो हमारे केरल के गवनर है, आरिक मुहम्मद खान साथ से बड़ा, कोई आलिम, फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए, वो हमारे साथ हैं, इस बैस बैस बच्छा, जेश्वक्त मुस किसान तहने पर बैठा है, उसका बोल दो ना, आमेस पी के एरेंटी कब्ड होगे, वो बोल दो ना, जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है, आप हजार साल पीछे चले जा रहे हैं, आप से बुच रहा है, किसान आपके तहने ही पेठा है, इंडिया लाइंस, इस बात का जार साथ पहले से क्या संबन्द है, आपके सवाल कब जवाब दू, बताइए, डेट टू जीडी पी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में, कहा है, कहा है, चुरिये, यह बोलेगे, नमट दो पर है, अमेरिका के अंसे पीछे है, तो डॉलर की वेलू क्या है, आपके चोटा सा देश रंक दिखा रहा है, फोज ले जाओ, नेपल कहरा है, नेपल कहरा है, बढ़ा देश को जवाब दिखा रहे हैं, और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग, कि भाई, चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया, मोदी ने, राम लहर है, और चीन को जवाब राम लहर होगी या नहीं होगी, इस पर सवाल है, मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा, क्या नहीं निकलेगा, लेकिन प्रधान मंत्री जी ने, आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है, इस इंडी गडवंधन को, उन्होंने कह दिया है, कि जो रॉकेट की तस्वीर चापी है, DMK ने, वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है, अब चीन से आपको, आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं, लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं, आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं, जो नहीं है, वो दिखता है, आप एक तरफ राम लहर कह रह हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ, कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा, कोई डिबेट है, या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है, या भी देखिए किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में, चुनाओ के पहले कितने लड़ रहे थे, फुल फोर्स में लड़ रहे थे, 83% मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया, ये आके बोलते थे, आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, B.J.P. जीच जाएगा, ये B.T में आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट है, महराश्रा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है, वहापर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता ह है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या वमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुसलिम है, मुसलिम विरोधी है, बीजे बी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पेनने ओडने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, मदरसों से नफरत है, एक मजजित तो हमारी छीन लिया, अब दूसरी की तरफ भी नजर है, तिसनी की तरफ भी नजर है, तीस हजा दीतिया आपको करना इस हुदा चीजिए दो से लिए कि आप यह तक तो पहुझ गया आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पंद्रला काना था नहीं आया दो क्रोड युवाब को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारो युवा बेरुजगारों के घुम रहा है परचे के परचे बतले जा रहा है हर रीट से अकर देखा जाये तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है मुसल्मानों उसे की दफरत क्यों है पिरह सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिए लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराश्टरा राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मानों के खिलाब अनाम शराब बखे जहर उगले उनके खिलाब एफ़ायर होरों कर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुधान शुत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफ़ायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हमाँ ख़ड रहे कर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मैरे जग लेके आगए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 बज़े क्या लाने की ज़र होती है आपको स्पेशल मैरे जग आपको पता है रहा क्योसलिम के अंदर शादी एक कॉन्ट्रेक्ट है हमें होता है निकाअ तो बच्चियों की शादी करेंगे, 18 वरत से कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, 18 साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो साथ लीगल है और आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाई है ने बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज मेरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं अगर स्पेशल मेरिज अक्ट हटता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है आपने पता है तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉज़ेज है वारिस पठान जी आप ड़ाने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिमेदी जी मेरे दोस है न 30 साल से BJP के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने MLC बनाया ने MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP, मिलिन देवर आते ही सीधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे है अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भी पुरी महाराक स्ट्रेकर दरबाद चल रही है आपके तो 30 साल स्क्राइब जवाब जवाब ही जवाब ही सुन लिजे जवाब ही सुन लिजे जवाब ही सुन लिजे मुझे तो ये उमीद है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर ये एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मौका दे मुझे लक्साएं नहीं मिला इसके पहले हम जावेद जी को पहले भेजा है अच्छा अच्छा प्रटी को पहले प्लीटिकली इस जगडे में M फैक्टर है बाई इसलिए जगड़ा हो रहा है समिधान को पचाना है देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इत्यादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों? तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश ने बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री एवार्ट विनर डिगडीर मुहम्मद उसमान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया है ब्रिगेडर मुम्मद इस्मान के घर पे तो बताईए हम गए थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्टरिज्म का सूर्माई अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्ट दो हजार उन्निस सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खां उसको तो हजार एक में भारत नद मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्टवर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल्कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस टाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हो नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का पूले की बात याद नहीं उसके घडे करना पराना पर लोग क्यों चाहिए उनिवरस जी तो याद नहीं है गड़े गड़े घड़े अब क्या होते हैं हमारे नहीं है अब बात औरी 24 की चाहिए जबात सुन लीजे जराज उनकमटेबल बाती जराज नहीं पता हूँ, एक कमाने में मैं बताने सहता हूँ, 2024 को बोलना हूँ, पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ, जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया, और हमने राश्पोदी बनाया और आपने उ संता पाटिक साथ हूए, आज में बताता हूँ, एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था, उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हूँ, डॉक्टर कराम पैदा हूए, और बनाता हूँ, आज 2024 में, पूरे पोलिटिकल वर्ड में, भारत मे में, बताइए, जो हमारे केरल के गवर्नर है, आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा, कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए, वो हमारे साइब, हमारे लिए अच्छा, देश्वर्ट मुसल्मान है, आपके लिए अपरादियों, आपके लिए, इसरा चाहा बेटी है, अब्दल हाराद का मारा है, याकुमेले के जुडिशल किलिंग है, आप जाकिर नायक चांजिका मसीह है, उसामा जी है, हाफिस साहब है, यह उसमानों के वराद की सोच बात का, किसान तहने पर बैटा है, उसकी मौत हुए है, उसका बोल दो ना, हमेंस्पी गेरेंटी कब आपके सवाल कब जवाब दूँ, बताइए, डेट टू जीडी पी रेशियो में भारत कहा है, दुनिया में, कहा है, बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा, देश को इतना आगे बढ़ा दिया है, कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रखा रहा है, या, जली जाओ, जली बढ़ाद होगिए, बबात कहा है, भुझे बबअर दूज को ने, राम लहर पर मोधी सरकार है, और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग, कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब महीं दिया, मोधी ने, राम लहर है, और चीन को जवाब महीं दिया, राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है ड रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डियेम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देखिए किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की और य देखिए एटी ठ्री पर संद मुसल्मानों ने यह इनको भरबर के वोट दिया यह आके भुलते थे आप आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, बी-जेपी जीच जाएगा, ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे, दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, B.J.P. की गोद में डलके बैठ गए, हमको B.T. ब कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है, वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है, राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या वमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्य है नवी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है, मुस्लिम विरोधी है, बीजेबी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पहनने औरने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नज़र है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्रिसी खत्रे में नहीं है सम्विदान खत्रे में नहीं है और सुदान चुदी राजे सभा के मेंबर ने सम्विदान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुदान चुदी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है ये दर्म की राज़ दीतिया आपको करना है सुदाँची दो से लिए कि आप यह तक तो पहुझ गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारो युवा बेर रुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीज से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बता ही है मोदी जी आपने नविका जी बात करी के मोदी जी ये गरता है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते हैं क्या करते है पूरा लगता एक सवाल करूगा सुधान्यशू जी आप से में क्याला पसंखो को ही की बात हुई माइनory vacun इकी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफ्रत क्यों है मेरे सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिटी लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अब आध निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचींग कर दो आप गाए के नाम पे मार दो आप बाहर से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुरगों को बेजो जो जाके मुसल्मानों के खिलाव अनाब शराब बगे जहर उगले उनके खिलाव F.I.R. मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं के देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता BJP की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहे कर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिन दे तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़ एक लेके आगए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी आपको स्पेशल मेरेज़ एक आपको पता है कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हमें होता है निका तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए चंदा क्या सोचती है 84 परसंट जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है आपका लीगल था इन लीगल की लड़ाई है बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे है वहाँ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पर तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे मुसल्मान बोड़ते मेरी बेहन है आप उन बेहन का तो आप अधिकार चीन रहे हो बेहन की प्रोपर्टी के अंदर अधिकार चीन रहे हो डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेज है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुद्रिवेदी जी मेरे दोस है न 33 साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने MNC बनाया ने MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवन आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घुम रहे हैं अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराश्ट्रे के दरबाद चल रही है आपके तो 30 साल इस्ते जवाब भी जवाब भी जवाब भी जवाब भी जवाब भी जवाब इसने वाला चेहरा इसके हरे कुटे महरीयाली अगर यह एक डिवार कर दें MLC दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मौटा दें अच्छा प्रचभान झाली अपने जवाब भी जब आप सुनिये जावेज जी को पहले भेजा है और अब अब इसके पहले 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 प्लिटिकली आप पर खुद लड़ते आपने बलबुते के उपर जित्ते चुराओ इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है नहीं Constitution C Factor है जगड़े में समीधान को पचाना है डेमोकरसी को पचाना है जिसका आप मडर कर रहे हो रोज कतल्याम हो रहा है इक्वालिटी नहीं वारिज पटन के लिए अलग कानूने देश में देखिए देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादुलमसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर डिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे खान उसको 2001 में भारत नद मिला अटली की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसलमा पुराना मैरे जैक चाहिए लेकिन दादा के समय का फुर्ण की बात नहीं नपे साल पुराना फिर लॉक्यों चाहिए ना यूनिवर्सिती तो याद नहीं है अब बात और है 2024 की बता है 2024 को बोल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ और हमने राष्पजी बनाया और आपने उसका विरोध किया किसने अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप नहीं कर रहे हैं आप 1890 में ने कब बोला अमें कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई और मैं बताता हूँ 1890 नहीं आज मैं बताता हूँ 1000 साल पहले बैतुल हिकमत था उस जमाने के बास साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डॉक्र कराम पैदा हुए मगर ये उसके खड़ाप फड़ा हो जाते हैं और बताता हूँ अच्छा देश्बक्त मुसल्मान है आपके लिए अपना दियो आपके लिए आपके लिए किसान दहने पे बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना किसान इंतजार कर रहा है आप जार साल पीछे चले जा रहे हैं आप से फुच्छा किसान आपके धाली इंडिया लैंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साल पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताए जट टू लुक्या है आपके सवार बैठा है यह पहुत किराते हैं बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश शरंक दिखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने बढ़ाद हो गई ने बढ़ाई रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह, कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है, सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना, पिछली मरता बाजे उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे, फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83 परसंट मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे, आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा, बीजेपी जीच जाएगा, ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे, दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, B.J.P. की गोद में डलके बैट गए, हमको भी टीम बोलने हो, आज पूरे देश के सामने, आप एक्सपोस हो गए, किस तरह की टीम कौन है, क्रोस वोटेंग, ये, और हमारे आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है, तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या उमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है, नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है, के अंटी मुस्लिम है, मुस्लिम विरोधी है, बीजे बी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पहनने औरने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, मदरसों से नफरत है, एक मजजित तो हमारी छीन लिया, अब दुसरी की तरफ भी नजर है तिसनी की तृफ भी नजर है तीस हजार मज्जीदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करेट है कि डिमक्रिसी खतरे में नहीं है सम्विधान खतरे में नहीं है और सुदान चुदी राज़े 15 लाग आना था नहीं आया, 2 कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो 1000 युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है, हर रीच से अगर देखा जाए, तो बीजे पी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है, क्या करने वाले है, आप छेलिए बताई है, मोदी जी आपने लविका जी बात करी, क्या मोदी जी ये करते ये लिती लड़ जगड़ के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचीं कर दो, आप गाई के नाम पे मार दो, आप बहार से राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बखे, जहर उगले, उनके खिलाव एफायर उर्मकर आप उनको अरेस नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इ अंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ एफायर करते थे, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अगर कोई भ पर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मेरी जैक लेके आ गए, 90 साल से कानून चर रहा है, रात के अंदेरे में 12 मजे क्या लाने की ज़रूत थी, आपको स्पेशल मेरी जैक, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है, हम 12 साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया हैं 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, आपको लीगल की लडाई है, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरीज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर, एक औरत का अधिकार है, जो शादी करती है, स्प पढ़ेंगे, स्पेशल मेरीज अगर स्पेशल मेरीज अक्ट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन मिलते हैं, आप क्यों बहकार है, आप क्यों बहकार है, आपने पता है, चाहे बरीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेटल्मेंट के क्लॉजेट है, वारिस पठान जी, आप दराने का काम क्यों करते हैं, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस हैं, 33 साल से BJP के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते करते, उनको ने MLC बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घूम रहे हैं, अभी खेला होबे हो सकते हैं आपका भी, पुरी माराख स्रेकर दरबाद चल रही है, आपने दो 33 साल से छावाल का। इंगलेश यादों के बाद सबसे अधा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एक डी बार कर दें MLC दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगशा है अफ्तर देसे को अफ्तरदेस में अगर यह जावने दिखा दिया अछी को पहले भेजा है जगड़े में M Factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगड़र मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रियर्जम का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद नमिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इंवर्स्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस टाइम की नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना उनिवर्स दी तो याद नहीं है उसके घजे कराम क्या था भयाँ वो गजे घजे कराम क्या था आपको सथा वाई अब बात औरी दोजार चौवीज की चलिए अब जबात सुन लीजे जराज उनकंवर्टेबल भैट कारवा है अब बाता हूँ इसको कुछ नहीं पता है नहीं पता है पिछले आठ सो साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपी जी अब कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया किसे नहीं है अच्छा विरोध कि अच्छा लगता है आप रोप रादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए किसान दहने पैटा है उसका बोल दोना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जार रहा है आपके सवाल कब जवाब दो बताइए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में अमेरिका के अमेरिका के अमेरिका के अमेरिका की पीछे तो डॉलर की बेलू क्या है आपके देट में राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ज्ञानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो rocket की तस्वीर छापी है DMK ने, वो चीन का rocket दिखा दिया है, अब चीन से आपको, आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं, लेकिन अपने भारत का rocket भी नहीं लगाते हैं, आप चीन का rocket लगाते हैं, आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं, जो नहीं है वो दिखता है, आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं, धर्म परसनल है, लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर डिबेट है, या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहेता हैं, अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में, चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की, अपने धर्म की बात की, और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे हैं, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ना, पिछली मरताबा जो उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी काजी, हम लोग भी चुनाओ में आपे लड़ रहे थे, फुल फोर्स में लड़ रहे थे, 83% मुसल्मानों ने ये इनको भर-भर के वोट दिया, ये आके बोलते थे, आपने अगर M हमको वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, बीजेपी जीच जाएगा, ये बी टीम है, आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे, दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, बीजेपी की गोद में डलके बैठ गए, हमको बी टीम बोलने ह कोंगरेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब दे憲 किसा थी किस तरह की समस्या है ची अबुका, इजिए हमारे लिए एक तरफ तो यह यह तो खुले दुश्मने सबको पता है कैंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजेबीपार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पेंने ओरने से नफरत है एक भी पॉइंट सुनात सुधानची जी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले ये दर्म की राज़ दी ती है आपको करना है सुधानची दो से लिए कि आप यह तक तो पहुँच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रोजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारो युवा बेरोजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुवा उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीच से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बताई है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुधान शुजी आपसे में क्या अल्प संकों की बात हुई माइनुरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिए लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जिदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाए के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्ट्रा राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मानों के खिलाव अनाब शराब बखे जहर उगले उनके खिलाव एफायर हो मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुधान शूत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदू समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ ख़ड रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिट नहीं तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़ेक लेकर आगए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 बज़े क्या लाने की ज़रूरती स्पेशल मेरेज़ेक आपको पता है कि मुस्लिम के अंदर शादी है हम में वे वता है निकाए व बच्च sailors करेंगे अठा अठारा बर्से लड़कियों के शादी होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए अठारा साल से आठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए ने चंटा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 सल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल थाई लीगल लीगल की लड़ाई है बात क्या है अब आप मारा मैर कैसा करेंगे स्पेशल मैरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक अवरत का अधिकार है जो शादी करती है अगर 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 तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है अब आपको बठा रहा है आपने बता है चाहिट परीज का तो मैं आपको आखड़े के साथ बचा रहा हूं डाइवोट्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिट है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंताओ सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे है अभी खेला हो ब परच चल रही है आपके तो तिस्ती साल से बाल जेंगे तो सुदान सुजी की चिन्टा होती देगह हम लोग तो यह रहेंगे यह इतना भी पजली के ठीकी दूसरे निता ला रहे हैं टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्टे महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है कि इंप्राइश सब्सक्राइब नहीं कि छोड़िये अरे अरे अब आगे अपके एक मुसल्म जब आप सुन लीजिए अरे अरे अमने जावेज जी को पहले भेजा है अरे अब आपको सिर्फ वोट चाहिए अरे जग्रा हो गया पीडिय में जग्रा हो गया सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलेंट्री अवार्ब बिनर बिगडियर मुहमद उ इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगड़र मुहमद इसमान के घर पे तो बताईए हम गये थे अटर जी की सरकार में पचास साल तक सेक्टवर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसलमानों में एक जमाने में चाहिए लेकिन दादा के समय की पांग याद नहीं नपे साल पुराना फिर लौ क्यों चाहिए नपे साल पुराना लौ नहीं चाहिए ना यूनिवसरी तो याद नहीं है उसके गजे गड़े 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 अब क्या होते हैं हमारे नहीं है भाई अब बात औरी 2024 की नहीं चाहिए जबाद सुन लीजे जबाद को बोल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ जड़ा नहीं हुआ अब अब कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है अब कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई बताईए ना और मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो कभ इनको पर उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा देश्वर्ट मुसल्मान है आपके लिए अप्राद का मारा है याकुमे किसान तहने पे पैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना अधिकल करो जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आपह जार साल पीछे चले चाहरे है इंडिया लैंस पर चार घुना करजा कर दिया आप ने दस साल में इस बात का अजार साल पहले से क्या समंद है ने आप तो डॉलर की बेलू क्या है अच्टेट मैंने बस एक बाद कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवन्धन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता माज़े उत्तर प्रदेश का चु हैगा यह बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया है इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीज़े की गोद में डलके बैठ गया हमको बीटी म बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क् महराष्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महराष्ट्रा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खूद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने ओडने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मस्जीद då हमारी छीन लिया अब दूसरी के तरफ भी नजब है तीस हजार मस्जीदों पे इनकी नजब है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करते हो कि डेमक्रिसी खत्रे में नहीं है विश्दामी खत्रे में नहीं है अब इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पंदाला खाना था नहीं आया, दो क्रोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारों युवा बेर रुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज भुवा उतर गया है, रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है, हर रीच से अगर देखा जाए, तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है, क्या करने वाले है, आप चलिए बता ही है, मोदी जी आपने नभीका जी बात करी, क्या मोदी जी ये करते ह लिती लड़ जगड़ के, क्या आप आज़ाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीतों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाए के नाम पे मार दो, आप बाहर से महरा अश्टार, राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मानों के खिलाब अनाब शराब बगे, जहर उगले, उनके खिलाब F.I.R. मुकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली है कि रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अग के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मेरेज़ेक लेके आ गए, 90 साल से कानून चर रहा है, रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी, आपको स्पेशल मेरेज़ेक, आपको पता है ना, कि मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक ह हमें होता है निका, तो बच्चियों की शादी करेंगे, अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल था, इन लीगल की लड़ाई है बात क्या है, अब आप मारा मैरिज कैसा करेंगे, स्पेशल मैरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर, एक अउरत का अधिकार है जो शादी करती है, स्पेशल मैरिज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे, मुसलमान, वो अरत मेरी बहन है, आप बहन का तो अब अधिकार चीन लेओ, बहन की प्रोपर्टी के अंदर बदीकार चीन लेओ, वो बहन, अगर इजाब पेन के जाती है पढ़ना, तो आप मोदी जी नहीं जा रहे देते, वो बहन पिलकिस भागो, उसके बात क्यारी को आप थोड़ देते है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं, आप क्यों बहकारे, क्यों गलत पाके हैं? आप मोदी जी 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 जवाब यहां है, यह इतना पी पचके कांग्रेसी, दूसरे निता ला रहे हैं, यह रिप्लेस हो जाएंगे, उसलिए चिंता में हिलकी हैं, भी दो इसाल है, कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम सकम पार्टी के नेताओं को मुझे लगजा है नहीं मिला इसके पहले अप जब से पहले हैं चुके पहले आप जबाप सुनिजी जंता जब आप सुनिये, अरे भाई हमने जावेज जी को पहले भेजा है, अरे अब आप पहले हमने बैकवर्ट भेजा था, नोमाल की बाद कर रहे हैं, आप इसको फिर भोट चाहिए, आप को फिर भोट चाहिए, अरे जगड़ा हो गया, पीडिया में जगड़ा हो गया, कोई सुदाशों जी, इस जगड़े में M Factor है भाई, इसलिए जगड़ा हो गया, इस जगड़ा हो गया, इस जगड़ा हो गया, इस जगड़ा हो गया, देखे देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादूल मुसलमीन, उसने पूछा है, कि मुसलिमों से हमें अधावत क्यों, तो मैं बताना चाहता हूँ, हमें मुसलिमों से अधावत है, इस उत्तर प्रदेश में बैठे हैं, इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंटरी एवाब विनर, दिगडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था, कोई इन में से कभी गया हो ब्रिकेटर मुहम्मद इसमान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया सम्बान किया ये बताईए 15 अगस्ट 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तर नहीं मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंड टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस ठाइम की यूनिवस्टी तो याद नहीं है उसके घजे का नाम क्या था उसके घजे का नाम क्या था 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 हमारे देशन पटे अब बात औरी 2024 की बात चलिए जवाद सुन लीजे जवाद को इसम पुछ उनमे नहीं हुआ हूए पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाया और हमने राश्पोजी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है और आतं को अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ भारती आप इस आजमी को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिन साने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा देश बठ्ट मुसल्मान है आपके लिए अपना दिए आपके लिए बैटी है अब्ल हालात का मारा है यह कुमेरे की जुडिशल किलिंग है आज जाकिर नायक चान्ज का मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह पुछा है हमारी मुसल् इंडिया लाइंस पर चार गुना कर्दा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या संबंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुनिया में कहा है कहा है कहा है तो डॉलर की बैलू क्या है यह बहुत है नवीचा बस एक बात कहते हूं फिर आप आगे बढ़ियेगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश शरंग दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया ह अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ला पिछली मरता बाद जो उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी का जी हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर एमाइम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजे कि टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महराश्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महराश्ट्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों पर इनकी न उसे लिए कि आप तो यहां तक तो पहुच गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूं सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई 26,000 रिपाना था नहीं आया दो करोड युवां को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारों युवां बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुआ उतर गया है रुजगार मंग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा हूं कि पर्चे के फदले जा रहा एक सवाल करूँगा सुधानिशु जी आपसे में क्योंकि हाल्पसंगों की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से ती दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मुद्रसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचीन कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब भगे जहर उगले उनके खिलाव F.I.R. हरो मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली है कि रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है B.J.P. का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता B.J.P. की सिटिंग है मेले हमाँ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने लो स्पेशल मेरे जैक लेके आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की ज़रूत थी आपको पता है ना कि मुसलीम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हमें होता है निकाह पर ठाथी कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए जंदा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल था इन लीगल की लड़ा है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक अवरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे मुसल्मान बोरते मेरी बहन है आप उन बहन का तो आप अधिकार चिन लेओ बहन की प्रोपर्टी के अदर अधिकार चिन लेओ वो बहन अगर हिजाब पहन के जाती है पड़ना तो आप क्यों बहकार है तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेद है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंता को सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजेपी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे है अभी खेला होबे हो सक सवाल है मुझे तो सुदान सुजी की चिंता होती है को हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना भी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसकी हरे कुर्ते महरी अगर यह एक डिबार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगए लगए नहीं मिला दोनों से सवाल ने इसके पहले हम जावेश को पहले भेजा है अब हमने बैक वर्ड भेजा था नमाल की बात कर रहे हैं आच्छा आप सिर्फ वोट चाहिए प्ट्रा पुछ नहीं है जगड़ा हो गया पीडिय में जगड़ा हो गया ने आप तो इनके आना हिससा ने इनका हिससा इनके लिए मन टचे भाले पॉलिटिकली अपने बलबुते के पर जित्ते चुनाओ इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है इस उत्तर परदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर परदेश का कोई में से कभी गया हो बिगडियर मुहमद उस्मान के घर पर बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अटनी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूं इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस ताइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हो तो उस्ताइम की आदा नहीं नपे साल पुराना फिर लौ क्यों चाहिए नपे साल पुराना लौ नहीं चाहिए ना यूनिवर्सरी तो याद न इसके गजे क्या था निए हमाने हैं अब बात और है दोजार चुझारे में बता है ने तो बोल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोत किया किसले यह लगता है आप अठारा सुनब्य मैं ने कब बोला अबे कान बचते हैं क्या अठारा सुनब्य कब बोला बाई आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ अगर यह उसके खड़ा हो जाते हैं और बनाता हूं आज दो हजार चौविस में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मोहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साइब है अच्छा गेश्पर्ट मुसल्मान है आपके लिए अपराद का मारा है यह कुमेरे के जुडिशन किलिंग है आज जाकिर नायक चांद का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सो किसान ठीड़ने पेटा इसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना हमसपी के एरेंडी के अंड वह जो जो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है पे जार साल पीछे चले जारे हैं आप पुछ रहा है किसान आपके तहने है करदया कर दिया आपने दस सान में इस बात का आजार साथ पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताएए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है ने बस एक बात कहे दू फिर आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने बात कहरा है ने बात कहा है ने बात कहा दिया आपने बात किया देश को दू राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नही दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छाप भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चर रही है A-T में, B-T में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपने धर्म की बात की और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ला पिछली मरता बाँ जब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था ये B-T में आप इनको वोट मत दीजी हमको वोट दीजी दिया है इनको वोट क्या हुआ? सारे वोट जमा करके चले गए BJP की गोद में डलके बेड़ गए हमको B-T म बोलने हो ला आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है? क्रोस वोटेंग ये और हमारे महराष्टरा में तो खेलाई हो गया है महराष्टरा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देकि हमारे लिए किस तरह की समद से है नभीका जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खूले दुशमने सब को पताया है कि अन्टी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजे भी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने उड़ने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मस्जिद से नफरत है, मदरासों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया, अब दुसरी की तरफ भी नजर है, तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मजजीतों पे इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करते हैं कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुजी राज़े सभा के मेंबरे सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले है दर्म की राज़ दीतिया आपको करना है सुधान चुजी दो से लिए कि यहां तक तो पहुँच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले है मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था क्या करने वाले है आप चेलिए बताई है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुदानिशु जी आपसे में क्या आल्प संकों की बात हुई, माइनरोटी की बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, पिरा सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो, आप गाय के नाम पे मार दो, आप बहार से महराष्ट्रार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मानों के खिलाव अनाब नहीं रुग ले, उनके खिलाव F.I.R. मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं के देखो, इसने प खड़ने कर बुलती है, पंदरा मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं, हमको पांच मिटे तो हम सब को खतम कड़ डालेंगे, तब सुदान शुत ये एक भी ट्रीट कुनी करते हैं, आसाम के उपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, अपने लो स्पेशल मेरे जैक लेके आ कि नहीं होनी चाहिए, अथारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए, नहीं, चंद न क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया हैं, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, आपका लीगल था, इन लीगल की लड़ाई है, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरेज मेरेज में, निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर, एक औरत का अधिकार ह स्पेशल मेरेज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे, मुसलमान बोरते मेरी बेहन है, आप उन बेहन का अधिकार चिन लो, बेहन की प्रोपर्टी के अंतर बादिकार चिन लो, वो बेहन, अगर हिजाब पहन के जाना पढ़ना तो आप क्यों बेहका रहें, क्यों गलत पाके रहें, आपने पता हैं, चाय परिज का तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेज हैं, वारिस पठान जी, आप दराने का काम क्यों करते हैं, जंताओ, सुदान प्लियत हैं, भीथ में सेट्व घराने का पच़्छा, पते अब हुसे के रहें, जंताओ, सुदान शुद्रिवेद्वेद्व्ड राहें, वारिस प्लियर कांग्रेसि दूसरे निता ला रहें, ये रेपलेस हो जाएंगे, ते चिंता होजी हम मुझे तो ये उमीद है कि अखले श्यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते महरीयाली अगर यह एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है नहीं मिला इसके पहले नहीं मिला जिसको प्तरदेश को ज्यादा क्यों नहीं वेज़े अपने प्तरदेश की जंता जब आप सुन लिए अरे अमने जावेज जी को पहले भेजा है अरे अभी आपको श्रीक वोड चाहिए अरे जग्रा हो गया पीडिय में जग्रा हो गया सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से दावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठे हैं इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ड विनर डिगेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ ब्रिगेडर मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे मिला अटर जी की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसलमानों में एक समाने में बहुत साइंस एंट टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अब बात करेंगे जब मेरे दादा भी पएदा नहीं हो तो उस ताम की अजा चलो इनोंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हो तो उस ताम की आद नहीं नपे साल पुराना लो नहीं चाहिए ना उन्यवस्टी तो याद नहीं है उसके घजे कर नम क्या था नहीं हो तो अब बात औरी 24 की चाहिए जब आप सुन लीजे जब आप जब आप के जब आप करने लगते हैं जरास अंकंवर्टेबल बात करना है अब मैं बताता हूँ इक कमाने में बताने साहता हूँ नहीं हो पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को उनने बनाया और हमने र सब्सक्राइब कर रहे हैं इस आदमी को कुछ सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनायद 1890 मैंने कब बोला अब कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई और मैं बताता हूँ 1890 नहीं आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए मगर ये उसके खिलाक फड़ हो जाते हैं और बताता हूँ जाकिर नायक चांड का मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है ये हमारी मुस्मानों के और आपकी सोच का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार सार पीछे चले जा रहे हैं आप से खुचरा किसान आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाद दू बताएए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है चुरूए ये बोलेगे नमबर दो पर आए अमेरिका के अमेरिका की वेलू क्या है बाद कह दो फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ ने पर दिखा रहे हैं और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया राम लहेर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहेर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंतरी जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर चापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता न डियम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बाज़े उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी का जी हम लोग भी चुनाओ यह पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर MIM को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बी ये और हमारे महराश्टा में तो खेलाई हो गया है महराश्टा में तो जो 48-47 साल से कॉंगरेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहापर तो अगर मुसलमान इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मस्जित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मस्जित तो हमारी चीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर है तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मस्जितों पर इनकी नजर है ये तो ख अब इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला गाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारो युवा बेर रुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुआ उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीट से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बता ही है मोदी जी आपने नविका जी बात करी के मोदी जी ये करता है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करता है बुरा लगता है एक सवाल करूंगा सुधानिश्चु जी आपसे क्या आजादी हमने इसलिए लेती लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बात भाहरत देश के अंदर आप अपने गुर्गों को भेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बगे जहर उगले उनके खिलाव F.I.R. मेंकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खा लिए एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है B.J.P. का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता B.J.P. की सिटिंग है मेले हुआ ख़ड रहे कर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिन दे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़ एक लेकर आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की ज़र होती है आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हमें होता है निकाह तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए अठारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए चंता क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगल था इन लीगल की लड़ा है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बेहन है अब कुछ बहन का तो अब अधिकार चीन रहो बहन की प्रपर्टी के अंदर बदिकार चीन रहो वह पेहन अगर हिजाब पेंके जाना पुजाती है पढ़ना तो हमोदी जी नहीं जाने देते हैं तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं, आप क्यों बहकारे, क्यों गलत पाथ के रहे हैं, आपने पता हैं, चाहे परीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ, डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिज है, वारिस पठान जी, वारिस पठा क्यों करते हैं, सुदान चुद्रिवेदी जी, सुदान चुद्रिवेदी जी, मेरे दोस हैं, तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई, मोदी जी का परचार करते-करते, उनको ने मलसी बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सी चलिए, जवाब ही सुनीजे, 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 जवाब ही सुनीज कि अखिलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते में हरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगसा है कि इंप्राइश आप इंप्राइश चुड़िये जावेद जी को पहले बेजा है इसके पहले पेजा है उसके पहले हमने बैकवर्ड बेजा था आपको सिर्फ वोट चाहिए जगड़ा हो क्या पीडिया में जगड़ा हो गया इस जगड़े में M factor है इसलिए जगड़ा हो रहा है Constitution C factor है जगड़े में समिधान को बचाना है देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंटरी अवाब बिनर बिगडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ हम बिगडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदर अगस्त दो हजार उनीस सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत तक न मिला अटली की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंट टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस ताम की नपे साल पुराना लौ नहीं चाहिए ना यूनिवस्टी तो याद नहीं है उसके घजे गोड़े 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 अब क्या होते हैं हमारे नहीं है अब बात हो यह 24 की बात चलिए जबाद सुन लीजे जराज अनकम बटेबल भाट कारवा है मैं बदाता हूँ इक को कुछ नहीं पता है 24 को बोल रहा हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीडिया बुल कलाम को ने बनाया और हमने राश्पजी बनाया और आपने उसका बिरोद किया किसे अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगे यह भारती जनता पाटिक साथ भी आप इस आजमी को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे व इनको पर उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मानों तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा बच्छा येश्बट मुसल्मान है आपके लिए अपनादियो आपके लिए अफ़ना पैटी है अफ़ल हालात का मारा है याकुमेर इकि जुडिशन के लिंग है आप जाकिर नायक चांद का मसीह है ऐसामा जी है हाफिस किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुई है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप चार साल पीछे चले जा रहे हैं आपके सवाल कब जवाब दो भारत कहा है दुनिया में कहा है चुरिए यह बोलेगे नंबर दो पर आए अमेरिका के अमेरिका पीछे तो डॉलर की वेलू क्या है अचिटेट में डॉलर हमारों रुपए पे सवार बैठा है यह तहली कहां से खुच के लाते हैं बस एक बात कह दू फिर आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश शरंग दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देखिये किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बाद जो उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी का जी हम लोग भी चुनाओ यापे लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जीच जाएगा ब प्रस्वोटेंग ये और हमारे महराश्च्रा में तो खेलाई हो गया है महराश्च्रा में तो जो 48-46 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है पीजे भी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने बोड़ने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मजजितों पे इनकी नज़र ह यह तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोकरजी खत्रे में नहीं यह सम्वीधान खत्रे में नहीं है और सुदान चुझी राजे सवा के मैंबर ने सम्वीधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट शुदान चुझी ने यह कहा के लोगों के लिए क्या करने वाले ये दर्म की राजदीती आपको करना है सुदाची दो से लिए कि आप यह तक तो पहुझ गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिर्फ मंदिर मंदिर आप करने वाले क्योंकि देवलप्मेंट के नाम पर मोदि जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो कुरोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बतली में तो हजारो युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुआ उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीट से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बताई है मोदी जी आपने नविका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुदानिशु जी आप से क्योंकि हाल्पसंगों की बात हुई Minority की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिटी लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचीन कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मानों के खिलाब अनाम शराब बखे जहर उगले उनके खिलाब एफायर हरों कर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिद्व समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार साता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहे कर बोलती है पंदरा मिनिट नहीं दस मिनिट नहीं हमको पंच मिटे तो हम सबको खटम कर डालेंगे तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते है आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेलेजेक लेके आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंधरे में 12 मजे क्या लाने की ज़रूरत थी साधी किया है दस साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब्सक्राइब नहीं बहुता है अब आप कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज एक पे तो है नहीं तो तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है अपने पता है चाहे परीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजिट है वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं जंता को सुदा जानसु जी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजेपी के दर चपपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ना MNC बनाया ना MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिंदेवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला होगे हो सकते आपका भी पुर जानसु जी की चिंता होती देखो हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना भी पच्च के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगसा है नहीं मिला कि छोड़िये अरे अरे अब आपके एक मुसल्वार नहीं मिला जिसको अप्तरदेश में बढ़ हो गया ज्यादा ज्यादा आपने अच्छा जवाब सुनिये अरे अरे अमने जावेद जी को पहले भेजा है अरे अब आप इसको सिर्फ वोड चाहिए अरे जगड़ा हो गया पीड़ीय में जगड़ा हो गया कोई जगड़ा हो गया अरे आप तो इनका नहीं का इससा है इनके लिगो मन टचे भाले पोलिटिकली इस जगड़े में M फैक्टर है इस जगड़ा हो गया इस जगड़ा हो गया पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उस ने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर परदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार बिनर बिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं बिगेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूं इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इंवरस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस ताइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हो नपे साल पुराना मैंने जहें की चाहिए लेकिन दादा के समय की बाद याद नहीं नपे साल पुराना फिर लौ क्यों चाहिए नपे साल पुराना लोग नहीं चाहिए ना यूनिवर्स दी तो याद नहीं है उसके घटे करम क्या था उसके गोड़े करम क्या था नहीं है अब बात और जबात बाता हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपी जी अबुल कलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोट किया अच्छा विसल्मान अच्छा लगता है और आतन को अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ भाई आज में बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लोग इनको पर उस जम साइटिस्टों में कोई साइटिस्ट नहीं पैदा हुआ पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक महमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए वो हमारे साथ पिर नायक चांद का मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यहारी सोच बात का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत भी है उसका बोल दो ना है मैंस्पी के गवरेंट की कब्द होगे वो बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहे आप से पुछा किसान आपके तहने है इंडिया लैंस पर चार गुना करजा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साल पहले से क्या सम्मन्द है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताएए जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दुरिया में कहा है कहा है चुरिये यह बोलेगे नंबर दो पर है अमेरिका के उससे पीछे है तो डॉलर की वेलू क्या है आपके डेट में डॉलर हमारा रुपए में सवार बैठा है यह बहुत है नविक्ता बस एक बात कहते हूं फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया ह कि माल्दी जैसा चोटा सा देश रंख दिखा रहा है फोजनी जाओ नेपल कहते हैं लगए अधरे नहीं डोग जूकी लगाई लक्सपर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लेहर ह और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकिट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म परसनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारत है या भी देगे किस तरह से बात चर रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वा फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसलमानों ने इनको भरभर के वोट दिया यह आके बोलते थे आपने अगर एमाएम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा यह बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बेड़ गए हमको भी टीम बोलने हो आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग यह और हमारे महाराष्टरा में तो खेलाई हो गया है महाराष्टरा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और यह बोल रहे है के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता ह राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या उमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो यह यह तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजे भ पुर्देश से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नजर है तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मजजितों पर इनकी नजर है यह तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करें लूपिजी खत्रे सबस गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ्घ मंदिर अब करने वाले क्योंकिग डेवलप्मेंट के नाम पे मुदी जी की जितनी गैरिंटी थी पूरी के पूरी फैल हो गई 15 लगाना था नहीं आया दो करोड यूवा को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो अजारों यूवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पर आज रुगा उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तुप इसा एक्जाम कर रहा है कि परचे के परचे बदले जा रहे हर रीज से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बता या मोदी जी आपने नवीका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशु जी आपसे में क्या अल्पसंगों की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बगे जहर उगले उनके खिलाव एफायर हो मेंगर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली है कि रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर कर देते हैं जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सबको खटम कर डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुन नहीं करते है आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेजेक लेके आगए 90 साल से कानुन चर रहा है रात के अंदरे में 12 बजे क्या लाने की ज़रूरत थी आपको स्पेशल मेरेजेक आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हम में होता है निकाह तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा बरसे शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बहनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल था इल्लीगल की लडाई है बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरेज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हम आपर एक औरत का अधिकार है पर आपको पर अधिकार है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं आप क्यों बहकार है आपको बता रहा हूँ आपने बता है चाई परीज का तुम्हें आपको आखड़े के साथ बता रहा हूँ डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉजेज है वारिस पठान जी आप दलाने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस है ना 30 साल से BJP के दर चपपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ना MNC बनाया ना MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला हो बहे हो सकते हैं आपका अभी पूरी महरा रख रेक दर बाट चल रही है आपके तो 30 साल इसिधा है जवाब पी सुन्दी जवाब ही सुन्दी आफने सवाल अपने सवाल घुक हम लोग तो यह रहेंगे ये इतना भी पच्छ के कांग्रेसी दूसरे निता ला रहे हैं ये रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है तो ये उमीद है कि अखलेश यादों के बाद सबसे अधा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते में हरी आली अगर एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है इंपोई सब्सक्राइब नहीं मिला अगरे शुदानिशू जी छोड़िए क्यों नहीं भेजा है अपने अच्छा जवाब सुन लिए जवाब सुन लीजी जवाब सुन लिए अरे पही हमने जावेज जी को पहले भेजा है अरे अब आप दरिस को भेजा है पहले भी हमने बैक वर्ड भेजा था नमाल की बात कर रहे है आच्छा अरे आप सिर्म वोड चाहिए जगड़ा हो गया पीडिये में जगड़ा हो गया आप तो इनके आना हिससा ना इनके लिए मन टचे भाले पॉलिटिकली सुदान शुजी इस जगड़े में M फैक्टर है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है समीधान को पचाना है देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट विनर दिगेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडियर मुहमद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुलहमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तर्थ न मिला अटल्जी की सरकार में 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिये डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हुए तो उस ठाइम की अज़ा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हुआ नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का की बाद याद नहीं नपे साल पुराना फिर लॉक्यों चाहिए पुराना लॉट नहीं चाहिए ना यूनिवर्सिटी तो यात नहीं है उसके घजे करना हम क्या था उसके घजे करना था जो सकतावार है वह आप अपक्रे से अब बात हो रहे हैं जोजार चौवीज की बात चलिए जबात सुन लिए जब आप पुछ ने लगते हैं जराज आंकमपर्टेबल बाट कावा है इसको कुछ नहीं पता है नहीं कुछ नहीं पता है नहीं कुछ तो बोल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुल कलाम को हमने बनाय और हमने राष्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया किसने इस आदमी को को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनाएदा आप ने कब बोला अबे कान बचते हैं क्या आठारा सुनब्ब्ध कब बोला बाई बताए नहीं आज मैं बताता ह एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मोहमत खान सा हमारा है याकुमेर के जुडिशल के लिंग है आज जाकिर नायक चाल्ड का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बाद का किसान धहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना इंडिया नायंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का हजार साल पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दूँ ने इस डेंट टू जीडी पी रेष्यों में भारत कहा है दुरिया में कहा है तो डॉलर की वेलू क्या है अशिटेट में डॉलर हमारों रुपए में सवार बैठा है यह अधरी कहां से खुच के लाते हैं देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डियम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेक एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डियम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई अभी देगी किस तरह से बात चर रही है, A-T में, B-T में, चुनाओ के पहले कितने बड़े-बड़े वादे कि अपनी धर्म की बात की, और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे है, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ला, पिछली मरता बाज उत्तरपर्देश का चु जाएगा ये बी टीम है आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैट गए हमको बी टीम बोलने हो आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और हमारे महराष्ट्रा में तो खेलाई हो गया है महराष्ट्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहापर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ। तो इनसे क्या उमीद रखेंगे। अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मन सब को पता है के एंटी मुसल्म है मुसलिम विरोधी है बीजेपी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पिने से नफरत है पहनने उड़ने से नफरत है हिजाब से नफरत है मस्जिद से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नज़र है तिसनी की तरफ भी नज़र है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नज़र है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करें तो कि डेमोक करिव बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला गाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगा जी बात करी के मोदी जी ये करतें आपको बुरा लगता है हम तो बोलतें क्या करतें बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुदा नशुज़ी आपसे ले हमारे मदरसों को तोड़ दो कि हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचींग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराष्टरार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बखे जहर उगले उनके खिलाव एफायर उर्मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजे पी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजे पी की सिटिंग है मेले हमाँ खड़ रहे कर बोलती है पंदरा मिनिट नहीं दस मिनिट नहीं हमको पांच मिटे तो हम सब को खतम कर डालेंगे तब सुदाने चुदी ये एक भी ट्रीट कुई नहीं करते है अथारा साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए चंदा क्या सोचती है 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे इंदु भाई बेनों का है वो सब लीगल है और आपका लीगल था इंदी बहुता इंदी बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकाह कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरिज अक्पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बहन है अब बहन का तो आप अधिकार चीन लेओ बहन की प्रोपर्टी के अंदर अधिकार चीन लेओ वो बहन अगर हिजाब पेन के जाती है पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जा रहे देते वारिस पठान जी आप दराने का काम क्यों करते हैं सुदान शुद्रवेदी जी सुदान शुजी मेरे दोस है ना 33 साल से बीजेपी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ना MLC बनाया ना MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला होवे हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराज रेके दर बात चल रही है आपने तो 33 साल से बाल जाने जवाब ही सुननीजे जवाब ही सुननीजे यह इतना भी पच्च के कांग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है मुझे तो यह उमीद है कि अखलेश यादव के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एक डी बार कर दें मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगशा है इसके पहले हम जाए ने इसके पहले हम जाए जब चुके हैं अच्छा इस जब चुके हम जाए पहले बेजा है अच्छा अच्छा पर खुड लड़ते अपने बलबुते के परोड़ जितते चुरौ इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है ने Constitution C Factor है इस जगड़े में समीधान को पचाना है डेमोकराशी को पचाना है जिसका मडर कर रहे हो रोज कर लियाम हो रहा है देखिए देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर डिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिकेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए ये 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटर्जी की सरकार में 50 साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पायदा नहीं हुआ तो उस्ताइम की आजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पायदा नहीं हुआ 24 की बाद सुन लीजे जबाद के जबाद के जबाद करने लगते हैं जरास अंकमफर्टेबल बाद काता है अब मैं बाता हूँ इक कुछ नहीं बता है 2024 की जबाद के जबाद के बोलना हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा इसना पैदानी हुआ जो डॉक्तर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया किसने अच्छा विसल्मान अच्छा लगता है आप उन्वड़ादी और आतन को बादी अच्छा लगता है आज मैं बताता हूँ, एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था, उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ, बापर कलाम पैदा हुए, मगर ये उसके खिलाक फड़े हो जाते हैं, और बताता हूँ, आज दो हजार चौविस में, पूरे पॉलिटिकल वर्ड में, भारत में, बताइए, जो हमारे केरल के गवणनर है, आरिक महमत खान साइब से बड़ा, कोई आलिम, फाजिल मुसल्मान हो तो बताइए, वो हमारे साइब है, अच्छा, जेश्वर्ट मुसल्मान है, आपके लिए अपना दियो, आपके लिए, अम किसान तहने पर बैठा है, उसकी मौत हुए है, उसका बोल दो ना, अमेस्पी केरेंट की कब्द होगे, वो बोल दो ना, जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है, आप हजार साइब पीछे चले जा रहे है, आप से बुचरा किसान आपके तहने है, इंडिया लैंस, पर चार निश्रों, ये बोलेगे नमडर दो पर आए, अमेरिका के अमेरिका की अमसे पीछे है, तो डॉलर की बेलू क्या है आपके तो डॉलर हमारों रुपए में समार बैठा है, ये पताली कहां से फोच किलाते है, बस एक बात कह तूँ फिर आप आगे बढ़िएगा, देश को इतना आगे बढ़ा दिया है, कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंग दिखा रहा है, फोज ले जाओ, नेपाल कहना है, बात कहां देश को तो राम लहर पर मोदी सरकार है, और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग, कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी, इस पर सवाल है, मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा, लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडिगड बंधन को, उन्होंने कह दिया है, कि जो रॉकेट की तस्वीर छाप भी नहीं लगाते, आप चीन का रॉकेट लगाते हैं, आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं, जो नहीं है वो दिखता है, आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं, हम धर्म के पुजारी हैं, धर्म पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ, DMK जैसे नेता साथ चल या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहते हैं, अभी देगे किस तरह से बात चल रही है, A-T में, B-T में, चुनाओ के पहले कितने बड़े-बड़े वादे की, अपने धर्म की बात की, और ये तो अभी अंतरात्मा की बात कर रहे हैं, सारी बात कर लिए, आपको याद हो तो मोदी जीच जाएगा, B-JP जीच जाएगा, ये B-T में आप इनको वोट मत दीजी, हमको वोट दीजी, दिया है इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, B-JP की गोद में डलके बैट गए, हमको B-T बोलने हो ले, आज पूरे देश के सामने, आप एक् आटी मुस्लिम पार्टी है, वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या वमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है, नभीका जी हमारे ल पहीं लिया, अब दूसरी के तरह भी नजर है, तिसनी की तरह भी नजर है, तीस हजार मज्जिदों पे इनकी नजर है, ये तो खुला दिख रहा है, तो आप किस तरह से बात करते हैं कि डेमोकरशी खत्रे में यह समविधान खत्रे में नहीं है, और सुदान चुझी राज पूरी के पूरी फेल हो गई 15 लागाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेर रुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुआ उतर गया है रुजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर र माइनरोरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अब आप अधनिर्मान दिखा आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल कर दिये उनके खिलाफ एफायर कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो यह बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नह हम सबको खतम कड़ डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुछ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरे जैक लेकर आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूरती है कि नहीं होनी चाहिए 18 साल से 18 साल से कम उम्र की लग्यों की शादी होनी चाहिए 84 परसेंट जिन लोगों ने शादी किया है दस साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल थाई लीगल की लड़ाइए बात क्या है अब आप मारा मैरा कैसा करेंगे स्पेशल मैरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हुआ पर एक अवरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मैरिज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे मुसलमान बोरते मेरी बेहन है आप बेहन का तो आप अधिकार चिन लेओ बेहन की प्रोपर्टी के अदर अधिकार चिन लेओ वो बेहन अगर हिजाब पेन के जाती है पढ़ना तो स्पेशल मैरिज अगर स्पेशल मैरिज अगर हटता है तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन मिलते हैं आप क्यों बेहकार है अपने पता है चाहे परीज का तो मैं आपको आखड़े के साथ बता रहा हूं डाइवोर्स में सेट्लमेंट के क्लॉज़ेद है वारिस पठान जी आप दलाने का काम क्यों करते हैं सुदान चुद्रिवेदी जी मेरे दोस हैं तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपड़े घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा मेरा जवाल है मझे तो सुदान सुद्रिवेदी की चिंता होती देगो हम लोग तो यह रहेंगे ये इतना फी पच्च के कंग्रेसी दूसरे निता ला रहे हैं ये रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में ही होती है कि अखिलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते में हरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दें अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है नहीं मिला इसके पहले अप्तरप्रदेश के पहले हैं अच्छा आप पर खुड लड़ते अपने बलबुते के उपर जिते चुराओं इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं बिगड़र मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रिरिज्म का सूर्मा अब बताता हूं 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिसमिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद न मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्टवर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस ठाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा नहीं हो उसके घजे घज़न क्या था नहीं त्सक्राव क्या होती है अब बात औरी 24 की चलिए अब जबात सुन लिजे जबात बात जबात के जब इस में रखते हैं जरास आनकमपेड़िबल भात करणा है अब मैं बताता हूँ इक को कुछ नहीं बता है कुछ तो बोल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पधी बनाया और आपने उसका विरोध किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पार्टिक साथ भाई आज मैं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ रहे हैं और बनाता हूं आज 2024 में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहम्मद खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाज मुसल्मानों तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा देश्बक्त मुसल्मान है आपके लिए अप्राद का मारा है याकुमेर इनकी जुडिशन के लिंग है आज जाकिर नायक चांदिका मसीह है उसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच मुसल्मानों के और आज की सोच क किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप अजार साल पीछे चले चार पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साल पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दो अमेरिका के अमेरिका के अमसे पीछे तो डॉलर की वेलू क्या है अशिटेट में डॉलर हमारों रुपए पे सवार बैठा है यह ताली कहां से खुच किलाते है नवीका बस एक बात कह दू फिर आप आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है फौज ले जाओ नेपाल के रहा है कि अगरा है और विक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लेहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते हैं आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहेता है या भी देखिये किस तरह से बात चल रही है A.T. में B.T. में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धर्म की बात की और ये तो अभी अंतनात्मा की बात कर रहे है सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरताबा जब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था ना अभी काजी हम लोग भी चुनाओ यह पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने ये इनको भरभर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे क्या हुआ है इनको वोट उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे है कि कॉंगरेस पार्टी तो एंटी मुसलिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसलमान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहुल गांदी को मिलना है तो किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुसलिम है मुसलिम विरोधी है बीजे बी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पेनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नजर है तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मजजीतों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुझी राज्य सभा के मेंबर ने सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुधा सुधान चुझी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले ये दर्म की राज़ दीती आपको करना है सुधान चुझी दो से लिए कि यह तक तो पहुँच गया अब इसके आगे आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिर्फ मंदिर मंदिर आप करने वाले पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा हो कि पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीट से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बता ही है मोदी जी आपने नभीका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूँगा सुधानिशु जी आप से क्योंकि हल्पसंगों की बात हुई माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है पिरा स्वाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिए लिटी लड़ जगड़ के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो, अवैद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो, आप मुसल्मानों की मॉब लिंची नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं के देखो, इसने पूरे हिदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ F.I.R. करते थे, उनको जेलो में डाल दिया जाता है, वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है, कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता, BJP की सिटिंग है मेले, हुआ खड़ रहे कर बोलती है, 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं, हमको 5 मिने तो हम सब को खतम कर डालेंगे, तब सुदान चुद ये एक भी ट्रीट कुन ही करते हैं, आसाम के ओपर भी बात करेंगे, आसाम का भी सवाल था, आपने जो स्पेशल मेरेज़ाइक लेके आ गए, 90 साल से कानुन चर रहा है, रात के अंदरे में 12 बज़े क्या लाने की जरूत थी आपको स्पेशल मेरेज़ाइक, आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक है, हमें होता है निकाह, तो बच्चियों की शादी करेंगे, अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, अठारा साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया है, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, वो साब लीगल है, आपका लीगल था, इलीगल की लड़ाइए, बात क्या है, अब आप आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मैरिज एक पे तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाक के टाइम बोलते थे, मुसलमान बोरते मेरी बहन है, आप उन बहन का तो आप अधिकार चिन लो, वो बहन, अगर हिजाब पेन के जाना पड़ना तो आप मोदी जी नहीं जा रहे देते, वो बहन पिलक आपको आखड़े के साथ बचा रहा हूँ, वारिस पठान जी, आप दराने का काम क्यों करते हैं, सुदान शुद्रिवेदी जी, सुदान सुजी मेरे दोस है न, 33 साल से BJP के दर चपले घस गई, मोदी जी का परचार करते करते, उनको ना MNC बनाया, ना MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घुम रहे हैं, अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भ सुदान सुदान सुजी की चिंता होती है, हम लोग तो यहां रहेंगे, यह इतना भी पच्छ के कांगरेसी दूसरे निता ला रहे हैं, यह रिप्लेस हो जाएंगे, इसलिए चिंता में इनकी होती है, हम तो अखिलेश यादों के बाद सबसे अदा टीवी पे दिखने वाल चेहरा इसके हरे कुछते माहरीयाली अगर यह एक डी बार कर दे एम-इल-सी दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा, कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लग तो पुरे अक्तर प्रमा के लिए और तो आप्ने गोड़ा है, जादा इसके पहले हम जाएंगे, पहले, उ कर दिखा दिया कि पहले भेजा है अच्छा अच्छार्ब तुम्ने हैं कि अपने पल खुर लड़तें ऑपने बल्बुतें के ओपरुड जितें चुराओ इस जगड़े में M Factor है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा है समिधान को बचाना है डेमोकरसी को बचाना है जिसका मडर कर रहे हो रोज कतलियाम हो रहा है इक्वालिटी नहीं वारीज पटन के लिए अलग कारूने चुदा जुटन नहीं के लिए अलग कारूने देश में देखिए देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिस इतिहादुलमसलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से अदावत है इस उत्तर परदेश में बैठे है इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर डिगेडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर परदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडियर मुहमद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुलहमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 1947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत अब नहीं मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इंवरस्टी का नाम पता है अले आप बात करेंगे है, जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस time की नफे साल पुराना मैयरी चाहिए लेकिन दादा के समय का कि पाहिए नफे साल पुराना फिर लो ग्यों चाहिए नफे साल पुराना लो नहीं चाहिए reality निवरसिली तो याद नहीं बात वरी 2024 की बात बूल रहा हूं पिछले आठ सो साल में कोई इस ना पैदा नहीं हुआ इससाल की बात नहीं कर रहे हैं आप आप आरा सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में आगए पान बचते हैं क्या 1890 कब बोला भाई आप अपता ही ना आगए नहीं बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ मगर यह उसके खिलाप खड़ा हो जाते हैं और बनाता हूँ आज दो हजार चौविस में पूरे पॉलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए वो हमारे साथ है अच्छा देश्वर्ट मुसल्मान है आपके लिए अब रादियो आपके लिए इसना जहां बेटी है अपल हरात का मारा है याकुब मेरे के जुडिशल किलिंग है आज जाकिर नायक चाल्ड का मसीह है ओसामा जी है हाफिस साहब है किसान दहने पर बैटा है उसकी मौथ हुई है उसका बोल दो ना मेस्पी के अरे की कब दोगे वो बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप अजार साल पीछे चले चाल रहे है आपसे पुछ रहा है किसान आपके दहने इंडिया आय्न्स पर 4 गुना कर्दा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साथ पहले से क्या सम्मन्द है आपके सवाल कब जवाब दू बताएं जेट टू जीडीपी रेशियों में भारत कहा है दूरिया में कहा है कहा है चुरिए यह बोलेगे नमर दो पर है अमेरिका के अमेरिका के अंसे पीछे तो देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ ने जाओ ने बाद हो गई ने बगला दूकी लगाई लखा लखा दिया आपने बदा देश को जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार औ और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गडवंधन को, उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डियम के ने, वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है, अब चीन से आपको, आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं, लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगा भारी है, धरम पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ, DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह, कोई डिबेट है, या हर चीज सिर्फ धरम पर ही आदारित है, या भी देखि की बात कर रहे है, सारी बात कर लिए, आपको याद होगा ला, पिछली मरताबा जो उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नविकाजी, हम लोग भी चुनाओ या पर लड़ रहे थे, फुल फोर्स में लड़ रहे थे, 83% मुसल्मानों ने ये इनको भरबर के वोट दिया, ये आके बोलते थे, आपने अगर M.A.M. को वोट दे दिया, तो मोधी जीच जाएगा, बीजेपी जीच जाएगा, ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजे, हमको वोट दीजे, दिया इनको वोट, क्या हुआ, सारे वोट जमा करके चले गए, बीजेपी की गोद में डलके बैट गए, हमको भी टीम बोलने हो, आज पूरे देश के सामने, आप एक्सपोस हो गए, किस तरह की टीम कौन है, क्रोस वोटेंग, ये, और हमारे महराश्च्रा में तो खेलाई हो गया है, महराश्च्रा में तो जो 48-47 साल से कॉंग्रेस के अंदर थे, उनका बेटा, वो खूद पार्टी छोड़के चले गए, और ये बोल रहे हैं कि कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है, वहाँ पर तो अकर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो इसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है, तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क् मुद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है, अभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है, कि एंटी मुस्लिम है, मुस्लिम विरोधी है, बीजे बी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पहनने खत्रे में नहीं है, सम्विधान खत्रे में नहीं है, और सुदान चुजी राज्य सभा के मैंबरे सम्विधान की शपत लेके बने, एक भी पूइंट सुदान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले हैं ये, धर्म की राज़ दीतिया आपको करना है, सुद उतर गया है, रोज़गार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा है, पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है, हर रीच से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है, क्या करने वाले हैं, आप चेलिए बताई है, मोदी जी आपने बुरा लगता है, हम तो बोलते हैं, क्या करते हैं, बुरा लगता है, एक सवाल करूँगा शुदानिचाह जी आप से, यख संकों की बात हुई, मैनरिटी की बात हुई, आप लोगों को मुस्लमानों से यकी दफरत क्यों है, यहाज सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमन आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब आप शराब बखे जहेर उगले उनके खिलाब F.I.R हो मेंगर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली है कि रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R कर देते हैं जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है B.J.P का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता B.J.P की सिटिंग है मेले हमाँ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिटे तो हम सबको ख़तम कर डालेंगे तब सुदान चुद जी एक भी ट्रीट कुनी करते है आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने लो स्पेशल मेरे जैक लेकर आगए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 बज़े क्या लाने की ज़रूती है आपको स्पेशल मेरे जैक आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है तो बच्चियों की शादी करेंगे आठारा बरे से 18 बरे से कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए 84% जिन लोगों ने शादी किया है 10 साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है वो सब लीगल है आपका लीगल था इलीगल लीगल की लड़ाई बात क्या है अब आप मारा मेरे कैसा करेंगे स्पेशल मेरेज मेरे निका कैसा पढ़ेंगे है वहाँ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरेज अधिकार पर तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाग के टाइम बोलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बेहन है आप उन बेहन का तो आप अधिकार चिन लो बेहन की प्रोपर्टी के अंधिकार चिन लो वह पहन अगर हिजाब पहन के जाती है पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जा रहे देते हैं वह पहन पिल्किस बावो उसके बात नहीं को आप ठोड़ देते हैं और आप यहाँ आप आपके तरनारी संब्सक्राइब की जड़ाने का काम क्यों करते हैं जंताओं सुधान शुद्रमेदी जी सुधान शुजी मेरे दोस हैं ना 33 साल से बीजे पी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने मलसी बनाया ने MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला होगे हो सकते हैं आपका भी पूरी महाराश्ट्रे के अदर बाद चल रही है आपने तो 30 साल से बाल चानिया जवाब ही सुननीजे जवाब ही सुननीजे अपने सवाल वजब सुननीजे तो सुदान सुझी जी की चिंता होती है दो हम लोग तो यहां रहेंगे यह इतना भी पच्छ के कांगरेसी दूसरे निता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखिलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुरते में हरियाली अगर यह एक डी बार कर दें लसी दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगजा है कि इसके पहले हम नहीं मिला जिसको अप्तरदेश में ज्यादा गड़ हो गया ज्यादा क्यों नहीं वेज़े अपने अच्छा जैवेड जी को पहले पहले भेजा है अपसको सर्फ होट चाहिए आपको पर खुद लड़ते अपने बल्बुते के उपरोड जितते चुराओ इस जगड़े में M Factor है इसले जगड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से दावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार विनर डिगडियर मुहमद इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगडियर मुहमद इसमान के घर पर दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्त दो हजार उनीस सो सहतालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत नद न मिला अटली की सरकार में पचास साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिये डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ यह बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस एंट टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस तेम की आजा चलो इन्नों ने मान लिए जब दाता नहीं होता है नफे साल पुराना陽 को की दो याद नापर वहथली मेरे दांगे जाहे कि व मेरे overc painting उसके घजे का नाम की आता ता उसके गोडे का नाम की अऽचा ओन हो नहीं है भाई अब बात ओरी 24 की जब आप सुन लीजे जब आता है जरास नहीं पता है इस ले में पुछ नहीं मैं बूल रहा हूं पिछले 800 साल में कोई इतना वड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डड़ डॉक्टर बाता है और हमने राश्पदी बनाया आप उसका विरोग किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जंता पाटिक साथ हो इस आदमी को सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनाईद 1890 मै आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ नहीं पैदा हुए और बताता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आ जाकिर नायक चांद का मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहा है आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में कहा है आपके सब्सक्राइब कर देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा चोटा सा देश रंक दिखा रहा है फोज ले जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग के भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखता है आप एक तरफ राम लहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है या भी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के प जी हम लोग भी चुनाओ के लड़ रहे थे फुल फोर्स में लड़ रहे थे एटी थ्री परसंट मुसल्मानों ने इनको भरबर के वोट दिया ये आके बोलते थे आपने अगर एमाएम को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दिजी हमको वोट दिजी दिया इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैठ गया हमको बीटीम बोलने हो ले आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग ये और मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या वमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अच्टी मुसलिम है। मुसलिम विरोधी है बीजे बी पर्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत पेहनने अउड़ने से नफरत हैं हिजाब से नफरत है मस्जिद से नफरत है, मदरासों से नफरत है एक मस्जिद तो हमारी छीन लिया अब दूसरी की तरफ भी नजर है, तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मस्जिदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात करे दो कि डेमोक्रिसी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधाल चुझी राजे सभा के मेंबर ने सम्विधान की चपत लेके बने एक भी पॉइंट शुदाल चुझी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले हैं धर्म की राज़ दीती है आपको करना है इस हुदा चीए दो से लिए कि आप तक तो पहुझ गए आप इसके आगे आप क्या करने हो ले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ मंदिर मंदिर आप करने हो ले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पे मोदी जी की जितनी गैरेटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला काना था नहीं आया दो करोड युवा को रुजगार मिलना था उसके बदली में तो हजारो युवा बेरुजगारों के घुम रहा है रस्ते पे आज रुआ उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा हो के पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीट से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चेलिए बताई आप नवेका जी बात करी कि मोदी जी ये करते है आपको बुरा लगता है हम तो बोलते है क्या करते बुरा लगता है एक सबाल करूँगा सुधानिचु जी आपसे है क्या अल्प संकों की बात हुई, माइनरोलिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से ती दफरत क्यों है पिरा सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड़ के क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर हमारे मदरसों को तोड़ दो अब आद निर्मान दिखा के हमारी मस्जीदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंचिंग कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बाहर से महराष्ट्रा राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बगे जहर उगले उनके खिलाव F.I.R. हो मकर आप उनको अरेस्ट नहीं करो वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान मुफ्ती अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुदान शूत रेवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ F.I.R. कर देते हैं उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है BJP का नेता और वो ये बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता BJP की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है 15 मिनिट नहीं, 10 मिनिट नहीं हमको 5 मिट नहीं तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान शूत ये एक भी ट्रीट कूँ नहीं करते हैं आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने तो स्पेशल मेरेजेक लेकर आगए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदेरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी आपको स्पेशल मेरेजेक आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है तो बच्चियों की शादी करेंगे अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए अठारा साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए 84% जिन लोगों ने शादी किया है दस साल के नीचे वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरिज में निकार कैसा पढ़ेंगे हैं वहाँ पर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है पर दो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाग के टाइम बोलते थे मुसलमान वोड़ते मेरी बहन है आप बहन का तो अगर प्रोपटी के अदर पढ़िकार चीन रहो वह बहन अगर रिजाब पहन के जाना पढ़ना तो आप मोदी क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी मेरे दोस है न 30 साल से बीजेपी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने एंपी बनाया अशोक चवान आते ही सीधा एंपी मिलिन देवर आते ही सीधा एंपी अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खे दरपास चल रही है आपने तो सिंसरी सल चुर्ण फीन चहां में मेरा दोसी में स्वाल है मुझे सुदान सुईजी की चिंता होती Benio को हम लोग तो या रहेंगे ये इतना भी पच्छ के कॉंग्रेसी दूसरे नेता ला रहे हैं ये रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है मुझे तो ये उमीद है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर ये एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगसा है इंप्लाइस आप इवारे इसलिए चोड़िये अच्छा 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 आप जावेद बाद से कर दिखा दिया अच्छा आप जावेद जी को पहले भेजा है अच्छा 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 आपसको दिखा जैए प्टियम को फेक्टर हो गया पर खुट लड़ते अपने बल बुते के उपरोण जिते चुरह और इस जगड़े में एम फैक्टर है भाई इसलिए जगड़ा हो रहा आई सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूं हमें मुसलिमों से अदावत है इसी उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवाब बिनर बिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूं बिगेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे दो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्रोरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्ट 2947 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद न मिला अटल्जी की सरकार में 50 साल तक सेक्ट्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंसदा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नॉलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस टाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा नहीं हो आपको आपको पोड़ेगा लेकिन दादा के समय का की पांग याद नहीं पर ला नहीं चाहिए ना यूझे तो याद नहीं है उसके घड़े करना क्या था ता नहीं होगो किए नहीं हो भी व्या वहाँ गज़े करना थान आ कि नहीं है आप रहाए अप्पसी चाहिए चाहिए पर अभी चुर्वंद सुन लीजें पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीडिया बुलकलाम को हमने बनाया और हमने राश्पजी बनाया और आपने उसका विरोध किया हमें अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है दस साल की बात नहीं कर रहे हैं आप 1890 में चले जा रहे हैं यह दिक्कत होगा यह भारती जन्ता पार्टिक साथ भाई आज में बताता हूं आज में बताता हूं एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बात से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ रहे हैं और बताता हूं आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहम पेटी है अफ़ल हालात का मारा है याकुमेरे के जुडिशल किलिंग है आज जाकिर नायक चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह उसमानों के और आज की सोच बात का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुई है उसका बोल दो ना हमें इस पी के एरेंटिकल द दोनस इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहे हैं आपके सवाल कब जवाब दो बताएं डेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुनिया में कहा है पर बाद हो गई और अंजिया माल दिवा को पहँचा दिया आपने वर्बात का क्या देश कुद राम लेहर पर मोदी सरकार है और जवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने राम लहर है और चीन को जवाब नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यान वापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोज कर दिया है इस इंडी गड़ बंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं, जो नहीं है वो दिखता है, आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं, एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी हैं, धर्म पर्सनल है, लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं, जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है, मलेरिया है, मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहेता है या भी देखिए किस तरह से बात चल रही है A.T. में, B.T. में मानों ने ये इनको भरबर के वोट दिया ये आके बोलते थे आप ने अगर M.I.M. को वोट दे दिया तो मोधी जीच जाएगा, B.J.P. जीच जाएगा ये B.T. में आप इनको वोट मत दीजी, हमको वोट दीजी दिया इनको वोट, क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए, B.J.P. की गोद में डलके बैट गए हमको भी टीम बोलने हो ले, आज पूरे देश के सामने आप एक्सपोस हो गए, किस तरह की टीम कौन है क्रोस वोटेंग, ये, और हमारे महराश्रा में तो इनसे क्या उमीद रखेंगे, अब देखें हमारे लिए किस तरह की समस्या है अभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये, ये तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुस्लिम है, मुस्लिम विरोधी है, B.J.P. पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पेनने उड़ने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, मदरासों से नफरत है एक मजजित तो हमारी छीन लिया, अब दुसरी की तरफ भी नजर है, तिसनी की तरफ भी नजर है तीस हजार मज़ीदों पर इनकी नजर है ये तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है सम्विधान खत्रे में नहीं है और सुधान चुजी राजे सभा के मेंबर ने सम्विधान की शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुधान चुजी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले ये धरम की राज़ दीतिया आपको करना है सुधान चुजी दो से लिए कि आप यह तक तो पहुँच गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूँ सिरिफ बंदिर बंदिर आप करने वाले क्योंकि डेवलप्मेंट के नाम पर मोदी जी की जितनी गैरेंटी थी पूरी के पूरी फेल हो गई पद्राला खाना था नहीं आया दो करोड युवाओं को रोजगार मिलना था क्या करने वाले आप चलिए बताए हैं मोदी जी आपने नभिकाजी बात करी चिरा सवाल का जवाब दो किया आजाधी हमने इसलिए लिए लिटी लड़ जगड़के क्या आप आज़ात होने के बाद भारत देश के अदर हमारे मदरसों को तोड़दो अवयत निर्मान दिखा के हमारी मस्जिदों को तोड़ दो आप मुसल्मानों की मॉब लिंजीन कर दो आप गाई के नाम पे मार दो आप बहार से महराश्टरा, राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो जो जाके मुसल्मान होगे खिलाब अनाब शराब बखे, जहर उगले, उनके खिलाब F.I.R. हरुमकर आप उनको अरेस नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ F.I.R. करते थे, उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर, अगर कोई भार से आता है, बीजेपी का नेता, और वो ये बोलता है, कि चुन- आपको पता है रहा है कि मुसलिम के अंदर शादी एक कांट्रेक है, हमें होता है, बच्चियों की शादी करेंगे, अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, कि नहीं होनी चाहिए, अठारा साल से अठारा साल से कम उम्र की लड़कियों की शादी होनी चाहिए, चंदा क्या सोचती है, 84 परसेंट जिन लोगोंने शादी किया है, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बेनों का है, आपका लीगल की लड़ाई है, बात क्या है, अब आप आप मारा कैसा करेंगे, स्पेशल मेरिज मेरिज में निका कैसा पढ़ेंगे हैं वहापर, एक औरत का अधिकार है, जो पुझाती है पढ़ना तो आप मोदी जी नहीं जा रहे देते हैं, वो बहें पिल्किस बागों, उसके बात कैसा करेंगे हैं, अगर अगर वो स्पेशल मेरिज अगर स्पेशल मेरिज आइक्ट हटता है, तो उसको दूसरे लीगल प्रोविजिन्स मिलते हैं, आप क्यों बह सुदान सुजी मेरे दोस हैं, तिस्ती साल से बीजेपी के दर चपले घज गई, मोदी जी का परचार करते करते, उनको ने मलसी बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवर आते ही, सीधा MP, अब वो तो नाराज घुम रहे हैं, अभी खेला हो सकते है चल रही है, आपकी सुदान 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 सुझी की चिंता होती देख को हम लोग तो यहां रहेंगे, यह इतना भी पच्छके कांगरेसी, दूसरे निता ला रहे हैं, यह रिप्लेश हो जाएंगे, इसलिए चिंता में हिनकी होती है fer, हम तो अगिर है, तो कि अखिलेश यादों के बाद सबसे अधा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एक डी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगसा है अच्छा प्रटी कर दो जाएं कर दिखा दिया अरे अब आप जावेड जी को पहले भेजा है अच्छा प्रटी को पड़े अपने बल भुते के उपर जिते चुराओं इस जग्डे में M Factor है इसलिए जग्ड़ा हो रहा है इस देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसलमीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर बिगडियर मुहमद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगडियर मुहमद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुल हमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गए नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए पंदरा अगस्ट दो हजार उन्नी सो सेटालिस को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको तो हजार एक में भारत तक न मिला अटर्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बात सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इंवर्स्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हो तो उस टाइम की अजा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा भी पैदा नहीं हो नपे साल पुराना मैरे जैंक चाहिए लेकिन दादा के समय का फुर्द की पाँ याद नहीं नपे साल पुराना फिर लॉ क्यों चाहिए नपे साल पुराना लॉ नहीं चाहिए ना यूनिवर से पी तो याद नहीं है पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस ना पैदा नहीं हुआ और पिजया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया किसे इस आदमी को कुछ सुनाई नहीं पड़ता मैंने अपने पहले वक्त में सारे वो गिनाएद 1890 मने कब बोला अमने कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई और मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिक्मत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डॉक्त कराम पैदा हुए और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताइए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साथ से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो किरनायक चांदिका मसीह है औसामा जी है हाफिस साहब है यह हमारी सोच बाद का किसान तहने पर बैठा है उसकी मौत हुए है उसका बोल दो ना है अमें पीडिकल दोगे वो बोल दो ना जिसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले चा रहा है आप से जड़ टू जीडीप रैशियो में भारत कहा है दुनिया में कहा है कहा है यह बहुत पर आगे बढ़िएगा देश को इतना आगे बढ़ा दिया है कि माल दीव जैसा छोटा सा देश अधिका रहा है फोज ले जाओ नेपाल कहरा किया बढ़िए बढ़ाद हो गई दूकी लगाई लक्ष दीव पर मोदी जीने बढ़ाद दिया आपने बढ़ाद किया देश को जाओ राम लहर पर मोदी सरकार है और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग कि भाई चीन के साथ ठीक से जवा बढ़ाद नहीं दिया राम लहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंत्री जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट क तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन का रॉकेट लगाते हैं आपको कुछ जो है वो दिखता नहीं जो नहीं है वो दिखत है आप एक तरफ रामलहर कह रहे हैं एक तरफ कहते हैं हम धर्म के पुजारी है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ DMK जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाती हूं कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरह कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदा रहते हैं अभी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे कि अपने धरम की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ना पिछली मरता बादेश का चुनाओ आया था नभीकाजी हम लोग भी चुनाओ में पर लड़ रहे थे फुल फोर्स में गड़ रहे थे 83% मुसलमानों ने यह इनको भरभर के वोट दिया यह आके बोलते थे आप ने अगर एमायम को वोट दे दिया तो मोदी जीजाएगा बीजेपी जीजाएगा यह बी टीम है आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया इनको वोट क्या हुआ उखा स साल से कॉंग्रेस के अंदर थे उनका बेटा वो खुद पार्टी छोड़के चले गए और ये बोल रहे हैं के कॉंग्रेस पार्टी तो एंटी मुस्लिम पार्टी है वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है राहूल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ तो इनसे क्या अमीद रखेंगे अब देखे हमारे लिए किस तरह की समझ से है नभी का जी हमारे लिए एक तरफ तो ये ये तो खुले दुश्मने सब को पता है के अंटी मुस्लिम है मुस्लिम विरोधी है बीजेबी पार्टी पूरी इनको हमारे खाने पीने से नफरत है पहनने औरने से नफरत है हिजाब से नफरत है मजजित से नफरत है मदरसों से नफरत है एक मजजित तो हमारी चीन लिया अब दुसरी की तरफ भी नजर है, तिसरी की तरफ भी नजर है, तीस हजार मज़ीतों पे इनकी नजर है, ये तो खुला दिख रहा है, तो आप किस तरह से बात करते हो कि डेमोक्राशी खत्रे में नहीं है, सम्विधान खत्रे में नहीं है, और सुधान चुजी राज्य सभा पूरी के पूरी फेल हो गई, पद्राला काना था नहीं आया, दो करोड युवाओं को रुजगार मिलना था, उसके बदली में तो हजारों युवाओं बेरुजगारों के घुम रहा है, रस्ते पे आज रुजगार उतर गया है, रुजगार मांग रहा है, पर्चे तु ऐसा बात हुई, आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है, प्रह सवाल का जवाब दो, क्या आजादी हमने इसलिए लिती लड़ जगड के, क्या आप आजाद होने के बाद भारत देश के अंदर मारे मदरसों को तोड़ दो, आप अधनी निर्मान दिखा के हमारी कर दो, आप गाए के नाम पे मार दो, आप बहार से महराष्टार राज्ये के अंदर आप अपने गुर्गों को बेजो, जो जाके मुसल्मान होगे खिलाव अनाब शराब बखे, जहर उगले, उनके खिलाव एफायर हो, मकर आप उनको अरेस नहीं करो, वहीं पर अगर कोई एक मुसल्मान, मुफ्ती अजरी जैसा, अगर खाली है कि रात इंदोरी का अशार पढ़ ले, तो सुदान शुत रिवेदी ट्विट करके ये बताते हैं कि देखो, इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये, उनके खिलाफ एफायर कर देते ह उनको जेलों में डाल दिया जाता है, वहीं पर अगर कोई भार साता है बीजेपी का नेता और वो ये बोलता है कि चुन चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता, बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रेकर बोलती है, पंदरा मिनिट नहीं, दस मिनिट नहीं, हमको बजे क्या लाने की ज़रूत थी, आपको special marriage act, आपको पता है ना कि मुसलिम के अंदर शादी एक contract है, हमें होता है निकाह, बच्चियों की शादी करेंगे, अठारा बरसे कम लड़कियों की शादी होनी चाहिए, के नहीं होनी चाहिए, अठारा साल से कम उम्र की लड़किय की शादी होनी चाहिए, चंका क्या सोचती है, 84% जिन लोगों ने शादी किया है, 10 साल के नीचे, वो हमारे हिंदू भाई बहनों का है, वो सब लीगल है, आपका लीगल की लड़ाई है, बात क्या है, अब आप मारा कैसा करेंगे, special marriage में निकाह, कैसा पढ़ेंगे हमापर, एक औरत का अधिकार है, जो शादी करती है, special marriage act में तो है नहीं, तो मोदी जी तो ट्रिपल तलाग के टाइम बोलते थे, मुसलमान वोड़ते मेरी बहन है, आप उन बहन का तो अब अधिकार चिन लो, बहन की प्रोपरटी के अंदर अधिकार चिन लो, वो बहन, अगर हिज इसरे legal provisions मिलते हैं, आप क्यों बहकार है, जो शुदान शुदान सुजी मेरे दोस हैं, ना, 30 साल से BJP के तर चपले घज गई, मोदी जी का परचार करते-करते, उनको ने MLC बनाया, ने MP बनाया, अशोक चवान आते ही, सीधा MP, मिलिन देवरा आते ही, सीधा MP, अब वो तो माहराज गूम रहे है, अभी खेला होंए हो सकते हैं आपका भी, the Chineseum के दरभाच चल रही है, आपने दो 30 से पितिता वाल जया, जवाब जिए, जवाब सब्सक्राइब शुझा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगता है इंपलाइश नहीं मिला जिसको अब तरदेश में पढ़ हो गया ज्यादा क्यों नहीं पेज़े अपने जावेद जी को पहले बेजा था रहे आप लोट चाहिए इस प्रदेश नहीं कि अठागर दिखा दिया अच्छा रहा हो गया पीडिय में जगडा हो गया पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुलमीन उसने पूछा है कि मुस्लिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुस्लिमों से दावत है उसे उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार विनर डिगेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिगेडर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुलहमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्नी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस्थ 1947 को पहली शेहनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत नद न मिला अटर्जी की सरकार में 50 साल तक सेक्वर सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम से बड़ा साइंस दा आलम-े इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस उन्वस्टी का नाम बता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी पैदा नहीं हूँ अज़ा चलो इन्होंने माल लिये जब दादा नहीं उन्वस्टी की उन्वस्टी तो याद नहीं है उसके गदे का नाम क्या था नहीं है अज़ा गदे का नाम क्या होते हैं हमारे अनुए बात हो इसकी चलिए जबात सुन लीजे जबात के जबात के जबात के जबात करने लगते हैं जराज उनकमवर्टेबल बात का नहीं है अब मैं बताता हूँ इक कमाने में बताने से था हूँ पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्ट ना पैदा नहीं हुआ बताता हूँ आज मैं बताता हूँ, एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था, उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ, गार्फर कलाम पैदा हुए, अगर ये उसके खिलाफ फड़ा हो जाते हैं, और बताता हूँ, आज दो हजार चौविस में, के लिए अपराद के लिए अपराद का मारा है, आज जाकिर नायक, चांद का मसीह है, उसामा जी है, हाफिस साहब है, ये हमारी मुसमानों के और आज की सोच बात का, किसान तहने पर बैठा है, उसकी मौत हुए है, उसका बोल दो ना, एमेस्पी के अरेंट कम दोगे, वो इस बात का अजार साथ पहले से क्या संबंद है, ने आपके सवाल कब जवाब दू, बताइए, डेट टू जीडीपी रेशियो में भारत कहा है दुरिया में, कहा है, कहा है, कहा है, शुरिए, ये बोलेगे, नमबर दो पर आए, अमेरिका के बाद, अमेरिका की पिछे है, की माल दीव जैसा छोटा सा देश रंक दिखा रहा है, फोज ले जाओ, नेपल कहरा है, कहा है, बाद बाद है, राम लहर पर मोदी सरकार है, और सवाल उठा रहे हैं विपक्ष के लोग, के भाई, चीन के साथ ठीक से जवाब नहीं दिया मोदी ने, राम लहर है, और चीन क को जवाब नहीं दिया राम लेहर होगी या नहीं होगी इस पर सवाल है मतुरा और ग्यानवापी का हल निकलेगा क्या नहीं निकलेगा लेकिन प्रधान मंतरी जी ने आज एक बार और एक्सपोस कर दिया है इस इंडी गडवंधन को उन्होंने कह दिया है कि जो रॉकेट की तस्वीर छापी है डीम के ने वो चीन का रॉकेट दिखा दिया है अब चीन से आपको आप सवाल मोदी जी को पूछते हैं लेकिन अपने भारत का रॉकेट भी नहीं लगाते आप चीन है धर्म पर्सनल है लेकिन दूसरी तरफ डीम के जैसे नेता साथ चल रहे हैं जो कहते हैं कि सनातन डेंगू है मलेरिया है मैं पूछना चाहती हूँ कहीं पर भी काम काज पर कोई जिरा कोई डिबेट है या हर चीज सिर्फ धर्म पर ही आदारित है अभी देगे किस तरह से बात चल रही है एटी में बीटी में चुनाओ के पहले कितने बड़े बड़े वादे की अपनी धर्म की बात की और ये तो अभी आंतरात्मा की बात कर रहे हैं सारी बात कर लिए आपको याद होगा ला पिछली मरता बाद जब उत्तर प्रदेश का चुनाओ आया था नभी बीजेपी जीच जाएगा बीजेपी जीच जाएगा ये बीटी में आप इनको वोट मत दीजे हमको वोट दीजे दिया है इनको वोट क्या हुआ सारे वोट जमा करके चले गए बीजेपी की गोद में डलके बैठ गया हमको बीटीम बोलने हो आज पूरे देश के सामने एंटी मुस्लिम पार्टी है, वहाँ पर तो अगर मुसल्मान आदमी का वजन जाता तो उसको बोला जाता है, राहुल गांदी को मिलना है तो दस किलो वजन कम करके आओ, तो इनसे क्या वमीद रखेंगे, अब देखे हमारे लिए किस तरह की समस्या है नवीका जी हमारे है, यह तो खुले दुश्मने सब को पता है कि अंटी मुसलिम है, मुसलिम विरोधी है, बीजेबी पार्टी पूरी, इनको हमारे खाने पीने से नफरत है, पहनने औरने से नफरत है, हिजाब से नफरत है, मजजित से नफरत है, मदरसों से नफरत है, एक मजजित तो हमारी प्रिषी चीन लिया आब दूसरी के तरफ भी नजर तिसनी की तरफ भी नजर ए तीस हजार मजजितों पर इनकी नजर यह तो खुला दिख रहा है तो आप किस तरह से बात कर दो के डिमुकरी सी कहत्रे में नहीं है समविधान कि शपत लेके बने एक भी पॉइंट सुनात सुधानशु जी ने ये कहा कि लोगों के लिए क्या करने वाले ये धर्म की राज दीतिया आपको करना है सुधानशी दो से लिके आप यह तक तो पहुझ गया अब इसके आगे आप क्या करने वाले मैं आपको बताता हूं सिरिफ पर आज रुआ उतर गया है रोजगार मांग रहा है पर्चे तु ऐसा एक्जाम कर रहा हो कि पर्चे के पर्चे बदले जा रहा है हर रीट से अगर देखा जाए तो बीजेपी सरकार पूरी तरह से विफल हो चुकी है क्या करने वाले आप चलिए बता ही है मोदी जी आपक बुरा लगता है है हम तो बोलते है क्या करते है बुरा लगता है एक सवाल करूगा सुधानिशू जी आपसे में क्या आप संकों की बात हुई माइनरिटी की बात हुई आप लोगों को मुसल्मानों से की दफरत क्यों है तरह सवाल का जवाब दो क्या आजादी हमने मुफ्ति अजरी जैसा अगर खाली एक रात इंदोरी का अशार पढ़ ले तो सुधान शुत रिवेदी ट्विट करके बताते हैं कि देखो इसने पूरे हिंदु समाज को इस तरह के अलफाज इस्तेमाल करा दिये उनके खिलाफ एफायर करते थे उनको जेलों में डाल दिया जाता है वहीं पर अगर कोई भार से आता है बीजेपी का नेता और वो यह बोलता है कि चुन-चुन के मारेंगे कुछ नहीं होता बीजेपी की सिटिंग है मेले हुआ खड़ रहकर बोलती है 15 मिनिट नहीं 10 मिनिट नहीं हमको पांच मिट ने तो हम सबको खतम कर डालेंगे तब सुदान चुद यह एक भी ट्रीट कुछ नहीं करती है आप आसाम के ओपर भी बात करेंगे आसाम का भी सवाल था आपने जो स्पेशल मेरेज़ एक लेकर आ गए 90 साल से कानून चर रहा है रात के अंदरे में 12 मजे क्या लाने की जरूत थी आपको स्पेशल मेरेज़ आपको पता है ना के मुसलिम के अंदर शादी एक कॉंट्रेक है हमें होता है निका तो बच्यों की शादी करेंगे आपको लीगल की लड़ाइए बात क्या है अब आप मारा कैसा करेंगे स्पेशल मेरेज में निका कैसा पढ़ेंगे हम आपर एक औरत का अधिकार है जो शादी करती है स्पेशल मेरेज एक पे तो है नहीं तो मोदी जी तो ट्रिपल तलक के टाइम बोलते थे मुसल्मान बोड़ते मेरी बहन है आप बहन का तो आप अधिकार चिन रहो बहन की प्रोपर्टी के अदर अधिकार चिन रहो वो बहन अगर हिजाब पेंगे जाती है पढ़ना तो आ हैं आप क्यों बहकार है क्यों करते हैं सुदान शुद्रिवेदी जी सुदान सुजी मेरे दोस है न 30 साल से बीजेपी के दर चपले घस गई मोदी जी का परचार करते करते उनको ने MLC बनाया ने MP बनाया अशोक चवान आते ही सीधा MP मिलिन देवर आते ही सीधा MP अब वो तो नाराज घूम रहे हैं अभी खेला होबे हो सकते हैं आपका भी पुरी महाराक स्ट्रेक अदर बाद चल रही है आपके तो 30 साल से जवाब जवाब आपने सवाल जवाब करते हैं यह इतना पिपच्च के कंगरेसी दूसरे नेता ला रहे हैं यह रिप्लेस हो जाएंगे इसलिए चिंता में इनकी होती है कि अखलेश यादों के बाद सबस्यादा टीवी पे दिखने वाला चेहरा इसके हरे कुर्ते महरियाली अगर यह एकड़ी बार कर दे मुझे विचार से अच्छा रहेगा कम से कम पार्टी के नेताओं को मुझे लगशा है इसके पहले हम जावेद जी को पहले भेजा है इस जगड़े में एम फैक्टर है इस जगड़े में जगड़े में समीधान को पचाना है डेमोकरसी को पचाना है इसका आप मडर कर रहे हो रोज कर लेहां हो रहा है इक्वालिटी नहीं वारिश प्रटन के लिए अलग कर उने देश में देखे देश की सबसे शांदार सेकुलर पार्टी जिसका नाम है मजलिसे इतिहादुल मुसल्मीन उसने पूछा है कि मुसलिमों से हमें अदावत क्यों तो मैं बताना चाहता हूँ हमें मुसलिमों से अदावत है इस उत्तर प्रदेश में बैठें इस देश के लिए शहीद होने वाला पहला गैलिंट्री अवार्ट बिनर डिकेडियर मुहम्मद उस्मान इसी उत्तर प्रदेश का था कोई इन में से कभी गया हूँ बिकेडियर मुहम्मद उस्मान के घर पे तो बताईए हम गये थे 1965 की लड़ाई में वीर अब्दुलहमीद जिसने शहादत दी थी कोई गया हो इसमें सेक्वरिज्म का सूर्मा अब बताता हूँ 2015 में जो गये नहीं मोदी जी ने उनके पूरे परिवार को बुलाया उनकी पत्वी को बुलाया संबान किया ये बताईए 15 अगस 2047 को पहली शैनाई जिसने बजाई थी लाल किले पे उस्ताद बिस्मिल्ला खान उसको 2001 में भारत तक न मिला अटल्जी की सरकार में पचास साल तक सेक्वर्ट सियासत में नहीं मिला और मैं बताना चाहता हूँ इसके आगे की बास सुनिए डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम से बड़ा साइंस दा आलम इसलाम में पैदा नहीं हुआ ये बताईए मुसल्मानों में एक जमाने में बहुत साइंस और टेक्नोलजी होती थी आपको इस इन्वस्टी का नाम पता है अरे आप बात करेंगे जब मेरे दादा भी परेदा नहीं हुए तो पैसे Studios नहीं हो नुपे साल पुराना मैरे जैंकar चाहिए लेकिन दादा के संधु की बात क्याद नहीं नपे साल पुराना फिर यूई उनिवससिटी तो याद नहीं है इन्होंने मान Gestعم पिछले 800 साल में कोई इतना बड़ा साइंस्दा पैदा नहीं हुआ जो डॉक्टर एपीजिया बुलकलाम को ने बनाया और हमने राश्पदी बनाया और आपने उसका विरोध किया अच्छा मुसल्मान अच्छा लगता है आप विरादी और आतंक वादी अच्छा लगता है अबे कान बचते हैं क्या 1890 का बोला भाई और मैं बताता हूँ आज मैं बताता हूँ एक हजार साल पहले बैतुल हिकमत था लो उस जमाने के बाद से साइंटिस्टों में कोई साइंटिस्ट नहीं पैदा हुआ डॉक्तर कराम पैदा हुए मगर यह उसके ख़ड़ हो जाते हैं और बनाता हूँ आज 2024 में पूरे पोलिटिकल वर्ड में भारत में बताईए जो हमारे केरल के गवणनर है आरिक मुहमत खान साइब से बड़ा कोई आलिम फाजिल मुसल्मान हो तो बताईए किसान तहने पैटा है उसका बोल दो ना हमें इसके लिए किसान इंतजार कर रहा है आप हजार साल पीछे चले जा रहे हैं आप से पुछा किसान आपके धाली इंडिया लैंस पर चार गुना करदा कर दिया आपने दस साल में इस बात का अजार साल पहले से क्या सम्मंद है ने आपके सवाल कब जवाब दू बताईए जेट टू जीडिपी रेशियों में भा जीडिए चले चले पहले 25 अमडार परच नीखती बातन कर धूए जीडिया कर आपके साल इन आपके साल गछाओ कर दूए।